हाँ जी बच्चा पार्टी, आप सभी का बहुत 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 स्वागत है आपके अपने चैनल Doubtnut में। अब जल्दी जल्दी कमेंट में बता दीजिए कि आप सब कैसे हैं और आप सभी की पढ़ाई कैसी चल रही है, क्योंकि आज मैं नहीं बोलूँगी कि हाँ मुझे पता है आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही है, आप बहुत अच्छे हो, क्योंकि हमेशा मैं बोलती हूँ, कभी आप लोग बताते हो अपने आप से? तो चलो फटाफट कमेंट में बताओ कि आप लोग कैसे हो और आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है। तब तक हम शुरुआत करते हैं अपने चैप्टर की। और जो लोग आज हमारे साथ नए जुड़े हैं तो वो इस इस लेक्चर को समझने की कोशिश करना, ठीक है, और कहीं समझ में ना आए तो प्रीवियस वीडियोस देख के उसको लिंक करना, ठीक है। ओके, तो बच्चा पार्टी, मैं हूँ विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पर क्या बात कर रहे थे? हम बात कर रहे थे अपने चैप्टर के बारे में। कौन सा था हमारा चैप्टर? हम्म, जल्दी बताओ कमेंट में, फिर आप कहोगे कि मैम ये तो पीछे लिखा है, तो कोई बात नहीं, चैप्टर का नाम भी लिख दो कमेंट में। हाँ, तो हमारा चैप्टर था जनन स्वास्थ्य, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं इंग्लिश के चैप्टर में, reproductive health के बारे में बात कर रहे थे, ठीक है। तो ओके, हमने अपने लास्ट क्लास में क्या बात करी थी उसको जानने से पहले हम देखते हैं कि आज का हमारा क्या है। तो आज हम बात करेंगे रोध के बारे में, ठीक है, गोलियों के बारे में, अंतः गर्भाशय युक्तियों के बारे में, टीका के टीका के बारे में और शल्य क्रिया विधि के बारे में। ये आज वो है जिसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। ओके, चलो अब फटाफट जल्दी से अपनी अपनी सीट की बेल्ट को आप लोग कस के बांध लीजिए। अपना खाना पीना, पेंसिल, रबर और पेन और कॉपी लेके फटाफट से बैठ जाइए, क्योंकि अब हमारी फ्लाइट क्या करने वाली है, टेक ऑफ करने वाली है और स्पीड पकड़ेगी बहुत जल्दी, ठीक है। तो फटाफट से चलो बैठ जाओ, अपनी सीट की बेल्ट बांधो और शुरू करते हैं हम अपने एक रिकैप के साथ कि हमने लास्ट क्लास में क्या बात करी थी। हम्म, चलो, तो रिकैप में हमने देखा था भाई कि गर्भ निरोधक उपायों के बारे में हमने बात करी थी, जहां हमने देखा था कि किस तरीके के होते हैं। जहां पर हमने बात करी थी ये प्राकृतिक विधियां होती हैं, हम्म, रोध यानी कि बैरियर्स होते हैं, रासायनिक विधियां होती हैं, फिर बोला था अंतः गर्भाशय युक्तियां होती हैं, और उसके बाद क्या था, टीके होते हैं और शल्य क्रिया होती है, ठीक है। तो अपने लास्ट क्लास में हमने क्या बात करी थी, हमने प्राकृतिक विधियों के बारे में बात करी थी, ठीक है, जो नेचुरल चीजें होती हैं उनके थ्रू कैसे जो है ये जो गर्भ निरोधक उपाय हैं कैसे इन प्राकृतिक विधि, विधियों के थ्रू होती हैं, ठीक है। ये हमने अपने लास्ट क्लास में बात करी थी। तो क्या बात करी थी कि भाई अवधि संयम होती है, बाह्य स्खलन होता है और स्तनपान स्तनपान अनातर्व होता है, ठीक है। जहां पे हमने क्या देखा था कि भाई अवधि संयम क्या होता है, यहाँ पर अरे हो जा, हाँ, यहाँ क्या जो तो जो दंपति होता है ना, वो क्या करता है कि जो अपना माहवारी चक्र होता है, यानी कि जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, वो कंप्लीट होने के बाद 10, 10 से 17वें दिन तक क्या करते हैं, इसके बीच में इंटरकोर्स नहीं करते हैं, कोई भी सेक्सुअल रिलेशनशिप नहीं बनाते हैं यहाँ पर 10 टू 17 डे के बीच में, क्योंकि ये क्या माना जाता है, ये दिन ये दिन माने जाते हैं कि यहाँ पर क्या होता है, ओवुलेशन होता है, यहाँ पर एग रिलीज होता है, ठीक है, और बहुत हाई चांसेस होते हैं प्रेगनेंसी के। हम्म ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, इस इंटरकोर्स में जो पुरुष होता है ना, वो क्या करता है, यहाँ पर आ, यहाँ पर क्या होता, यहाँ पे मैंने क्या बताया कि क्या होता है, यहाँ पर जो पुरुष और महिला हैं वो क्या करते हैं, सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं करते हैं, ठीक है, ओके। वो सोचते हैं कि चलो इन दिनों को अवॉइड कर देते हैं ताकि क्या हो, अनवांटेड प्रेगनेंसी ना हो। दूसरा क्या था, बाह्य स्खलन था हमारा दूसरा, ठीक है, बाह्य मतलब बाहर, स्खलन मतलब निकाल देना, ठीक। तो यहाँ क्या था, इसको आंतरिक मैथुन भी बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता भाई, जो पुरुष होता है, ठीक है, जो मेल है, वो इंटरकोर्स के दौरान, यानी कि वो जब सेक्सुअल कांटेक्ट बनाते हैं एक दूसरे के साथ, वहां पर क्या करते हैं, जो वीर्य स्खलन होता है, यानी कि जो उनका सीमेन है, ठीक है, वो क्या करता है, वो जो फीमेल होती है उसकी वजाइना से क्या करता है, अपना पीनस बाहर निकाल लेता है, ठीक है। और जिस और जहां पर ये जो वीर्य सेचन की क्रिया होती है, यानी कि इंसेमिनेशन, यानी कि जो सेमिनेशन होता है कि ठीक है, जो वजाइना के अंदर ही डिस्चार्ज करता है मेल, वो प्रोसेस यहाँ पे रुक जाता है, ठीक है, क्योंकि वो डिस्चार्ज क्या करता है, फीमेल की बॉडी से बाहर कर देता है। अब यहाँ स्तनपान अनातर्व, यहाँ पर हमने क्या बात करी थी, यहाँ हमने देखा था भाई इसको हम लैक्टेशन एमेनोरिया भी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या करता है, क्या बात करी थी भाई, ये क्या किस पे निर्भर करता है, ये ये प्रसव के बाद जो डिलीवरी हो जाती है उसके बाद क्या होता है, स्त्री द्वारा शिशु को क्या होता है, भरपूर स्तनपान कराया जाता है, मतलब बच्चा हो गया, ठीक है। अब क्या होता है, जो फीमेल होगी, ठीक है, जो मदर होगी, वो अपने बच्चे को क्या करेगी, मिल्क फीड कराएगी, ठीक है, उसको दूध पिलाएगी। और ऐसा माना जाता है कि ये छः माह की अवधि तक होता है, यानी कि सिक्स मंथ तक होता है, और ये बिल्कुल सेफ पीरियड होता है, ठीक है, जहां पर प्रेगनेंसी नहीं हो पाती है, ठीक है, ओके। तो ये हमारा रिकैप था, है ना। अब हम जो बाकी के बचे हुए थे रोध और ये सब जितने थे, ये हम आज के क्लास में कवर करेंगे, ठीक है। ये हमने अपनी लास्ट क्लास में कवर किया था, ठीक है, करेक्ट, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं रोध के साथ। हम्म ओके, चलो अगर हम रोध की बात करते हैं तो ये क्या होता है रोध? हम्म यहाँ पे चलो एग्जाम्पल से शुरू करते हैं कि रोध का मतलब है बैरियर, ठीक है, किसी काम को रोकना, ठीक है। जैसे आप लोगों ने एथलेटिक्स की एथलेटिक्स में जो देखा है कि जो रेसिंग होती है उनमें क्या होता है, बैरियर होते हैं, है ना, और जो रेसर्स होते हैं उनके ऊपर से कूद कूद के जाते हैं, तो बैरियर क्या काम करते हैं, उनकी स्पीड को कम करने का काम करते हैं, ठीक है, वो बैरियर उनकी स्पीड को कम करने का काम करते हैं। या अगर आप सड़कों से जा रहे हैं तो पुलिस अपने बैरियर लगा देती है कि उत्तर प्रदेश पुलिस पुलिस और एमपी पुलिस और बिहार पुलिस तरीके से, तो बैरियर क्यों लगाती है, ताकि जो है चेकिंग कर सके या जो आने जाने वाले लोग हैं वो साइड से निकले, क्यों वो स्पीड कम कर सके, ठीक है, तो ये बैरियर हो गए हैं, ठीक है। और किस टाइप के बैरियर्स होते हैं कि भाई हम अपने घरों में दरवाज़ा क्यों लगाते हैं, दरवाज़ा जो है वो भी तो एक बैरियर है ना, कि बाहर से कोई भी अनचाहा आदमी हमारे घर में ना आ सके, वो भी तो बैरियर है ना, ठीक है। तो ये सब काइंड ऑफ बैरियर्स हैं, ठीक है, कि भाई हाँ ये हमारी जो डोर है क्या कर रहा है, प्रोटेक्शन कर रहा है, ठीक है, बाहर से अनवांटेड लोग कोई भी मुंह उठा के हमारे घर में ना आ जाए, ठीक है, कोई चोर ना आ जाए, कोई जानवर ना आ जाए, ठीक है। हम्म चलो फिर अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो भाई ये जो बैरियर होते हैं इनकी सहायता से, मतलब इनकी हेल्प से, इनकी सहायता से क्या होता है कि भाई जो स्पर्म और एग होते हैं, ठीक है, यानी कि शुक्राणु और अंडाणु जो होते हैं, शुक्राणु और अंडाणु, ये क्या होता है, ये दोनों मिल ना सके, ये दोनों एक दूसरे से दूर रहें, क्योंकि ये मिलेंगे तो क्या होगा, निषेचन की क्रिया होगी, यानी फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या करते हैं बैरियर, इन दोनों को मिलने से रोकते हैं, कहते हैं भाई तुम एक दूसरे से जुदा रहो तभी हम खुश रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ जो होता है, यहाँ पर इन दोनों को, यहाँ पर जो फर्टिलाइजेशन होता है, फर्टिलाइजेशन इसको क्या करता है, स्टॉप करता है, रोक देता है, ठीक है, क्या करता है, रोक देता है। और ये कैसा बैरियर है, भौतिक बैरियर है, यानी फिजिकली। हमने पहले क्या पढ़े थे, नेचुरल पढ़े थे, लेकिन ये क्या है, फिजिकल है, मतलब हमको दिखाई दे रहे हैं, हम इन्हें टच भी कर रहे हैं, ये जो बैरियर्स हैं, ठीक है, ठीक है। चलो ये स्टॉप कर देता है, है ना। उसके बाद क्या होता है भाई, ओके, अब ये जो रोध होते हैं ना, ये दो टाइप के होते हैं, ठीक है, टू टाइप्स के होते हैं। ये क्या होते हैं भाई, मेल्स में भी होते हैं, ठीक है, क्या हो गए ये, मेल्स में भी हो गए, फीमेल्स में भी हो गए, ठीक है, दोनों में होते हैं ये, ओके, मेल्स में भी और फीमेल्स में, दोनों के लिए आते हैं ये बैरियर जो होते हैं, ठीक। चलो अब अगर हम मेल्स की बात करते हैं, यानी कि हम नर की बात करते हैं, तो नर में क्या होगा, ये कॉन्डम आता है, ठीक है। जो पहला उपयोग होगा, मतलब जो पहला रोध होगा, बैरियर होगा, वो क्या होगा, कॉन्डम हो गया, कॉन्डम्स, और ये जो कॉन्डम होते हैं ना, सिर्फ ये वन टाइम यूज के लिए होते हैं, ये सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल में आते हैं, ठीक है, एक बार यूज के लिए होते हैं सिर्फ, ठीक है, only and only one time. इसको यूज कर लिया है, इसको फेंक दो, ठीक है, क्योंकि वो खराब हो गया है, दोबारा उसको यूज नहीं करना होता है, फिर क्या होंगे, इन्फेक्शन हो जाएंगे, ठीक है, ठीक है। चलो अगर हम यहाँ फीमेल्स में बात करते हैं तो फीमेल्स में कौन से होते हैं भाई, एक तो आपका क्या आ जाएगा, डायाफ्राम, ठीक है, डायाफ्राम आ गया अपना, ठीक है। दूसरा कौन सा आता है बताओ जल्दी, दूसरा क्या आएगा, पहला डायाफ्राम हो गया, और क्या है बताओ जल्दी जल्दी कमेंट में, ठीक है। चलो दूसरा क्या आता है अपना, दूसरा है गर्भाशय, गर्भाशय ग्रीवा टोपी, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, सर्विकल कैप भी बोलते हैं इसको, या ठीक है, सर्वाइकल, सर्विकल कैप बोलते हैं, ठीक है, ओके। फिर अब तीसरा क्या आ जाता है हमारा, वॉल्व आ जाता है, ठीक है, तीसरा क्या आ गया, वॉल्व आ गया। तो जो फीमेल्स में होते हैं वो ये तीन चीजें आती हैं। मेल्स में क्या होता है, कॉन्डम आता है ओनली, ठीक है, ओके जी, ठीक है। चलो अब क्या होता है कि ये जो डायाफ्राम होता है, ठीक है, ये जो डायाफ्राम होता है ये क्या होगा, ये जो अपना गर्भाशय ग्रीवा होता है ना, इसके ऊपर होता है, नहीं गर्भाशय ग्रीवा में लगाया जाता है, ठीक है, इसमें लगाया जाता है, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर क्या होता है, ये जो यूज करने के लिए ये क्या होता है, कप लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, ये क्या होता है, कप लाइक स्ट्रक्चर होता है इस तरीके से, ठीक है, ऐसे हो गया कप लाइक स्ट्रक्चर। और ये एक साइड से खुला हुआ होता है, एक साइड से ओपन होता है और एक साइड से क्लोज होता है। ये मत सोचना कि यहाँ से ओपन है और यहाँ से क्लोज है। ये जो ये जो मैंने बनाया है ना डायग्राम, इसको मैंने बताया है कि ये जो डायग्राम है ना, मतलब डायाफ्राम है ना, ये एक साइड से ओपन है और एक साइड से एक साइड से क्लोज है। ये मत सोच लेना यहाँ से ओपन है और यहाँ से क्लोज है, ठीक है। ये क्या होता है, यहाँ नीचे से ओपन होता है और ऊपर से क्लोज होता है, ताकि जो स्पर्म्स हैं वो ऊपर ना जा सके, ठीक है। चलो मैं हटा ही देती हूँ इसको, कभी आप लोग कंफ्यूजन में आ जाओ। यहाँ से क्लोज होगा, ठीक है, अब कंफ्यूजन मत रखना। अब क्या होता है कि भाई ये जो डायाफ्राम होता है ना, इसे क्या करते हैं, ठीक है, इसे फीमेल्स ने यूज किया, ठीक है, उनके बीच इंटरकोर्स हुआ फीमेल और मेल के बीच। अब जो स्पर्म होंगे ना वो यहाँ रुक जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ से क्लोज है तो ऊपर कैसे जाएंगे, तो स्पर्म क्या होगा, यही रुक जाएगा। अब जब यहाँ रुक जाएगा, ठीक है, तो इसको फीमेल क्या कर सकती है, अपनी बॉडी से बाहर निकाल सकती है, ठीक है, बाहर निकाल के उसको अच्छे तरीके से साफ कर सकते हैं, ठीक है, और वो दोबारा यूज में आ सकता है। इसका मतलब यहाँ पर ये क्या होते हैं, बार बार यूज में आ सकते हैं, बार बार यूज में आ सकते हैं, ठीक है, इसको बार बार हम यूज कर सकते हैं। लेकिन क्या होता है कि वहां पर एक क्रीम यूज होती है जिसको हम बोलते हैं शुक्राणु नाशक क्रीम, ठीक है, वो यूज करते हैं यहाँ पर, ताकि जो है स्पर्म जो है वहीं पे नाशक है ना, देखो, यानी कि वो डिस्ट्रॉय हो जाए, खत्म हो जाए वहां पर, इसलिए वो क्रीम वहां पर यूज की जाती है। ओके, क्रीम यूज हुई, स्पर्म्स वहां पे रह गए, वहां पे मर गए, ठीक है, उसको निकालो, धो और उसको वापस रीयूज कर लो, खत्म। ठीक है, तो इसके कहानी में ये था। ओके, चलो देखो ये क्या है, फीमेल्स में है। फीमेल्स में इस तरीके से देखो, ये फीमेल कॉन्डम जो है इस तरीके से यहाँ पे पहना रखा है, ठीक है, यहाँ पर देखो, यहाँ से, यहाँ से ओपन है, यहाँ से क्लोज है, ठीक है। ओके, अब क्या है दूसरा, ये देखो ये मेल्स के कॉन्डम है, ठीक है, मेल्स के कॉन्डम यहाँ आगे से जो होता है, जहाँ शिश्नी का क्या होता है, मुंह होता है, ठीक है, वहां से क्लोज होते हैं और ये ऊपर की तरफ जाता है, ठीक है, ऊपर की तरफ पहना जाता है इसको, ठीक है। तो ये एक तरफ से बंद है ताकि यहाँ से जब ये यूज कर रहे हैं तो जो स्पर्म यहाँ पर इकट्ठा होगा वो यहाँ से बाहर ना निकले महिला की योनि में, ठीक है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। चलो देख लेते हैं अभी तक हमने जो बातें करी है ये क्या कहना चाहता है हमसे अब टोटल टेक्स्ट के अंदर, ठीक। विधियों के अंतर्गत रोधक के माध्यम से अंडाणु और शुक्राणु को भौतिक रूप से मिलने से रोका जाता है, मतलब कि वो फिजिकली ना मिल पाए। देखो ठीक है, नेचुरली में हमने क्या किया था भाई, हमने तीन बात करी थी वहां, ठीक है, कि हाँ वो नेचुरल तरीके थे, हम उस तरीके से रोक सकते हैं। यहाँ पर भौतिक मतलब फिजिकली कोई चीज हम यूज कर रहे हैं जिसकी वजह से एग और स्पर्म को एक दूसरे से दूर किया जा रहा है, करेक्ट है बिल्कुल। ओके, अब इस प्रकार के उपाय पुरुष एवं स्त्री दोनों के लिए मिलते हैं। अभी मैंने बता दिया कि फीमेल कॉन्डम्स भी आते हैं और मेल्स के कॉन्डम्स भी आते हैं, और फीमेल के लिए और भी तीन चीजें भी जो थी वो मैंने बताई थी, ठीक है। अब जो कॉन्डम होता है यानी जिसको हम निरोध कहते हैं आदि रोधक उपाय हैं जिन्हें जिन्हें पतली रबर या लेटेक्स से बनाया जाता है। किससे बने हुए होते हैं वो? पतली रबर से बने हुए होते हैं, बहुत पतले पतले होते हैं, ठीक है, ताकि इसके उपयोग से पुरुष के लिंग या स्त्री की योनि एवं गर्भाशय ग्रीवा को संभोग से ठीक पहले ढक दिया जाता है, ठीक है। जो मेल होता है वो कॉन्डम को क्या करता है, अपने पीनस के ऊपर पहनता है, ठीक है, उसको ढक लेता है ताकि जब वो इजैकुलेट करे स्पर्म, ठीक है, एक फीमेल की बॉडी के अंदर इजैकुलेशन करे, निकाले स्पर्म्स को, तो क्या हो कि भाई वो उसकी वजाइना से होते हुए उसके यूट्रस में ना जाए, ठीक है, इसीलिए कॉन्डम पहना जाता है, ठीक है। और जो स्खलित शुक्राणु स्त्री के जनन जनन मार्ग में नहीं घुस सके जिसकी वजह से, ठीक है।
यह गर्भधारण को बचा सकता है। अब जब भाई जब स्पर्म जो है वो कॉन्डम के अंदर ही निकल जाएंगे तो वो फीमेल की बॉडी में जाएंगे ही नहीं, और जब वो जाएंगे ही नहीं तो वहां पर वो एग से मिलेंगे ही नहीं, और जब वो मिलेंगे ही नहीं तो वहां पर फर्टिलाइजेशन यानी कि निषेचन नहीं होगा, और जब निषेचन नहीं होगा तो प्रेगनेंसी नहीं होगी, है ना। तो इस तरीके से अनवांटेड प्रेगनेंसी को रोका जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, पुरुषों के लिए कॉन्डम का मशहूर ब्रांड नाम निरोध काफी उपलब्ध में है। हमारी बुक के हिसाब से निरोध दिया गया है नाम, ठीक है, जो आपको गवर्नमेंट जो हॉस्पिटल्स होते हैं मोस्टली वहां पर यही मिलेगा, ठीक है। इसके, इससे अलग हटके और भी बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो मार्केट में हैं, ठीक है, जिन्हें लोग यूज करते हैं, ठीक है। हालांकि हा, आ, हाल ही के कुछ वर्षों में कॉन्डम के उपयोग में तेजी से वृद्धि हुई है, मतलब लोगों में इतनी जागरूकता आई है कि उन्होंने ये चीज को समझा है कि हाँ, अनवांटेड प्रेगनेंसी से अच्छा है कि हम कॉन्डम यूज कर लें। थोड़े से पैसे खर्च करके भाई अपनी और अपनी बीवी को जो है बहुत सारी चीज़ों से, बहुत सारी बीमारियों से, अनवांटेड खर्चों से अपने परिवार को और अपने को बचा सकते हो, ठीक है। अनवांटेड प्रेगनेंसी एक औरत के लिए भी बार बार होता है कि बार बार आप बच्चा क्या है अबॉर्ट करवा दो या बार बार डिलीवरी कर रहे हो, तो भाई औरत का शरीर है, कोई मशीन थोड़ी है कि बार बार बच्चा पैदा करता रहेगा। नहीं भाई, बहुत दिक्कतें होती हैं एक बच्चा पैदा करने में, ठीक है। तो ज़रूरी है कि वो अनवांटेड चीज़ें ना हो, उससे बेटर है मार्केट जाओ, कॉन्डम खरीद के लाओ और भाई एक प्रोटेक्टेड वहाँ पे इंटरकोर्स करो, ठीक है, प्रोटेक्शन के साथ। ये सब चीज़ें हम लोगों को यहाँ पर इसलिए बताई जाती है, मैं पहले से ही बता रही हूँ, यहाँ पर हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि आने वाले टाइम में ये चीज़ें हमारे प्रोफेशनल और पर्सनल दोनों लाइफ को क्या करेगी, हिट करेगी, ठीक है। हमें इन चीज़ों का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैंने कहा था कि ये चैप्टर सिर्फ आप लोगों के लिए नहीं है, ये चैप्टर और भी बच्चों के लिए है, और भी स्टूडेंट्स के लिए है, और कुछ बड़े लोगों के लिए भी है जो इसको देख सकते हैं, जिनको इस चीज़ की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है भाई कि जो उनकी बीवी है वो कोई मशीन नहीं है कि जब चाहे भाई बच्चा पैदा करवा लो और जब चाहे बच्चा अबॉर्ट करवा दो, ठीक है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो इसीलिए कभी आपके सामने ये चीज़ें आए तो आपको पता होनी चाहिए कि हाँ, तब मैंने ये चीज़ पढ़ी थी, ये चीज़ मुझे मालूम है कि मुझे ऐसा नहीं करना है, ठीक है। चलो, क्योंकि इससे क्या होता है, गर्भधारण के अलावा यौन संचरित रोग जो होते हैं जैसे कि एड्स, उससे बचा जा सकता है। यौन संचरित मतलब जो सेक्सुअली ट्रांसफर होते हैं एक दूसरे से, मेल से फीमेल में और फीमेल से मेल में ट्रांसफर होते हैं सेक्स के दौरान, ठीक है। हम्म, अब स्त्री पुरुष दोनों के ही कॉन्डम उपयोग के बाद फेंकने वाले होते हैं, ठीक है, चाहे मेल है फीमेल है, दोनों के कॉन्डम यूज हुए और फेंक दो।
डायाफ्राम, गर्भाशय ग्रीवा टोपी तथा बोल्ट आदि भी रबड़ से बने हुए होते हैं, ठीक। जो स्त्री के जनन मार्ग में सहवास यानी कि सेक्सुअल इंटरकोर्स के पूर्व गर्भाशय ग्रीवा को ढकने के लिए लगाया जाता है, ठीक है। यहां तक क्लियर सबको? हाँ चलो, अब स्त्रियों द्वारा प्रोजेस्ट्रॉन अकेले या फिर एस्ट्रोजन के साथ इसका संयोजन, अच्छा हाँ, इसको हम बाद में पढ़ेंगे, इसको हम बाद में देखते हैं, ठीक है, ओके। तो ये गर्भाशय ग्रीवा को ढककर शुक्राणुओं के प्रवेश को रोककर गर्भाधान से छुटकारा दिलाता है। ये क्या करता है कि भाई इसने क्या किया, जो गर्भाशय ग्रीवा है हमारा, गर्भाशय कैसे होता है भाई, ठीक है, ये गर्भाशय है हमारा, है ना, ये क्या है, गर्भाशय, ठीक है, यानी कि यूट्रस हो गया ये हमारा, ठीक है। अब इस यूट्रस में ये जो जगह है ये क्या है, गर्भाशय ग्रीवा, ठीक है, गर्भाशय ग्रीवा है ये, ठीक है। तो यहाँ पर जब हमने क्या कॉन्डोम या डायाफ्राम कुछ भी यहाँ पर यूज कर दिया तो क्या होगा भाई, जो शुक्राणु है, ठीक है, स्पर्म इसके अंदर कैसे जाएंगे, जा ही नहीं पाएंगे इसके अंदर, है ना, जा ही नहीं पाएंगे। तो वो अगर यहाँ पर एग हुआ तो उससे कैसे मिलेंगे, मिल ही नहीं पाएंगे, है ना। तो भाई ये क्या करते हैं यहाँ पे लगाकर कि ये क्या करते हैं, गर्भधारण से छुटकारा दिला देते हैं, ठीक। इन्हें पुनः इस्तेमाल किया जा सकता है डायाफ्राम को, ठीक है, मैंने बताया ऑलरेडी आपको। इसके साथ ही इन रोधक साधनों के साथ साथ शुक्राणुनाशक क्रीम भी यूज होती है, जेली भी यूज होती है और फॉर्म यानी कि झाग का प्रवाह इस्तेमाल किया जाता है, जिससे इनकी गर्भ निरोधक क्षमता काफी बढ़ जाती है, ठीक है, ओके, चलो जी, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब इसके बाद आता है पिल्स, ठीक है, इसके बाद क्या है, पिल्स। अब हमें मालूम है कि भाई ये जो पिल्स यानी कि गोलियां हैं वो किसके द्वारा खाई जाती हैं, ये महिलाओं के द्वारा, ठीक है, ये महिलाओं के द्वारा खाई जाती हैं, ठीक है, ये महिलाओं के द्वारा खाई जाती हैं, हमें मालूम है। ओके, चलो ठीक है, महिलाओं के द्वारा खाई जाती हैं। अब क्या होता है यहाँ पर, हाँ, यहाँ पर दो हार्मोन्स होते हैं, दो हार्मोन्स होते हैं, कौन से होते हैं भाई, प्रोजेस्ट्रोजन और दूसरा क्या है, एस्ट्रोजन, ठीक है, ये दो हार्मोन्स इन पिल्स के थ्रू खाए जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इन दोनों का यूज क्या है जो हम गोलियों के द्वारा इन्हें खाते हैं? बताओ जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ कि इन दोनों का यूज क्या है, हम क्यों खाते हैं। हमसे मतलब कि फीमेल क्यों खाती है, ठीक है, क्यों खाती है फीमेल, जल्दी जल्दी बताओ। ये दोनों प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन। ठीक है, चलो बताते हैं। हम्म, ये जो प्रोजेस्ट्रॉन होता है ना, ये क्या करता है, अंतः रोपण की जो क्रिया होती है इसको क्या कर देता है, रोक देता है। ठीक है, अंतःरोपण की जो क्रिया होती है ये प्रोजेस्ट्रोजन जो होता है उसको रोक देता है। अब अगर एस्ट्रोजन की बात करते हैं तो एस्ट्रोजन क्या करता है भाई, ये जो अंडोत्सर्ग होता है, अंडोत्सर्ग, ठीक है, अंडोत्सर्ग की जो क्रिया होती है इसको क्या कर देता है, रोक देता है, रोक देता है। ठीक है, देखो ये जो गोलियां होती हैं किससे, ये महिलाओं के द्वारा खाई जाती हैं, किससे बनी होती हैं, प्रोजेस्ट्रोजन और एस्ट्रोजन से बनी हुई होती हैं। यहाँ तक क्लियर है ना। अब ये जो प्रोजेस्ट्रॉन हम क्यों यूज करते हैं भाई, ये अंतःरोपण की जो प्रोसेस होती है उसको रोक देता है यहाँ पर। और एस्ट्रोजन क्या करता है, जो अंडोत्सर्ग होता है यानी कि जहां पर एग रिलीज होता है, एग बनता है, उसके प्रोसेस को रोक देता है। ठीक है, चलो ठीक है। अब ये जो गोलियां होती हैं ना, ये दो टाइप की होती हैं। ठीक है, ये क्या है, दो टाइप की है, टू टाइप्स। ठीक है, कौन कौन सी टू टाइप्स की होती है बताओ कमेंट में, कौन कौन से टू टाइप्स की होती हैं ये गोलियां? हम्म, बताओ बताओ कौन से टू टाइप की होती है। ओके, तो ये होती है, एक तो होती है सहेली, ठीक है, और दूसरी क्या है, माला डी। इनके ऐड आप लोगों ने गवर्नमेंट हॉस्पिटल जो होते हैं बहुत देखे होंगे वहां पे, ठीक है, और गवर्नमेंट हॉस्पिटल के साथ साथ टीवी पे, दूरदर्शन पे बहुत ऐड आते थे इसके, है ना, क्योंकि बहुत पुराने से इन चीजों के बारे में चलता हुआ आ रहा है। तो दो तरीके की होती हैं ये, ठीक है। चलो ओके जी, ओके, चलो अब थोड़ा सा देख लेते हैं इसके पिल्स के बारे में, ठीक है, कि भाई पिल्स को जो है क्या है, क्या चल रहा है इसमें। तो ये महिलाओं द्वारा खाई जाने वाली गोलियां होती हैं, ठीक है, हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है कि भाई ये फीमेल्स खाती हैं। हम्म, जो कि संयोग से बनी हुई, मतलब जो हार्मोन से बनी हुई है, ठीक है, तथा गर्भधारण को रोकती हैं। ये दो प्रकार की होती हैं, जो प्रतिदिन ली जाती है, ठीक है, जो कि क्या है, माला डी, यानी कि 21 दिन तक ली जा रही है ये, ठीक है। और ये क्या है, सप्ताह में ली जाने वाली, जो क्या नाम है जिसका, सहेली, ये सात दिन बाद ली जाती है, यानी कि हफ्ते में एक बार ली जाती है। हम्म ये 21 दिन तक कब, कि जब आपका फर्स्ट डे होता है पीरियड्स का, ठीक है, फर्स्ट डे होता है पीरियड्स का, वहां से शुरू करते हैं और 21 डे तक, ठीक है। सपोज किसी फीमेल को आ, फर्स्ट को हुआ पीरियड, ठीक है, तो फर्स्ट से लेके 21 तक, एक से लेके 21 तारीख तक, ठीक है, 21 तारीख तक, ठीक है, उस महीने की एक से लेके 21 तारीख तक क्या होगा, यानी कि 21 दिन तक वो क्या करेगी, ये गोलियां खाएगी, ठीक है, और ये सप्ताह में एक बार, ओके, ठीक है। इसके अतिरिक्त कई गोलियां होती हैं जो निषेचन के निषेचित युग्मनज को समाप्त कर देती हैं। इसके इसके बाद भी कुछ ऐसी गोलियां होती है कि ठीक है, अगर आपने पहले नहीं खाई तो बाद में खा लो, और वो जो निषेचन की जो क्रिया होती है वो आगे ना बढ़े, ठीक है, उसको वहीं स्टॉप कर देती है, जैसे कि आई पिल आती है उसके लिए, एक कॉमन सा नेम है। हम्म ये अंडोत्सर्जन और रोपण को सहमित करने के साथ साथ गर्भाशय की ग्रीवा की श्लेष्मा गुणवत्ता को बदल देती है, जिससे शुक्राणु प्रवेश पर रोक लग जाती है। ओके, ठीक है, चलो ये इसके बारे में हो गया है। ये देखो, ये है सहेली और ये है मालाडी। इनकी फोटो आप लोगों ने बहुत जगह देखी होगी, ये तो बहुत जगह देखी होंगी ये वाली तो, ठीक है। सरकारी हॉस्पिटल्स में ना इसके बहुत बड़े वो बने भी होते हैं पोस्टर, है ना। हम्म तो ये है, ठीक है। चलो अब आता है अंतः गर्भाशय युक्ति, ठीक है। अब क्या है हमारे पास, अंतः गर्भाशय युक्ति, ठीक है, ओके। अगर हम इसकी बात करते हैं तो हम इसको क्या बोलते हैं, इंट्रा यूट्राइन डिवाइस, और क्या बोलते हैं इसको, आई यू डी, ठीक है। क्या बोला हमने इसको, आई यू डी। अब ये जो आई यू डी है ये क्या करती है, जो योनि मार्ग द्वारा, ये योनि मार्ग द्वारा ये क्या कर रही है, गर्भाशय, गर्भाशय में क्या क्या है, लगाए जाने वाली, ये योनि मार्ग द्वारा गर्भाशय में लगाए जाने वाली, लगाए जाने वाले क्या है, ये छोटे छोटे यंत्र हैं, ठीक है। क्या है, छोटे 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 यंत्र, ठीक है, जो क्या कहलाते हैं हमारे, अंतः गर्भाशय युक्ति कहलाती है, यानी कि इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेस। ये छोटे छोटे यंत्र होते हैं जो योनि के द्वारा यानी वजाइना से अंदर की तरफ जाते हैं, कहाँ, यूट्रस में, गर्भाशय में जाते हैं, ठीक है, ओके जी, ठीक है। अब यहाँ पर पहला क्या आता है हमारा, यहाँ पर अगर हम बात करें तो औषधि, ठीक है, तो क्या आता है यहाँ पर, औषधि आता है। अगर हम औषधि देखें तो औषधि, ठीक है, औषधि हो गया हमारा, ठीक है। अब इस औषधि में क्या होता है भाई, अगर हम इस औषधि की बात करते हैं तो इसके जो अंदर, औषधि के अंदर, बिना इसके अंदर क्या होता है, बिना औषधि, बिना औषधि या फिर रसायन वाले यंत्र आते हैं, ठीक है, जो कहाँ लगते हैं, अंडवाहिनी में, यानी कि फेलोपियन ट्यूब में लगते हैं। कहाँ लगते हैं, अंडवाहिनी, ठीक है, अंडवाहिनी यानी कि फेलोपियन ट्यूब में ये लगाए जाते हैं, ठीक है। जिससे क्या होगा, इससे क्या होगा भाई, जब इनको लगा देंगे तो क्या होगा, इसका फायदा, जो निषेचन है, हम्म, जो निषेचन की क्रिया है वो क्या होगी, नहीं होगी, ठीक है। और इसका कॉमन एग्जाम्पल क्या है, अगर हम एग्जाम्पल की बात करें इसकी तो लिपिस लूप, क्या है, लिपिस लूप, ठीक है। यहां तक सबको क्लियर, किसी को कोई डाउट तो नहीं है? हम्म, ओके, कोई डाउट नहीं है, समझ में आ गया है, है ना? ओके चलो आगे बढ़ लेते हैं। हाँ ठीक है, चलो ओके। तो हमने क्या बात करा भाई, अच्छा एक चीज देखो, अगर हम ये बात अंतः गर्भाशय युक्ति की कर रहे हैं, ठीक है, तो अंतः मतलब अंदर, कहा गर्भाशय, युक्ति मतलब कि युक्ति मतलब क्या होगा कि ठीक है आ, कोई उपाय है ना, तो गर्भाशय के अंदर जो उपाय हो रहे हैं उसको हमने गर्भाशय अंदर, और जितना भी कुछ है अभी हम गर्भाशय के लिए तो पढ़ रहे हैं, हम्म, ठीक है, चलो पढ़ते हैं। तो अंतः गर्भाशय युक्ति, ठीक है, यहाँ पर क्या देख रहे हैं हम कि भाई ये कहाँ हो रहा है, हम्म, गर्भाशय के अंदर हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, छोटे छोटे यंत्र हमने क्या बोले कि इस्तेमाल में आ रहे हैं, ठीक है, अंतः गर्भाशय युक्ति में। हम्म, सबसे पहले हमने वहां क्या देखा अभी पीछे, औषधि, ठीक है। तो ये क्या है, औषधि रहित आईयूडी, ठीक है। यहाँ पर औषधि रहित आईयूडी में क्या होता है भाई, एग्जाम्पल हमने क्या देखा इसका, लिपिस, लिपिस लूप, ठीक है। ये कैसा होता है, टी स्ट्रक्चर में होता है ये, ठीक है, ऐसे करके टी स्ट्रक्चर में होता है। अब ठीक है, ये टी स्ट्रक्चर में है, ठीक है, इसके ऐसे करके है ये, ठीक है, इसका टी स्ट्रक्चर है, हाँ। लेकिन ये जो टी स्ट्रक्चर है इसको कहाँ लगाते हैं, हम्म, इसको कहाँ लगाएंगे हम, इसको यूट्रस में लगाएंगे, यानी गर्भाशय में लगाएंगे, ठीक है, इसको यूट्रस में लगा देंगे हम, ठीक है, लगा दिया चलो हमने इसको यूट्रस में। अब क्या होगा, अब यहाँ पर यूट्रस में जब इसको लगा देंगे ना, तो भाई ना ये कोई इसमें मेडिसिन होती है ना कोई हार्मोन होता है, ठीक है। यहाँ पर कोई मेडिसिन भी नहीं है, मेडिसिन या हार्मोन यहाँ रिलीज नहीं होता है इससे, ठीक है। क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है रिलीज, कुछ नहीं हो रहा है, सिर्फ ये यहाँ ये लगी हुई है। लेकिन अब आप बोलोगे जब कुछ मेडिसिन नहीं है, कोई हार्मोन रिलीज नहीं हो रहा, तो इसका फायदा क्या है भाई, इसको लगाया क्यों है? हम्म, तो ठीक है, चलो इसके लिए भी हमारे पास ये है कि भाई हम्म यहाँ पर क्या होता है, इसका यूज कहाँ लिखे हैं, हाँ चलो यहीं लिख देते हैं। अगर हम इसके यूज की बात करते हैं, किसकी, इसके टी के यूज की बात करते हैं कि ये टी का अगर यूज है तो इसका यूज क्या है, तो हम यहाँ लिखेंगे कि जो भाई फर्टिलाइजेशन जो हुआ है वहां पे, यानी कि निषेचन जो हुआ है, ठीक है, तो क्या होगा भाई, जब निषेचन होगा तो क्या होगा, एम्ब्रियो बनेगा, है ना, क्या होगा, एम्ब्रियो बनेगा। और ये कहाँ जाएगा, एंडोमेट्रियम में जाएगा, एंडोमेट्रियम में जाएगा, मेट्रियम। अब एंडोमेट्रियम में जब ये जाएगा तो वहां क्या होता है, अंतःरोपण की क्रिया हो जाती है कि जब स्पर्म वहां पे एक से मिल गए तो एंडोमेट्रियम में पहुंच गया, इसका मतलब वहां पे क्या होगा भाई, अब तो यानी कि बच्चा होगा। लेकिन ये जो टी होता है ये ऐसा होने नहीं देता है, ये क्या करता है, ये उसको वहां पर रोक देता है। जो अंतःरोपण की जो क्रिया है, कहाँ गया, अंतःरोपण की जो क्रिया है इसको रोक देता है, रोक देता है, ठीक है, क्लियर, ओके। चलो हाँ, इसको ऐसे देख सकते हो, देखो मैं एक डायग्राम के थ्रू दिखा देती हूँ कि भाई इस तरीके से होता है, ठीक है ना। और ये कैसे लगी हुई होती है टी, इस तरीके से ऐसे लगी हुई होती है, ठीक है, इस तरीके से ऐसे होती है ये जो संरचना होती है वेजाइना में ऐसे। अभी जो टी होती है क्या करेगी भाई, यहाँ एंडोमेट्रियम में जब यहाँ पर क्लोज हो जाएगा तो ये एंडोमेट्रियम में आने ही नहीं देगी, और जब यहाँ एंडोमेट्रियम में नहीं आने देगी तो भाई क्या होगा, अंतःरोपण की क्रिया भी नहीं होगी, ठीक है। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। फिर आता है हमारा तांबा मोचक आईयूडी, ठीक है, यानी कि जिसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोला हमने कॉपर टी, कॉपर टी बोला इसको हमने, ठीक है। अब ये कॉपर टी जो है, बहुत नाम सुना है हमने इसका कि हाँ भाई कभी कभी बातचीत होती है ना कि ठीक है उसने कॉपर टी लगवाई है या उसने कॉपर टी लगवाई है, तो भाई कॉपर टी लगवाने का फायदा क्या होता है ये बताओ पहले सबसे। हम्म तो भाई कॉपर टी लगवाने से क्या होता है, जो शुक्राणु होता है ना, जो स्पर्म होता है, इसकी जो स्पीड होती है वो क्या होती है, कम। इसका काम क्या है, इसकी स्पीड कम करना, यानी कि जो निषेचन की क्षमता होती है उसको कम करना, ठीक है। तो यहाँ पर इस कॉपर टी का ये काम होता है। ये करता क्या है भाई, ये कॉपर रिलीज करने का काम करता है। ये क्या करेगा, गर्भाशय में ये क्या करेगा, कॉपर रिलीज करेगा, कॉपर आयंस को रिलीज करता है बॉडी में, ठीक है, गर्भाशय। अब जब बॉडी में रिलीज कर देगा फीमेल की, तो भाई स्पर्म जो होंगे वो क्या होंगे, उसकी स्पीड को ये खुद ही स्लो कर देगा। और एक स्पर्म कब तक रह सकता है भाई, 24 घंटे तक रह सकता है। जब स्पीड कम हो जाएगी तो हो सकता है कि उस 24 घंटे में वो स्पर्म जो है उस एग तक ना पहुंचे, जो शुक्राणु है वो अंडाणु तक ना पहुंचे इस कॉपर टी की वजह से, जो कॉपर आयंस वहां पे मौजूद है, ठीक है। चलो ये होता है। फिर आता है हार्मोन मोचक आईयूडी, ठीक है। अब ये जो हार्मोन मोचक आईयूडी होते हैं ये क्या करते हैं भाई, ये हार्मोन रिलीज करते हैं। ये क्या करते हैं, हार्मोन्स रिलीज करते हैं। कौन से, प्रोजेस्ट्रॉन। हार्मोन रिलीज किया कौन सा, प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रॉन, ठीक है। कहां पर, गर्भाशय ग्रीवा, गर्भाशय ग्रीवा, ठीक है। अब ये जब गर्भाशय ग्रीवा में रिलीज होगा तो ये वहां पर क्या काम करेगा? ये जो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन है ये गर्भाशय ग्रीवा में क्या काम करेगा? ये ये गर्भाशय ग्रीवा में क्या करेगा भाई? उसको टाइट करने का काम करता है, टाइट करेगा गर्भाशय ग्रीवा को, ठीक है। जब गर्भाशय ग्रीवा टाइट हो जाएगी तो इसका मतलब ये है कि जो शुक्राणु है, जो स्पर्म है, ठीक है, जो क्या है, शुक्राणु है, वो क्या करेगा? एंटर ही नहीं कर पाएगा, एंटर नहीं करेगा, ठीक है। और जब वो एंटर ही नहीं करेगा तो भाई क्या होगा, वहां पे वो जाके एग से मिलेगा ही नहीं। यहाँ ये सारा काम जो हो रहा है ना, इन दोनों के मेल मिलाप को रोकने के लिए हो रहा है कि भाई गलती से भी इनका मिलन अगर हो गया तो तो अनवांटेड प्रेगनेंसी पक्की है, क्योंकि जिनको प्रेगनेंसी चाहिए वो इन सब चीजों का यूज नहीं करेंगे। इनका यूज क्यों होता है? क्योंकि प्रेगनेंसी नहीं चाहिए, ठीक है। और ये सब चीजें ना, these things are much better, much better कि आप किसी औरत के शरीर को बार बार उसमें से एबॉर्शन करवा के खराब करो, ठीक है ना। एबॉर्शन से ही खराब नहीं होता, बार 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 जो डिलीवरी होती रहती है ना, दस ग्यारह आठ नौ, इनसे भी बॉडी खराब हो जाती है, बहुत कमजोर हो जाती है। क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि एक बार के डिलीवरी में कई सालों का जुड़ा हुआ कैल्शियम औरत के शरीर से चला जाता है। औरत के शरीर की हड्डियां इसीलिए कमजोर होती हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, चलो अब बात करते हैं टीका की, ठीक है। अब टीका क्या है कि भाई इनका भी कुछ ना कुछ तो यूज होगा, इंजेक्शंस जो लगते हैं, है ना, टीका मतलब इंजेक्शंस लग रहे हैं। हम्म तो भाई अगर यहाँ इंजेक्शंस की बात करते हैं तो स्त्रियों द्वारा प्रोजेस्ट्रोजन अकेले या फिर एस्ट्रोजन के साथ इसका संयोजन भी टीके या त्वचा के नीचे अंतर्रोपण यानी कि इम्प्लांट के रूप में किया जाता है, स्किन के नीचे, ठीक है। इसके कार्य की विधि ठीक गर्भ निरोधक गोलियों की जैसे ही होती है और काफी लंबी अवधि के लिए प्रभावशाली होती है, ठीक है। जैसे गोलियां काम करती हैं सेम वैसे ही करती हैं। देखा है कभी किसी किसी को अगर गैस बन जाती है या पेट में दर्द होता है तो कुछ लोग होते हैं कि जिनका गोलियों से काम चल जाता है, वो टैबलेट्स ले लेते हैं। लेकिन कुछ लोग होते हैं जो टैबलेट्स के बजाय क्या प्रेफर करते हैं कि भैया मैं इंजेक्शन ले लेता हूँ, ठीक है। ऐसी फीवर के लिए भी होता है, कुछ लोग फीवर में इंजेक्शन लेना प्रेफर करते हैं कि इंजेक्शन दे दो भाई मैं फटाक से ठीक हो जाऊंगा, क्योंकि जो गोली है, जो टैबलेट है, वो थोड़ा तो टाइम लेगी ना, एक घंटे का तो असर लेगा ना कम से कम, तब हमको बेटर फील होगा थोड़ा सा। पर जो इंजेक्शन होते हैं वो जल्दी असर करते हैं, ठीक है। लेकिन काम दोनों का एक ही है।
अब मैथुन के 72 घंटे के अंदर ही प्रोजेस्ट्रोजन या एस्ट्रोजन संयोजन का प्रयोग या आईयूडी के उपयोग को आपातकालिक गर्भ निरोधक के रूप में बहुत ही प्रभावशाली पाया गया है। यानी कि अगर इंटरकोर्स हुआ है उसके 72 आवर्स के अंदर अंदर ही, ठीक है, ये इंजेक्शन लेना पड़ेगा, नहीं तो भाई प्रेगनेंसी पक्की। ठीक, अब बलात्कार यानी कि रेप या सामान्य असुरक्षित यौन संबंधों यानी कि अनप्रोटेक्टेड सेक्स के कारण होने वाली संभावित संभरता यानी कि जो प्रेगनेंसी है, ठीक है, उससे बचने के लिए किया जा सकता है। अब ठीक है, अगर यहाँ पर बलात्कार की बात आई है तो यानी रेप की बात आई है, जो कि बहुत गलत चीजें हैं, ठीक है, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको बहुत मजा आता है इनमें। तो हमने क्या बात करी, डब्ल्यू एच ओ ने क्या बोला है कि भाई जिनके दिमाग में रेप की बात आ गई है ना, वो लोग क्या है, स्वस्थ नहीं है। ठीक है, अगर किसी के मन में गलती से भी ऐसी कोई गंदी चीज आती है किसी लड़की के लिए, ठीक है, तो भाई वो तुरंत जाके क्या करे, डॉक्टर से मिले कि मेरे दिमाग में चीजें आती हैं। इसमें शर्म की कोई बात नहीं है। हॉर्मोन्स हैं, कैसे भी डिसबैलेंस हो सकते हैं। हम्म, जब एक महिला के हॉर्मोन्स डिसबैलेंस होते हैं, वो प्रेग्नेंट, वो कंसीव नहीं कर पाती, वो बच्चा नहीं कर पाती है, तो लोग उसको बांझ बोल देते हैं कि तुम्हारे बच्चे नहीं हो रहे। तो वो गलत चीज है। अगर आपके मन में कोई ऐसा थॉट आ रहा है, कोई ऐसा विचार आ रहा है कि हाँ ये गलत चीज है, हमें मालूम है कि इसका जो रिजल्ट है वो बहुत गलत है, लेकिन फिर भी मन है हमारा कि हमें ये काम करना है, उसके लिए डॉक्टर से मिलने में शर्म नहीं है, तब मिलना चाहिए। ठीक है, शर्म यहाँ है कि आप किसी महिला को बोल रहे हो कि तुम बच्चा नहीं पैदा कर पा रहे हो, वहां शर्म वाली बात है, वहां लोगों को शर्म आनी चाहिए। ठीक है, क्योंकि शरीर है, किसी का भी खराब हो सकता है ना, किसी को भी दिक्कतें हो सकती हैं। ठीक है, ओके, चलो। तो हाँ, हम ये बात कर रहे थे कि जो बलात्कार वाली बात कर रहे थे, रेप वाली बात कर रहे थे कि जब रेप केसेस में आते हैं तो वहां पर जो रेप केस किसी किसी लड़की के साथ या चलो किसी के साथ रेप हुआ, ठीक है, तो वहां पर क्या होता है, ये जो टीके होते हैं, ये जो इंजेक्शन होते हैं, वो उन 72 आवर्स के अंदर अंदर दे दिए जाते हैं ताकि उसको प्रेगनेंसी ना हो। ठीक है, क्योंकि रेप होने के बाद वो बच्चा कोई भी नहीं रखना चाहता। हालांकि इस चीज में उस होने वाले बच्चे की गलती नहीं है, उस महिला की या उस औरत की या उस लड़की की या उस बच्चे की गलती नहीं है कि उसके साथ रेप हुआ, गलती उसकी है जिसने ये काम किया। लेकिन भुगतना हमेशा किसको पड़ता है, लड़की को पड़ता है। कि इज्जत किसकी खराब हो रही है, लड़की की हुई है। क्यों हुई है? इज्जत तो उसकी खराब होती है ना जो गलत काम करता है, लड़की ने तो किया ही नहीं है ना, तो उसकी इज्जत कैसे खराब हुई? लेकिन फिर भी चलो खैर कोई बात नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर ये टीके टीके जो होते हैं ऐसी लड़कियों को, ऐसी औरतों को, ऐसे बच्चों लड़कियों को दिए जाते हैं जिनको ये प्रेगनेंसी रेप के बाद नहीं चाहिए होती है, या फिर ऐसी औरतें लेती हैं जो अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स के बाद बच्चा नहीं चाहती हैं।
लेकिन इन चीज़ों के साथ साथ आप ये भी ध्यान रखना, ज़्यादा इन सब चीज़ों का यूज़ करने से भी आप इनफर्टिलिटी यानी कि जो बांझपन होता है उसके करीब जाते हो। ज़्यादा बार बार इंजेक्शन लगवाना, ज़्यादा गोलियां खाना, ये भी एक लिमिट के बाद हमारे शरीर को नुकसान दे जाती है। भले चाहे ये चीज़ें सरकार ने बनाई है, ठीक है, कि ठीक है पॉपुलेशन कंट्रोल हो रही है, एक औरत अनवांटेड प्रेगनेंसी ना करे, लेकिन लिमिट हर चीज़ की होनी चाहिए। एक लिमिट के बाद तो हर चीज़ खराब हो जाती है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म अगर हम टीके की बात करते हैं तो हमने क्या बोला भाई कि इसमें ये किससे बने हुए होते, किससे हो, क्या होते हैं इसमें? प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन से बने हुए होते हैं, बने हुए होते हैं, ठीक है, ठीक है। ये क्या है? एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन से ये बने हुए हैं। ओके, ठीक है, चलो अब क्या होता है भाई कि इसका यूज क्या है। अगर हम इसके उपयोग की हमने बात कर ली थी अभी, मैं अब शॉर्टकट में समझा देती हूँ, ठीक है। अगर हम इसके उपयोग की बात करते हैं तो हमने क्या बोला कि भाई एक सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ, ठीक है, इंटरकोर्स हुआ, उसके बाद क्या हुआ कि अब जो कपल है उसको क्या हो गई, टेंशन हो गई, टेंशन हो गई कि भाई अब ऐसा ना हो कि हो सकता है ये वो दस से सत्रहवें दिन के बीच का टाइम हो कि भाई जब क्या हो जाए, स्पर्म को एग मिल जाए, हम्म दोनों आपस में मिल जाए। अब जब मिल जाएंगे तो क्या होगा, फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, मतलब कि प्रेगनेंसी हो जाएगी। हाँ, अब उस प्रेगनेंसी से बचने के लिए क्या करेंगे, वो इन टीकों का यूज करेंगे, ठीक है, टीकों का यूज करेंगे इन, ठीक है। कब यूज करेंगे, सेवेंटी टू आवर्स से पहले, ठीक है, सेवेंटी टू आवर्स से पहले यूज कर लेंगे। क्लियर यहां तक? चलो ओके, आगे बढ़े। हम्म ठीक है। अब इसके बाद आती है भाई शल्य क्रिया विधि है, जिसको हम सर्जिकल मेथड भी बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है, ओके, यहाँ पर क्या होता है शल्य क्रिया विधि, ठीक है, चलो यहाँ पहले देखते हैं कि ये जो शल्य क्रिया विधि होती है, यहाँ पर ये नर और मादा दोनों के लिए होती है। जो सर्जिकल मेथड्स होते हैं ये एक मेल और फीमेल दोनों के लिए होते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेल के लिए या फीमेल के लिए, दोनों में नहीं, दोनों के लिए होंगे, ठीक है, ठीक है। चलो नर और मादा में होंगे। अब जब नर में होती है ना ये, जब ये नर में होगी तो भाई शुक्रवाहक, शुक्रवाहक, ठीक है, कहाँ होगी नर में, शुक्रवाहक में होगी, ठीक है। कैसे होगी, शुक्र, शुक्रवाहक में होगी, ठीक है। और वहां क्या, क्या कहलाएगी ये, ये कहलाएगी शुक्रवाहक उच्छेदक, ठीक है, या जिसको हम क्या बोलते हैं, वेस्को, स्पेलिंग गलत हो गई, जिसको बोलेंगे हम वेसिक, वेसेक्टोमी, ठीक है, वेसेक्टोमी हो गई। यहां पर क्या होता है कि जो वेसेक्टोमी में क्या होता है कि भाई जो क्या होती है, शुक्रवाहक जो होती है, जो शुक्रवाहक होती है, इसको क्या करते हैं, काट देते हैं थोड़ा सा, ठीक है, या फिर क्या करते हैं उसको बांध देते हैं, ठीक है, काट देंगे या क्या करेंगे, बांध देंगे, ठीक है, जिससे क्या होगा, जो स्पर्म्स नीचे बन रहे हैं ना, किसमें, टेस्टिस में जो बन रहे हैं, क्या होगा कि भाई इस शुक्रवाहक के द्वारा वो क्या है, उसके पीनस तक नहीं पहुंचेंगे, ठीक है, वो वहीं पर रह जाएंगे नीचे, ठीक है, ठीक है। चलो अगर हम मादाओं की बात करते हैं तो मादाओं में क्या होता है, ये मादाओं में कहाँ हो गई भाई, आपकी अंडवाहिनी में हो गई, ठीक है, ओके। ये जब अंडवाहिनी में हो गई है तो ये क्या कहलाएगी, यहाँ शुक्रवाहक में हुई तो शुक्रवाहक उच्छेदक कहलाई, या अंडवाहिनी में हो रही है तो क्या कहलाएगी, अंडवाहिनी उच्छेदक, ठीक है। और इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे अपन, इसको बोलेंगे हम ट्यूबेक्टोमी, ठीक है, ठीक है, ट्यूबेक्टोमी बोलेंगे इसको, करेक्ट। यहां पर क्या होगा, यहां पर जो ट्यूबेक्टोमी होगी, यहां पर क्या होता है, देखो मैं अच्छे डायग्राम से समझा देती हूँ कि इस तरीके से है, ठीक है। तो यहां से सपोज करो स्पर्म्स अंदर जा रहे हैं, ठीक है, ये स्पर्म्स अंदर आ गए, ठीक है, स्पर्म्स अंदर आ गए, यहाँ पे क्या है, ये एग है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, ये एग है, एग है। अब ये स्पर्म्स इस एग से ना मिले, क्योंकि भाई यहाँ क्या है, ये ओवरी है ना, ठीक है, इस ओवरी से तो एग आएगा ना, तो और स्पर्म कहाँ से आएगा, ये गर्भाशय ग्रीवा की तरफ से आएगा, ठीक। अब ऐसा करना है कि भाई अगर ये यहाँ से इधर आया है अंडा और यहाँ से स्पर्म यहाँ तक है ना पहुंचे, तो क्या करेंगे हम, इसको यहाँ से ब्लॉक कर देंगे या फिर काट देंगे, ठीक है, ब्लॉक कर देंगे या फिर काट देंगे, तो ये स्पर्म जो होगा इससे मिलेगा ही नहीं, और जब नहीं मिलेगा तो क्या होगा, कोई फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, ठीक है। चलो अगर हम ऐसे ही मेल में बात करते हैं तो मेल में क्या हमने देखा था कि भाई स्कॉटम था ये, है ना, अब इसके अंदर क्या थी, टेस्टिस थी इस तरीके से, ठीक है, टेस्टिस थी। अब टेस्टिस थी, इनसे क्या था भाई, इस तरीके से ये क्या शुक्रवाहक, ठीक है, ये क्या है, शुक्रवाहक, शुक्र वाहक, ठीक है। अब यहां से क्या होगा, इन शुक्रवाहक के अंदर क्या होगा, स्पर्म्स होगा, यहां से जाएगा स्पर्म्स, क्योंकि स्पर्म्स तो यहाँ बन रहे हैं ना टेस्टिस में, है ना, टेस्टिस में बन रहे हैं, तो ये शुक्रवाहक जो है इनके थ्रू ही तो होके स्पर्म निकलता है ना बाहर। हम्म, तो अब यहाँ पर क्या होगा भाई, यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, ये शुक्रवाहक होता है, यहाँ पर या तो इसको ब्लॉक कर देंगे या फिर कट कर देंगे, ठीक है, या फिर इसको कट कर देंगे वहां से, ताकि जो स्पर्म है यहाँ से बाहर ही ना जा सके, ठीक है। ठीक है जी, ये यहाँ तक क्लियर हो गया है। हम्म, ओके। ये देखो ये क्या कर रहे हैं यहाँ पे, इसको इस तरीके से बांध दिया है, ठीक है, या बांध देंगे या काट देंगे, ठीक है, कि ताकि यहाँ से जो स्पर्म है वो यहाँ तक पहुंचे ही ना। और यहाँ पे क्या करते हैं, देखो ये टेस्टिस है, ठीक है, और ये वास डिफरेंस यानी कि शुक्रवाहक, इसको यहाँ से काट देंगे, ठीक है, या इसको बांध देंगे कि यहाँ से जो स्पर्म है ऊपर जा ही ना सके, ठीक है, क्योंकि स्पर्म यहाँ से होते यहाँ से होते होते कहाँ पहुंचेगा भाई, फाइनली पीनस के मुंह से निकल जाता है। हम्म, तो जब यहीं पे हम इसको काट देंगे या बांध देंगे तो स्पर्म बाहर जा ही नहीं सकता, जा ही नहीं सकता है, वो कहाँ रह जाएगा, यहाँ रह जाएगा। हम्म, ठीक है। और इसी तरीके से अगर यहाँ पर क्या है, अंडाशय है, यहाँ से निकला है, यहाँ अंडा है, यहाँ से क्या है, स्पर्म आए हैं, तो भाई अगर यहाँ बांध दिया है हमने तो क्या होगा, जब बांध दिया है तो यहाँ पे स्पर्म इससे मिल ही नहीं पाएंगे, है ना। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं। चलो अब उपयुक्त तली के गर्भनली के अस्थायी तरीके होते हैं, हम्म, किंतु शल्य क्रियाविधि द्वारा स्थायी रूप से गर्भधारण से बचा जा सकता है, जिसके दो तरीके हैं। कौन से हैं भाई, शुक्रवाहिका उच्छेदन, जिसे हमने वेस्को वेसेक्टोमी बोला, ठीक है, वेसेक्टोमी, और दूसरा अंडवाहिनी उच्छेदन, जिसको हमने क्या बोला, जिसको हमने ट्यूबेक्टोमी बोला, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, अगर हम जो है किसकी बात कर रहे हैं, हम वेसेक्टोमी की बात कर रहे हैं, यानी कि हमने शुक्रवाहिका उच्छेदन की बात करी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा भाई, इसके द्वारा, मतलब ये जो टेक्निक है ना, इसके द्वारा क्या हो रहा है, इसके द्वारा जो नर होता है, ठीक है, नर में शुक्र वाहिनी, ठीक है, शुक्र वाहिनी में क्या करते हैं, यहाँ पर छोटा सा जो भाग होता है, यहाँ पर छोटा भाग काटकर निकाल देते हैं या फिर बांध देते हैं। काटकर क्या करते हैं, निकाल देते हैं निकाल देते हैं, या फिर क्या होता है, बांध देते हैं, बांध देते हैं, जिससे क्या होगा, शुक्राणुओं की क्या होती है, है जिससे क्या होगा कि जो यहां लिख देते हैं चलो, जिससे शुक्राणु निक्षेपण की जो क्रिया है वो क्या होती है, रुक जाती है, रुक जाती है। ठीक है, तो इस वेसेक्टोमी में ये होता है। ठीक है, अब वही अगर हम बात इसकी करते हैं, अंडवाहिनी उच्छेदन यानी कि ट्यूबेक्टोमी की करते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है भाई, ये मादा के शरीर में होती है। ठीक है, कहाँ हो रही है ये, मादा में हो रही है। तो मादा में क्या करिए, उदर गुहा, उदर गुहा में क्या करते हैं, चीरा लगाकर, चीरा लगाकर क्या करते हैं, अंडवाहिनी को काटना। ठीक है, क्या करते हैं भाई, ये अंडवाहिनी, अंडवाहिनी को काटकर निकालना, अंडवाहिनी को काटकर निकालना, या क्या करना, या फिर वलित करके बांध देना। ठीक है, अब हमने क्या बोला भाई, जब उसे बांध दोगे तो वो एग और स्पर्म मिल ही नहीं पाएंगे, है ना। ठीक है, तो यहाँ क्या हो गया भाई, या तो काट देंगे, मतलब प्रोसेस दोनों में सेम है, बस वहां पे कहाँ हो रहा है, ये शुक्रवाहिका में हो रहा है और ये कहाँ हो रहा है, अंडवाहिनी में हो रहा है, अंतर इतना है बस। ठीक है, अब इससे क्या होगा, हम्म इससे क्या होगा भाई, इस प्रोसेस से क्या होता है, जो निषेचन की क्रिया होती है, जो निषेचन की क्रिया है वो क्या हो जाएगी, उस वो रुक जाती है, उसको रोक देते हैं ताकि गर्भधारण, गर्भ धारण से बचा जा सके, बचा जा सके। ओके, ठीक है, यहां तक किसी को कोई डाउट? मुझे लगता नहीं है कि होना चाहिए। मैंने पूरी कोशिश करी है कि चैप्टर बहुत इजी तरीके से आपको समझाया जाए, क्योंकि ये चैप्टर रियल होने के साथ साथ क्या है, इंटरेस्टिंग भी है। ये चैप्टर क्या है, हमारी लाइफ से रिलेटेड है ना, इसलिए रियल है। हम्म तो इसको यहाँ पर समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप हंसी मजाक में रहोगे, ठीक है, चैटिंग करते रहोगे तो बिल्कुल नहीं समझ पाओगे।
ठीक है, तो इसी वजह से इसको यहाँ पर समझो। नहीं आ रहा है समझ में एक बार फिर से देखो, ठीक है, नहीं आ रहा है समझ में कमेंट में छोड़ दो, ठीक है, कि हाँ ये क्वेरी है, मैं नेक्स्ट क्लास में उसको बता दूंगी। ओके, सबसे पहले हम बात करते हैं भाई संगभरता का चिकित्सीय समापन, जिसको हम क्या बोलते हैं, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, या फिर किसको बोला हमने, एम एम टी पी, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, एम टी पी, ठीक है। तो हमने क्या बात करी थी भाई, हमने पहले देखा था गर्भ निरोधक उपाय देखे थे हमने, है ना। शुरू करते हैं चलो गर्भ निरोधक उपाय से। हमने इसके बारे में क्या करी थी, बात करी थी, ठीक है। हमने यहाँ क्या बात करी थी इन गर्भ निरोधक उपायों के बारे में कि भाई किसी भी तरी किसी भी तरीके से एनी how क्या हो, प्रेगनेंसी ना रुके, ठीक है, कि वो औरत प्रेग्नेंट ना हो जाए इन उपायों का यूज करके। लेकिन इन केस अनफॉर्चुनेटली बाय कि मतलब ठीक है सारे उपाय वहां पे अपना लिए, गोलियां भी खा ली, इंजेक्शन लगवा लिए भैया, और क्या है ऑपरेशन भी करवा लिया है, ठीक है, और क्या हो गया कॉन्डोम भी यूज हो गया, लेकिन फिर भी अनफॉर्चुनेटली क्या हुआ कि भाई प्रेगनेंसी हो जाती है। क्या होता है यहाँ पे, फीमेल प्रेग्नेंट हो जाती है, फीमेल क्या हो गई, प्रेग्नेंट हो गई, ठीक है, चलो जी ठीक है, ये फीमेल यहाँ पे क्या हो गई है भाई, प्रेग्नेंट हो गई है। अब क्या हुआ, जब वो सारे उपाय ये सारे क्या हो गए, असफल हो गए, ये असफल हो गए तो फीमेल क्या हो गई, प्रेग्नेंट हो गई। लेकिन अब जब ये फीमेल प्रेग्नेंट हो गई है तो इसने क्या बोला, इसने बोला इसकी भाई बच्चा नहीं चाहिए, ठीक है, इसने कहा कि मुझे ये बच्चा नहीं चाहिए, तो मतलब अब क्या होगा यहाँ पर, जब इसने कह दिया कि मुझे ये बच्चा नहीं चाहिए, तो अब यहाँ पर बात आती है किसकी, संगभरता चिकित्सीय चिकित्सीय समापन की, ठीक है, इसकी बात आती है। तो यहां पर आता है इसका रोल, ठीक है, संगभरता चिकित्सीय समापन का रोल आता है जब फीमेल प्रेग्नेंट हो जाती है और उसको वो बच्चा नहीं चाहिए होता है, ठीक है। तो ये जो संगभरता चिकित्सीय समापन है, अगर हम इसको बोले तो भाई ये है क्या, ठीक है, ये है क्या, तो हम इसको कह सकते हैं भाई कि जो भ्रूण होता है ना, हम्म, कहाँ अंतरोपित होता है वो भ्रूण अंतरोपित जब होता है कहां पर होता है, जल्दी जल्दी बताइए कमेंट्स में, कहां पर होता है ये अंतरोपित, एंडोमेट्रियम में, ठीक है, ठीक है। अब भ्रूण जो है एंडोमेट्रियम में चला गया, जो एम्ब्रियो है, भ्रूण को क्या बोलते हैं, एम्ब्रियो, जब वो एंडोमेट्रियम में चला गया है, ठीक है, तो जब वो एंडोमेट्रियम में चला जाता है तो उसे क्या कहते हैं, संगभरता कहते हैं। इस कंडीशन को बोलते हैं संगभरता, यानी कि वो फीमेल क्या हो गई है, प्रेग्नेंट हो गई है।
ठीक है, वो फीमेल क्या हो गई है, प्रेग्नेंट हो गई है, ये बोला जाएगा, ठीक है। अब क्या होता है भाई, जब ये फीमेल यहाँ पर प्रेग्नेंट हो गई है, हम्म, ये प्रेग्नेंट हो गई है और इस फीमेल ने बोला कि मुझे ये जो बच्चा है, ठीक है, ये जो बच्चा है मुझे नहीं चाहिए, ये बच्चा मुझे नहीं चाहिए। वो किसी भी कारण से वहां पे प्रेग्नेंट हुई है, उसने कहा भाई मैंने ये सब करके देखा था लेकिन फिर भी प्रेग्नेंट हो गई हूँ, मुझे नहीं चाहिए ये बच्चा। तो वहां पर क्या होता है, वहां पर जो चिकित्सक होते हैं, मतलब जो डॉक्टर्स होते हैं, तो यहाँ पर जो डॉक्टर्स होते हैं उनकी हेल्प से, उनकी हेल्प से क्या होता है कि यहाँ पर उनकी हेल्प से इस प्रेगनेंसी का समापन किया जाता है। इसका क्या किया जाता है, समापन, ठीक है। प्रेगनेंसी का क्या हो गया, समापन हो गया, जिसको हमने क्या नाम दिया, गर्भपात बोला, जिसको हमने समापन को क्या बोला हमने, गर्भपात, ठीक है, गर्भपात, ठीक है, या जिसको हम एबॉर्शन भी बोलते हैं, ठीक है, गर्भपात मतलब एबॉर्शन भी बोला जाता है इसको, ठीक है। तो यहाँ पर जब वो बच्चा नहीं चाहिए था, डॉक्टर्स की मदद से उन्होंने अपनी डॉक्टर्स को समझाया कि भाई ये ये दिक्कतें, हमने सब कुछ यूज किया फिर भी बच्चा हो गया, हमें बच्चा नहीं चाहिए। तो डॉक्टर्स ने बोला कि भाई इसका सिर्फ एक ही इलाज है अब, कि भाई आप इसका समापन करवा लो। समापन कैसे करवाएंगे इसका, गर्भपात यानी कि एबॉर्शन से करवाया जाएगा, ठीक है, ओके, चलो ठीक है, हमने इसकी बात कर ली। तो हम यहाँ पे मतलब कह सकते हैं भाई कि जो भ्रूण को समाप्त जो यहाँ पर किया जाता है, इसको समाप्त किया जाता है किसके द्वारा, डॉक्टर्स के द्वारा, चिकित्सकों के द्वारा, ठीक है। उसको क्या बोलेंगे हम, एबॉर्शन बोलेंगे, ठीक है। इसको क्या बोला, एबॉर्शन, क्योंकि डॉक्टर्स की सहमति से हो रहा है ना ये, हम्म, उनकी मर्जी से हो रहा है, डॉक्टर्स ने समझा कि हाँ आपको क्या परेशानी हो रही है, ठीक है। चलो ठीक है, यहां तक ये क्लियर सबको? हाँ, आगे बढ़े, ओके चलो आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं भाई कि दुनिया में 45 से लेके 50 मिलियन तक ऐसे लोग हैं हर साल जो एमटीपी का यूज करते हैं। कितने? 45 से लेकर 50 मिलियन, 45 से लेकर 50 मिलियन, 45 टू 50 मिलियन ऐसे लोग हैं जो क्या करते हैं, एमटीपी का यूज करते हैं, एमटीपी का यूज करते हैं, ठीक है, ओके। लेकिन अब सवाल ये आता है कि हम इस एमटीपी का यूज क्यों करते हैं? अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं भाई इतनी देर से कि हाँ एमटीपी यूज हो रहा है, एमटीपी यूज हो रहा है, इसका यूज कर रहे हैं, तो मुझे ये बताइए कि इसका यूज क्यों कर रहे हैं हम?
अभी जल्दी से कमेंट में करके बताइए, एक दो रीजन तो आप बता सकते हो कि हाँ भाई जो हमारे डेली क्या होते हैं, डेली रूटीन के हिसाब से हम कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ क्या करते हैं, सुन लेते हैं कि हाँ आज ऐसा हो गया, आज वैसा हो गया। तो क्या रीजन हो सकता है कि इस एमटीपी का यूज किया जाता है, चाहे लीगली या इलीगली, क्या हो सकता है बताओ। चलो देखते हैं, पहले रीजन की बात करते हैं। कोई कपल है, ठीक है, कोई कपल है, उन्होंने क्या किया, इंटरकोर्स किया, ठीक, कपल ने क्या किया, इंटरकोर्स उनके बीच हुआ, ठीक है। अब जब इंटरकोर्स हुआ है तो यहाँ पर जो प्रिकॉशन है वो यूज नहीं करी गई, ठीक है, प्रिकॉशन यूज नहीं हुई, ठीक है, यूज नहीं। अब जब प्रिकॉशन यूज नहीं भाई नहीं हुई तो क्या हुआ कि अगर सपोज करो वो 10 से लेके 17वें दिन थे, ठीक है, जहां पर हमने क्या बात करी थी कि जो कपल होता है वो इंटरकोर्स अवॉइड करता है कि हो सकता है ये वो दिन है जब ओवुलेशन वाले दिन है जब प्रेगनेंसी ठहर जाए, हम्म, तो सपोज करो कि ये वो दिन थे 10 से 17वां दिन, 10 से 17वां दिन, 10 से 17वां दिन सपोज कर लो कि ये दिन थे वो, ठीक है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि ये वो दिन होते हैं जब हम क्या है कंसीव इजीली कर सकते हैं, है ना, क्योंकि ओवुलेशन डेज होते हैं। तो सपोज करो ये वो दिन थे और फीमेल प्रेग्नेंट हो गई। अब फीमेल बोली कि भाई मेरे को ये बच्चा नहीं चाहिए, हम्म, ये बच्चा नहीं चाहिए, तो क्या होगा कि वो ठीक है, वो क्या बोलेंगे, चलो ठीक है बच्चा नहीं चाहिए तो इसको क्या करते हैं हम इसका समापन करवा देते हैं। तो पहले हमारे पास कंडीशन ये आ गई है कि यहाँ पर हम एमटीपी का यूज कर सकते हैं, ठीक है, ओके। अब अगर दूसरा रीजन देखें हम तो एक और बात करते हैं कि चलो एक और कपल है, ठीक है, एक और कपल है, इसने इंटरकोर्स इनके बीच में हुआ। अब जब इंटरकोर्स इनके बीच में हुआ तो यहाँ पर इन्होंने प्रिकॉशन यूज करी हुई थी, यहाँ पर प्रिकॉशन यूज करी हुई थी, ठीक है, इन्होंने यहाँ पर प्रिकॉशन यूज करी है, लेकिन स्टिल यहाँ क्या हुआ, यहाँ प्रेगनेंसी हो जाती है, प्रेगनेंसी हो गई, ठीक है। अब वो जो कपल था वो ये क्या बोलेगा कि भाई हमने तो प्रिकॉशंस यूज करी थी, चाहे वो किसी भी टाइप की हो, लेकिन स्टिल वहां पे क्या हुआ, प्रेगनेंसी हो गई है, तो भाई हमको ये बच्चा नहीं चाहिए, ठीक है। तो तब क्या करेंगे, वहां पर इस एमटीपी का यूज कर सकते हैं कि ठीक है चलो डॉक्टर से मिलते हैं और क्या करते हैं इसको यहाँ पर इसका समापन करवा देते हैं, तब यहाँ पर एमटीपी का यूज किया जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, फिर उसके बाद क्या केस ले सकते हैं हम, हम्म, इसके बाद हम केस ले सकते हैं जो हम लोग आए दिन सुनते हैं, कौन से, रेप केसेस, ठीक है, रेप केसेस यानी कि बलात्कार, जो वैसे तो होने नहीं चाहिए, हम्म, क्योंकि हमने क्या बात करी कि जो ऐसा काम करते हैं वो क्या होते हैं भाई, जिनके दिमाग में सब चीजें आती हैं वो मेंटली स्टेबल नहीं होते हैं, ठीक है, मेंटली क्या होते हैं, हेल्दी नहीं होते हैं। और इन केस अगर आपके या हमारे किसी के दिमाग में ऐसी गलत चीजें आती हैं, जबकि हम जानते हैं कि हाँ ये चीजें गलत हैं, हम फिर भी वो काम करते हैं, ठीक है। तो जब भी हमारे दिमाग में ये चीजें आती हैं, हमें क्या करना है, डॉक्टर से जाके मिलना है कि मेरे दिमाग में ये सब चीजें क्यों हो रही हैं। अच्छा ट्रीटमेंट लो, इसमें कोई बुरी चीज नहीं है कि अगर हमारे दिमाग में कोई चीज आ रही है हम जाके डॉक्टर से मिल रहे हैं। नहीं भाई, डॉक्टर इसीलिए हैं कि अगर हमें कोई परेशानी है तो वो उसका सोल्यूशन दें, ठीक है। अगर आप किसी को नहीं बता सकते तो एटलीस्ट अपने डॉक्टर को जाके बताओ, डॉक्टर से मिलो, ठीक है। चलो ठीक है, कम से कम आप अपनी और दूसरों की जिंदगी तो बर्बाद नहीं करोगे, और सबसे बड़ी बात अपने घर वालों की भी नहीं करोगे, ठीक है। ओके, तो अगर हम रेप केसेस की बात करते हैं तो यहाँ पर अगर कोई फीमेल प्रेग्नेंट हो जाती है, यहाँ क्या हुई भाई, फीमेल क्या हो गई, प्रेग्नेंट हो गई, ठीक है। इसने बोला मुझे ये बच्चा नहीं चाहिए, क्योंकि जो रेप केसेस के बच्चे होते हैं वो मोस्टली क्या होते हैं, किसी को नहीं चाहिए होते हैं। हालांकि इसमें उन बच्चों की गलती नहीं होती है, लेकिन बेचारे वो बच्चे फिर भी क्या होता है, उनको मार दिया जाता है, है ना। पहली बात तो रेप केसेस होने नहीं चाहिए, ठीक है। दूसरी कि भाई वो लड़की या औरत प्रेग्नेंट भी नहीं होनी चाहिए ऐसे। और उसके बाद तीसरी ये भी चीज़ गलत थी कि भाई वो एबॉर्शन करवा लोगे, क्योंकि इन चीज़ों में बेचारे बच्चे को कोई दोष नहीं होता, ठीक है ना, लड़की का कोई दोष है, लड़की भी बेचारी क्या करे, क्यों, क्योंकि अगर उसके साथ ऐसा केस हो जाता है तो भाई हमारी सोसाइटी ऐसी है कि जीने नहीं देती। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से ये चैप्टर यहाँ आपको पढ़ाया जाता है, आपको अवेयर कराया जाता है कि भाई ये ये दिक्कतें हैं तो इनके सॉल्यूशन भी हैं, ठीक है। ओके, तो चलो ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ, इस औरत ने मना कर दिया कि मुझे नहीं चाहिए ये बच्चा, तो यहाँ पर ऐसी केस में क्या होता है, एमटीपी का यूज किया जाता है, ठीक है। फिर इसके बाद एक और चीज आती है, क्या, सेक्स डिटर्मिनेशन आया जाता है। इसके बाद क्या आता है, सेक्स डिटर्मिनेशन आता है। चौथा पॉइंट, सेक्स डिटर्मिनेशन। यहाँ पे क्या होता है, उल्बवेदन की वजह से जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है, ठीक है, कहाँ, प्लेसेंटा में, बच्चे के आसपास, ठीक है, उसकी वजह से क्या होता है, पता जा, पता लगाया जाता है कि जो बच्चा है वो लड़का है या लड़की है, ठीक है। तो भाई इस चीज के चक्कर में भी क्या है कि यहाँ पर सेक्स डिटर्मिनेशन का ये जो अपना एम टी एमटीपी है, हाँ एमटीपी है, ठीक है, इसका यूज किया जाता है कि भाई अगर लड़का है तो वेल एंड गुड, आने दो, और लड़की है तो भाई उसकी भ्रूण हत्या कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या पॉइंट आता है हमारे पास, कन्या भ्रूण हत्या आता है यहाँ पर, ठीक है, कन्या भ्रूण हत्या।
ठीक है, यहाँ पर लड़की ये केस में आ जाता है और लड़का होता है तो भाई आने दो। अब आप लोग मुझे कमेंट में ये बताओ कि ये जो कन्या भ्रूण हत्या होती है, हमने अपनी लास्ट क्लास में भी पढ़ी थी, तो क्या ये सही है? इसको रोका नहीं जाना चाहिए? इसके ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन या स्ट्रिक्ट रूल्स नहीं बनने चाहिए? लोगों को अवेयर होना चाहिए इन चीजों के बारे में। फटाफट कमेंट्स में अपनी अपनी राय जरूर बताना आप लोग, ठीक है। तब तक हम आगे बढ़ते हैं। हम्म, चलो ठीक है। इसके बाद सवाल आता है भाई, ये जो एमटीपी एक्ट है ये एक्चुअली में है क्या? ठीक है, अगर हम इस एक्ट की बात करते हैं तो भाई 1971 में क्या हुआ था? 1971 में एक लॉ आया था, संघ भर्ता चिकित्सीय समापन, ठीक है। इसको क्या किया था? इसको कानूनी स्वीकृति मिली थी, ठीक है, इसको सबने एक्सेप्ट कर लिया था, कानूनी स्वीकृति मिली थी, ठीक है। चलो जी ठीक है, अब स्वीकृति मिल गई। अब इसके क्लैरिफिकेशन के हिसाब से, मतलब इसके स्पष्टीकरण के हिसाब से यहाँ पे क्या क्या ऐसी चीजें थी जिसकी वजह से इसको स्वीकृति दी गई थी कि अच्छा अगर ये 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 चीजें हैं, क्लैरिफाई कर रहा है कपल कि हाँ ये बातें हैं, ये दिक्कतें हैं, ठीक है, डॉक्टर उस चीज पे क्या कर रहा है, अप्रूव कर रहा है कि हाँ ये जो कपल बोल रहा है ये सही है, डॉक्टर को लगता है कि हाँ ये चीजें सही है, जेन्युइन है, तो हम यहाँ पर एमटीपी का यूज कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की हेल्प से, ठीक है, डॉक्टर से बिना पूछे नहीं, ठीक है। तो देखते हैं चलो कि अच्छा यहाँ पर क्या क्या चीजें इन्वॉल्व थी जो यहाँ पर आई थी। तो सबसे पहला था भाई कि अगर हम गर्भावस्था की बात करते हैं, ठीक है, तो एक प्रेग्नेंट फीमेल, एक प्रेग्नेंट फीमेल अगर ये कहती है कि ये जो बच्चा है, ठीक है, ये जो बच्चा है वो क्या है, वो बलात्कार की वजह से है, वो आरोप लगाती है कि बच्चा किसकी वजह से आया है, रेप की वजह से आया है, ठीक है, रेप की वजह से आया है और मुझे ये बच्चा नहीं चाहिए, तो वो एक रीजन था कि डॉक्टर्स इसको लीगल कर देते थे कि ठीक है ये रेप का बच्चा है, नहीं चाहिए, चलो हम इसको अबॉर्ट कर देते हैं, ठीक है। तो पहला केस यहाँ पर ये आया इस कानून के अंदर, ठीक है। दूसरा क्या आया, दूसरा आया कोई विवाहित महिला और उसका पति, ठीक है। अगर कोई विवाहित महिला है, विवाहित महिला या उसका पति, ये बोलते हैं कि भाई हमने जो है, ठीक है, हमारे बीच इंटरकोर्स हुआ कि चलो ठीक है, अगर वहां प्रिकॉशंस यूज हुई या नहीं हुई, लेकिन वहां पर फिर भी वो महिला क्या होती है, प्रेग्नेंट हो जाती है, ठीक है, वो प्रेग्नेंट हो गई है, लेकिन उन्होंने कहा हमें ये बच्चा नहीं चाहिए, ठीक है। उनसे रीजन पूछा गया क्यों नहीं चाहिए, तो उन्होंने कहा भाई हम अपनी फैमिली को आगे नहीं बढ़ाना चाहते हैं, हमारे पास दो या तीन बच्चे हैं, हमारे लिए काफी है। तो इससे गवर्नमेंट तो खुश हो जाएगी ना कि भाई जनसंख्या बचा रहे हैं ये लोग, है ना। तो उन्होंने क्या कहा, मुझे अपने परिवार को सीमित रखना है, अपने बच्चों को सीमित रखना है, मुझे आगे नहीं बढ़ाना है। तो यहाँ पर इसको एग्री करा गया कि ठीक है, अगर आप अपने परिवार को आगे नहीं लेके जाना चाहते हो, इतने में खुश हो तो ठीक है, आप एमटीपी का यूज कर सकते हो। हम्म, तो यहाँ पर क्या बोला गया कि भाई बच्चों को सीमित, बच्चों को सीमित करने का उद्देश्य, करने का उद्देश्य। चलो जी ठीक है, ये आ गया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ भाई, अब ठीक है, कोई औरत क्या है, प्रेग्नेंट है, हम्म, कोई औरत क्या है, प्रेग्नेंट है। अब उसने क्या किया, जब वो जाके डॉक्टर से मिली, डॉक्टर ने बोला कि अगर आपको ये प्रेगनेंसी रहेगी तो हो सकता है आपकी जान को खतरा हो, या हो सकता है कि आपको और रोग बन जाए। तो वो एक ऐसी मेडिकल कंडीशन आ जाती है जहां पर गवर्नमेंट ने माना कि हाँ अगर औरत को खतरा है इससे तो आप वहां पे एमटीपी का यूज कर सकते हो, ठीक है। यानी कि क्या हुआ वहां पर कि गर्भावस्था जारी रखने, जारी रखने से स्वास्थ्य, ठीक है, स्वास्थ्य को हानि, ठीक है, स्वास्थ्य को हानि होना, ठीक है। तो तीसरा रीजन ये यहाँ पर इसमें डाला गया, ठीक है। इसके बाद क्या आया भाई कि महिला की आयु 18 वर्ष नहीं थी। जो वो फीमेल है, प्रेग्नेंट विमेन है या और लड़की है, ठीक है, उसकी आयु क्या है, 18 से कम, ठीक है, यानी कि वो नाबालिग है। प्रेगनेंसी भी तभी एक्सेप्टेड है जब वो क्या है, 18 साल से ऊपर की है। अगर 18 साल से नीचे है इसका मतलब वो नाबालिग है, ठीक है, तो वहां पर ये चीजें गलत हो जाती हैं प्रेगनेंसी, ठीक है, वहां कानूनन केस किए जाते हैं। इन चीजों को माइंड में रखना, इसलिए इन चीजों को यहाँ पर समझो, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं और आपको इस एज में इसीलिए सिखाई जाती हैं कि ताकि आप लोग आगे चल के कोई भी ऐसा मिसबिहेव ना करो, कोई भी ऐसी ऐसी चीजें कंडक्ट ना हो कि आपको आपके फ्यूचर में परेशानी हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, हमारा चौथा पॉइंट ही आ गया। अब पांचवें पॉइंट में क्या बात करी थी भाई कि गर्भवती महिला जो है, हम्म, अगर हम उस प्रेग्नेंट विमेन की बात कर रहे हैं, जो प्रेग्नेंट विमेन है, ठीक है, प्रेग्नेंट क्या है, फीमेल है, ठीक है, उसकी मर्जी नहीं है, उसकी मर्जी नहीं है, किस लिए नहीं है? उसको बच्चा नहीं चाहिए, उसको बच्चा नहीं चाहिए, तब भी यहाँ पर वो एमटीपी का यूज कर सकती है, ठीक है। तो ये कुछ रीजन थे जो इस एक्ट में आए थे 1971 में, ठीक है। तो ये चीज क्या थी, ये लोगों के अच्छे के लिए चीज आई थी, हम्म, कि सरकार ने सोचा कि हो सकता है इससे लोगों का भला हो जाए, लेकिन होता है कि कोई चीज आती है तो उसके साथ साथ बुरी चीजें अपने आप चली आती हैं। तो बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पर क्या हुआ कि लोगों ने इसका दुरुपयोग करना शुरू कर दिया, इस एक्ट का दुरुपयोग करना शुरू कर दिया कि ठीक है बच्चा नहीं चाहिए एबॉर्शन करवा लो, ये हो गया एबॉर्शन करवा लो, लड़की है एबॉर्शन करवा लो, वो है एबॉर्शन करवा लो। तो इसको मजाक बना के रख दिया, ठीक है। औरत का शरीर है, कोई मशीन थोड़ी कि आप जब मर्जी जाए बच्चे पैदा करवा लो। हाँ, इन चीजों को समझना बहुत जरूरी है, बहुत ही ज्यादा सीरियस टॉपिक्स हैं ये, ठीक है। क्यों बार बार बच्चा पैदा करने से, बार बार एबॉर्शन करवाने से क्या होता है, आपका शरीर खराब होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, फिर बात करते हैं हम भाई कि ठीक है, जब 1971 में ये एक्ट आया, 1971 में ये एक्ट आया था, ठीक है। अरे मैं इंग्लिश में लिखने लग गई, आया ए वाई ए, तो लोगों ने इसका क्या किया, मिसयूज किया, ठीक है, मिसयूज किया इसका। फिर क्या हुआ, इसको देखते हुए कि भाई कि लोग इसका मिसयूज कर रहे हैं, तो क्या हुआ, एक और एक्ट आता है, ठीक है, एक और एक्ट आया। कब आया वो एक्ट? हम्म, जल्दी जल्दी कमेंट्स में बताओ कि वो एक्ट कब आया, बताओ जल्दी जल्दी। वो एक्ट आया 2017 में, एक नया एक्ट आया, ठीक है। वहां पर क्या था, इस एक्ट में, इस एक्ट में कहा गया था भाई जो संघ भरता है, ठीक है, संघ भरता का चिकित्सीय समापन, संघ भरता का चिकित्सीय समापन अधिनियम, अधिनियम ये वहां पर आया, ठीक है, ये वहां पर आता है। अब यहां पर क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ कुछ स्पेशल कंडीशंस अप्लाई होती हैं, ठीक है, विशेष स्थितियां होती हैं, स्पेशल कंडीशंस अप्लाई होती हैं, ठीक है, तभी यहाँ पर अब होगा आगे, उन्होंने ये बोल दिया, ठीक है। तभी यहाँ पर क्या होगा, ये जो स्पेशल कंडीशन है इसके बाद ही क्या होगा, समापन होगा, ठीक है, इसके बाद ही क्या होगा, समापन होगा, ठीक है। तो वो कौन कौन सी स्पेशल कंडीशंस थी जिसकी वजह से यहाँ पर समापन की बात हुई है, ठीक है। जो हमने पीछे कंडीशंस पढ़ी, ठीक है, ये लॉ था जो 1971 में आया, लेकिन लोगों ने इसका मिसयूज किया। अब यहाँ पर हम पढ़ते हैं कि जो 2017 में लॉ आया, ठीक है, कि लोग इसका मिसयूज ना कर सकें, तो चलो अब वो पॉइंट्स देख लेते हैं कि भाई कौन कौन से पॉइंट्स थे। सबसे पहला कि भाई जो महिला है उसकी जान को खतरा ना हो, ठीक है। सबसे पहला क्या था कि जो फीमेल है उसकी जान को खतरा ना हो, ठीक है, ठीक है। पहला पॉइंट ये हुआ कि अगर उसको जान को खतरा है तो यहाँ पर एमटीपी होगी, ठीक है। 2017 के हिसाब से ये रूल था। दूसरे रूल की बात करते हैं कि जो शिशु है, हाँ, जो क्या है, शिशु है, इसमें कोई क्या है, जेनेटिक बीमारी ना हो, जेनेटिक डिजीज ना हो कि जो माँ के पेट से ही उसको वो डिजीज मिल रही है, ठीक है। क्या, अनुवंशिक, अनुवंशिक विकास उसका कमजोर ना हो, ठीक है। जिसमें कि क्या होता है, जिसमें जो पीड़ित होता है, मतलब जो बच्चा हो गया, ठीक है, उसमें क्या हो, उसमें रोग ना हो, कौन से, मानसिक है ना, मानसिक हो गए, शारीरिक हो गया, शारीरिक, ठीक है। तो ऐसे कुछ रोग हैं जो क्या हो कि भाई पहले ही पता चल जाते हैं कि हाँ बच्चे में ये दिक्कतें हैं, ठीक है। अब सपोज करो जो अपंग होते हैं, ठीक है, जनरली क्या होता है, सोसाइटी उनकी मजाक बनाती है। जो मेंटली डिस्टर्ब होते हैं कुछ लोग उनकी मजाक बनाते हैं, हम्म, जो फिजिकली फिट नहीं होते लोग उनकी मजाक बनाते हैं। तो आप सोचो जो बच्चा सोच समझ नहीं सकता है ठीक से, मतलब कोई काम नहीं कर सकता है, उसके शरीर में हाथ पैर नहीं है, हम्म, तो लोग क्या करते हैं, उसकी मजाक बनाते हैं। तो आजकल पेरेंट्स क्या करते हैं कि मतलब अगर पता होता है कि हाँ इस बच्चे में ये परेशानी है, इसके हाथ पैर नहीं बने हैं, इसका ब्रेन डेवलप नहीं हुआ है, इसकी आंखें नहीं है, ये इसका कोई भी दिक्कत ऐसी है जो चीज़ ठीक नहीं हो सकती है शरीर से बाहर आने के बाद। देखो अगर हाथ पैर टूट जाए ना बाहर आने के बाद तो हो सकता है फ्रैक्चर है अगर, तो भाई ठीक हो जाएगा। हो सकता है कि नकली लगवा दो, ठीक है। अगर आंखें खराब हो गई हैं तो आंखें लग जाती हैं दूसरे की, हम आई डोनेट चलता है ना, है ना प्रोग्राम है। और चलो सुनने को नहीं आ रहा है तो चलो आजकल वो ईयरबड्स आते हैं, ठीक है, जिनकी मदद से लोग सुन पाते हैं। हम्म, बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जो प्रेगनेंसी के मतलब डिलीवरी के बाद बच्चे ठीक हो सकते हैं, लेकिन कुछ चीजें ऐसी जो डिलीवरी के टाइम पे मतलब बच्चे में हुई हैं और वो पता है कि ठीक नहीं होंगी, तो वहां पे क्या होता है कि जो माता पिता होते हैं वो सोचते हैं कि भाई ऐसे बच्चे के साथ आगे परेशानी ना हो, ये बच्चा दुख ना देखे, उससे पहले ही क्या है उसको हटा दो, उसको वहां पे समापन करवा दो, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखा जाता है, ठीक है, ओके। अब अगला क्या आता है यहाँ पर, अगर हम अगले की बात करते हैं तो भाई रेप केसेस आते हैं। रेप केसेस तो हर जगह फेमस हैं, ठीक है, रेप केसेस हर जगह फेमस हैं। अब मैंने हर बार की तरह बोला कि पहली बात तो ये होने नहीं चाहिए, ठीक है। ऐसी मानसिकता वाले लोगों को क्या करना चाहिए, डॉक्टर से जाके मिलना चाहिए कि मेरे दिमाग में ये चीज़ें आ रही हैं, क्यों आ रही हैं, मुझे मदद चाहिए। लेकिन फिर भी अगर अनफॉर्चुनेटली किसी का रेप होता है तो वहाँ वो औरत अगर प्रेग्नेंट होती है, ठीक है, वहाँ वो औरत क्या हो रही है या वो लड़की प्रेग्नेंट हुई, तो उसने बोला मुझे ये बच्चा नहीं चाहिए, बच्चा उसको क्या है, नहीं चाहिए, तो ये भी एक्सेप्टेड है कि हाँ ठीक है, रेप केसेस वाले बच्चे को हम अबॉर्ट कर सकते हैं, ठीक, यहाँ तक क्लियर, ओके। तो यहाँ पर ये सब चीजें थी, लेकिन यहाँ पर स्टार मार्क करके एक और चीज बता रही हूँ जो आपको ध्यान में रखनी है। यहाँ पे स्टार मार्क कर रही हूँ और लिख रही हूँ, ठीक है, कि भ्रूण जो होता है, ठीक है, कि जो भ्रूण है वो सिर्फ और सिर्फ, वो सिर्फ और सिर्फ बारह सप्ताह, बारह सप्ताह यानी कि तीन महीने, थ्री मंथ्स तक ही समाप्त हो सकता है। जो वो भ्रूण है, ठीक है, वो अगर तीन महीने का है या तीन महीने से तो कम का होना चाहिए। अगर तीन महीने क्रॉस कर जाएगा तो वहां पे अबॉर्शन पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि फिर वो अपराध है, क्योंकि वो जो भ्रूण है वो तो बच्चा बन चुका है ना, है ना, बड़ा हो चुका है, और किसी की जान लेना ये अच्छी चीज नहीं है, ये गलत चीज है, वो भी कोई जीवित चीज। हम्म, जब सड़क पे हम देखते हैं किसी कुत्ते के ऊपर से गाड़ी चली जाती है या किसी दूसरे पशु के ऊपर से, तो उसको देख के ही हमारा दिल क्या होता है, एकदम परेशान हो जाता है ना कि हाय बेचारे को कैसे चोट लग गई। तो सोचो वो तो छोटा सा बच्चा है, उसको कितनी तकलीफ होती होगी, वो भी रोता होगा ना अंदर जब उसके साथ दिक्कतें होती होंगी तो। हम्म, तो ये चीजें क्या है, समझने वाली चीजें हैं। इन चीजों को फील करके देखो एक बार कि अगर ऐसा होता है तो कितना बुरा होता है। और जो वो जो लेडी होती है, जो औरत है ना, उसके दिल पे क्या गुजरती है, ठीक है। तो यहाँ पर बारह सप्ताह यानी कि तीन महीने से पहले पहले क्या होता है, समापन होता है, उसके बाद नहीं होता, क्योंकि तीन महीने तक बच्चा नहीं बनता है। तीन महीने के बाद से वो डेवलपमेंट लेना शुरू करता है। तीन महीने तक क्या बात करी थी हमने, क्या होता है, हार्ट बीट आती है, ठीक है, और छोटी छोटी सी आंखें बनने लग जाती हैं। हम्म, ठीक है, तो ये ये सब ये था। ओके, चलो ये सब हमने देख लिया है। हाँ, अब जो कुछ भी हमने अभी तक क्या वर्बली देखा है, पीछे हमने वहां लिखा है, ये सब यहाँ टेक्स्ट में है। चलो एक बार फटाफट से देख लेते हैं कि ये क्या है। तो ये कह रहा है भाई गर्भावस्था पूर्ण होने से पहले जानबूझकर या मर्जी से गर्भ समापन को क्या कहते हैं, प्रेरित गर्भपात या चिकित्सीय समापन कहते हैं, जिसको हमने क्या बोला, medical treat medical termination of pregnancy या एमटीपी, ठीक है। पूरी दुनिया में हर साल लगभग 45 से 50 मिलियन यानी कि 4.5 से लेके 5 करोड़ चिकित्सीय संगभरता समापन कराए जाते हैं। ये भी हमने अभी बात कर ली थी, ठीक है ना, जो कि संसार भर की कुल संगभरताओं का कितना है, एक बाई पांच, सोचो आप। तथापि एमटीपी में भावनात्मक, नैतिक, धार्मिक एवं सामाजिक पहलुओं से जुड़े होने के कारण बहुत से देशों में यह बहस जारी है कि चिकित्सीय संगभरता समापन को स्वीकृति या कानून बनाया जाए या नहीं। क्योंकि हम लोग क्या सोचते हैं, हम लोग धार्मिक लोग हैं, ठीक है, भावनात्मक है, मतलब हम लोग रिचुअल्स भी मानते हैं, हम लोग इमोशंस भी दिखाते हैं अपनी, ठीक है, चीज़ें फॉलो भी करते हैं, ठीक है, और सोशल भी हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ें आती हैं कि भाई ये चीज़ें गलत हैं कि नहीं करवाना चाहिए, जो बच्चा आ रहा है उसे आने दो, हमको अबॉर्ट नहीं करवाना है। तो इसके अगेंस्ट में भी चीज़ें चल रही हैं कि भाई इसको कानूनन आगे बढ़ाया जाए या नहीं बढ़ाया जाए, ठीक। भारत सरकार ने इसके दुरुपयोग को रोकने के लिए नाइनटीन सेवेंटी, नाइनटीन सेवेंटी वन में चिकित्सीय संगभरता समापन को कानूनी स्वीकृति प्रदान कर दी थी। मैंने बताया था ना 1971 में आया था ये लॉ, है ना, ये एक्ट आया था। इस प्रकार के प्रतिबंध अंधाधुंध और गैर कानूनी मादा भ्रूण हत्या तथा भेदभाव को रोकने के लिए बनाए जाते, बनाए गए, ठीक है, जो अभी भी भारत में बहुत ज्यादा हो रहा है, भारत में बहुत ज्यादा होता है ये, ठीक है, क्योंकि इसके लिए अवेयरनेस नहीं होती है, अवेयरनेस नहीं होती क्योंकि आप लोग ध्यान नहीं देते हो। अगर आप लोग अभी चैटिंग में लगे हुए हो ना तो आप लोगों को क्या पता चलेगा मैंने क्या पढ़ाया है। हम्म, कल को आप क्या बताओगे अपने पेशेंट्स को, या फिर कल को आपकी अपनी लाइफ में चीजें हो रही हैं तो क्या करोगे? आपके सामने घर में किसी के हो रहा है ये सब चीजें, आपके आस पड़ोस में हो रहा है, परिवार में कहीं हो रहा है, आप क्या सीख दोगे उनको? कल को आपको बच्चे होंगे आपके, उनको आप क्या सीख दोगे अगर आपको इन चीजों की नॉलेज ही नहीं होगी तो। तो इसीलिए इस चैप्टर को पढ़ने से ज्यादा इस चैप्टर को समझने की जरूरत है, ठीक है।
2017 में चिकित्सीय समापन अधिनियम आया, ये भी हमने बात कर ली अभी, क्योंकि यहाँ पर क्या है, मिसयूज होने लग गया था, है ना, ठीक है। निश्चित तौर पर इसका उत्तर अनचाही संगभरताओं से मुक्ति पाना है। हम जानते हैं कि अनवांटेड प्रेगनेंसी नहीं चाहिए, इसीलिए हमने ये बनाया था, ठीक। फिर चाहे वो लापरवाही से किए गए यौन संबंधों का परिणाम हो, यानी कि केयरलेसली आपने प्रिकॉशंस यूज नहीं किए इंटरकोर्स के दौरान, या मैथुन के समय गर्भ निरोधक उपायों का असफल रहने, या फिर अनफॉर्चुनेटली भाई हमने यूज भी किए पर फिर भी वो फेल हो गई, हम्म, रेप जैसी घटनाओं के कारण हो, ठीक है। इसके साथ ही चिकित्सीय संगभरता समापन की अनिवार्यता कुछ विशेष मामलों में भी होती है, जहां संगभरता संगभरता बने रहने की स्थिति अथवा भ्रूण अथवा दोनों के लिए हानिकारक हो या फिर घातक हो, मतलब माता के लिए भी और बच्चों के लिए भी, तो वहां भी एक्सेप्टेड है। हम्म संगभरता की पहली तिमाही यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर, फर्स्ट ट्राइमेस्टर की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है, यानी कि शुरू के तीन महीने, ठीक, अर्थात संगभरता के बारह सप्ताह तक की अवधि में कराया जाने वाला चिकित्सीय संगभरता समापन काफी सुरक्षित माना जाता है, क्योंकि इस टाइम क्या होता है, सिर्फ जो भ्रूण होता है वो बिल्कुल जरा सा होता है, ठीक है, उसको बहुत इजीली निकाला जा सकता है, लेकिन अगर वो बच्चा बन जाएगा, उसके हाथ पैर आ जाएंगे, तो सोचो उसे कैसे निकालोगे। हम्म इसके बाद द्वितीय तिमाही यानी कि सेकेंड ट्राइमेस्टर, सेकेंड ट्राइमेस्टर की बात हो रही है यहाँ पे। यहाँ पर क्या होता है, गर्भपात बहुत ही संकटपूर्ण एवं घातक होता है। जब बच्चा तीन महीने से ऊपर का हो गया है, उसके हाथ पैर बनने लग गए हैं, दिमाग बनने लग गया है, मूवमेंट करने लग गया है, तो सोचो आप किसी की जान कैसे ले लोगे भाई, हाँ कैसे ले लोगे? तो वहां पर ये बच्चे के लिए भी दिक्कत की बात है और जो वो औरत है उसके लिए भी दिक्कत की बात है, ठीक है। तो ये चीजें यहाँ समझनी है हमको। इसके बारे में एक सबसे अधिक परेशान करने वाली बात यह है कि अधिकतर एमटीपी जो होती हैं वो गैर कानूनी रूप से होती हैं, ठीक है, अकुशल नीम हकीमों से कराए जाते हैं, जो कि ना केवल असुरक्षित है, ठीक है, बल्कि जानलेवा भी साबित हो सकती हैं। तो इन केस अगर किसी की लाइफ में ऐसा टाइम आता है कि उसके साथ ये परेशानी हो रही है, ठीक है, इलीगली हो रही है या लीगली भी हो रही है, ठीक है, तो वहां पे क्या करना है आपको, ऐसे नीम हकीमों के पास नहीं जाना है, डॉक्टर के पास जाना है, डॉक्टर से जाके कंसर्न करना है, क्योंकि जितने अच्छे तरीके से एक हॉस्पिटल में आपका ट्रीटमेंट होगा ना, कोई हकीम वैद्य नहीं करेगा, समझ रहे हो? तो इसीलिए कभी भी ऐसी इनकेस लाइफ में चीज अगर हो तो ऐसी हरकतें बिल्कुल नहीं करनी। पहली बात तो ये हरकतें करनी नहीं है कि गैर कानूनन तरीके से ये चीजें करवानी पड़े, ठीक है, बिल्कुल नहीं करना है ऐसा कुछ भी, ठीक है। आप ऐसा समझो और दूसरों को भी समझाओ कि हमें इन चीजों से दूर रहना है।
चलो, दूसरी खतरनाक प्रवृत्ति शिशु के लिंग निर्धारण के लिए उल्बवेधन का दुरुपयोग, ठीक है। यानी कि मैंने क्या बताया, सेक्स डिटर्मिनेशन की बात हो रही है यहाँ पर। किसकी बात हो रही है? सेक्स डिटर्मिनेशन, जहां पर हम ये पता लगाते हैं कि भाई बच्चा लड़का है या लड़की है, है ना, कि वो मेल है या फीमेल है, ठीक है। ऐसा देखा गया है कि पता चलने पर कि भ्रूण मादा है, यानी कि क्या है वो फीमेल है, एमटीपी कराया जाता है जो पूरी तरीके से गैर कानूनी है, ठीक है। तो हमें इन चीजों को रोकना है, यहाँ पे चीजों को समझना है, इस चीज को बहुत अच्छे से समझ लीजिए आप लोग, क्योंकि आप कौन है, हमारे देश का आने वाला भविष्य हो भाई। तो थोड़ा सा इन चीजों के बारे में जागरूक हो जाओ, अवेयरनेस दिखाओ कि हाँ जो चीज गलत है गलत है, no means no, just simple, ठीक है। इस प्रकार के व्यवहार से बचना चाहिए क्योंकि ये युवा माँ और भ्रूण दोनों के लिए क्या है, खतरनाक है, ठीक है। ओके, असुरक्षित मैथुन से बचाव के लिए परामर्श सेवाओं को देने तथा गैर कानूनी रूप से कराए जाने वाले गर्भपातों में जान की जोखिम के बारे में बताए जाने के साथ साथ अधिक से अधिक सुविधाएं उपलब्ध कराई जानी चाहिए ताकि उपयुक्त हानिकारक प्रवृत्तियों को रोका जा सके, ठीक है। आज का टॉपिक हमारा यौन संचरित संक्रमण, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस, और क्या बोला जाता है इसको, एसटीआई, ठीक है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस। हम्म, अब यहां पर हम किसकी बात कर रहे हैं, रोग की बात कर रहे हैं, ठीक है, ये रोग है। यहां पर हमने रोग के बारे में बात करी। रोग मतलब क्या होता है, बीमारी। हम्म, बीमारियां कैसी, बहुत अलग अलग तरीके की बीमारियां होती हैं, ठीक है। बीमारियां जैसे कि चलो किसी को टाइफाइड हो गया, किसी को जॉन्डिस हो गया, हम्म, या फिर किसी के लीवर में इन्फेक्शन हो गया, किसी को हार्ट डिजीज हो गई, ठीक है, किसी को ब्रेन की प्रॉब्लम हो गई, किसी को कुछ, किसी को कुछ। तो बीमारियां कैसी होती है, बहुत अलग अलग तरीके की होती हैं। लेकिन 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 यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं वो कौन सी बात कर रहे हैं, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं जो यौन संचरित संक्रमण होता है, यानी कि जो इन्फेक्शन सेक्सुअल इंटरकोर्स की वजह से हो रहा है, यहाँ पर हम उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर हम किसकी बात कर रहे हैं भाई, यौन संचरित रोग की बात कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है, यौन संचरित रोग की बात कर रहे हैं। चलो ठीक है, अब ये जो यौन संचरित रोग होते हैं, हमने क्या बात करी, इसको एसटीडी बोलते हैं, हम्म, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज बोलते हैं इसको, ठीक है। और और क्या बोलते, और क्या करते हैं भाई, या फिर इन्फेक्शन बोल देते हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज या इन्फेक्शन, ठीक है। डिजीज भी बोलेंगे और इन्फेक्शन भी बोल सकते हैं। चलो ठीक है, पहला तो ये आ गया, यहां लिख देते हैं हम, चलो इन्फेक्शन पूरा लिख देते हैं, इन्फेक्शन, ठीक है, ओके। सेकंड, सेकंड क्या हुआ? सेकंड भाई हम इसको आर टी आई भी बोलते हैं, आर टी आई यानी कि रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शन, ठीक है, ये हो गया। एक और भी बोलते हैं इसको वी आई, वेनेरियल इन्फेक्शन, ठीक है। अब चलो एसटीडी को तो हमें पता है, यौन संचरित संक्रमण बोलते हैं इसको, हमें मालूम है। अब ये जो आरटीआई है, हम्म, ये जो आरटीआई है इसको कहाँ लिखूं, यहाँ लिख देती हूँ, चलो। इसको और क्या बोलते हैं, जनन मार्ग रोग, ठीक है। ये जो आरटीआई है इसको जनन मार्ग रोग भी बोलते हैं, हम्म। और ये जो वीआई है इसको क्या बोलते हैं, वीआई को, इसको अपन बोलेंगे रतिज रोग, ठीक है। इतना क्लियर सबको? हाँ, ये सभी एक ही चीज है, इनमें से कुछ भी पूछ सकते हैं आपसे कि भाई यौन संचरित, संचरित जो रोग हैं, ऐसे ये भी बोल सकते हैं, ये भी बोल सकते हैं और ये भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं रखना है, बस इनकी जो फुल फॉर्म है वो आपको याद रखनी है, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। <clears throat> बात करते हैं कि भाई ये जो सारे के सारे क्या है, रोग हैं। अगर ये जो सारे के सारे जो रोग हैं, ठीक है, ये क्या है, संक्रमित, संक्रमित जो लोग होते हैं, संक्रमित जो व्यक्ति होते हैं, उनसे किन्हें होते हैं, स्वस्थ जो, जो व्यक्ति क्या होते हैं, स्वस्थ होते हैं, स्वस्थ व्यक्तियों को, ठीक है। संक्रमित व्यक्ति से कहा होंगे ये, स्वस्थ को, स्वस्थ व्यक्ति को, ठीक है, व्यक्तियों को, ठीक है। कब होंगे भाई, ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड है, तो इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ इंटरकोर्स की वजह से होंगे, है ना। तो कब होंगे, जब आप वहां पर क्या प्रिकॉशन यूज नहीं करोगे, प्रिकॉशंस यूज नहीं करोगे, करोगे, ठीक है। चलो यहां तक क्लियर सबको? हाँ, कि भाई ठीक है, ये सब क्या है, जितने के जितने रोग हैं क्या है ये, ये होते हैं जो संक्रमित व्यक्ति होते हैं, जो इन्फेक्टेड पर्सन्स होते हैं, उनसे किसको होते हैं, जो नॉर्मल पर्सन्स होते हैं, ठीक है, जिनको कोई बीमारी नहीं होती है। लेकिन कब होंगे, जब वो प्रिकॉशन यूज नहीं करेंगे इंटरकोर्स के दौरान, ठीक है। यहाँ तक सबको क्लियर? चलो ठीक है, आगे बात करते हैं। आगे बात करते हैं भाई हम कि कुछ, कुछ ऐसे, आ, हाँ, अब कुछ ऐसे सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होते हैं जो ब्लड से होते हैं, ठीक है, जो किससे हो गए, ब्लड से हो गए। अब कुछ ऐसे होते हैं जो किससे होते हैं, जो किससे होते हैं, सेक्सुअली, ठीक है, जो इंटरकोर्स होता है, ठीक है, सेक्सुअली इंटरकोर्स, ठीक है, चलो ओके। अब क्या होता है, अगर हम आरटीआई के बारे में बात करते हैं, ठीक है, रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शन, तो यहां पर क्या होता है भाई, यहाँ रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शन का मतलब क्या है कि भाई जो इन्फेक्शन हो रहा है वो कहाँ हो रहा है, जनन तंत्र में हो रहा है, जनन अंगों में हो रहा है, ठीक है, जो रिप्रोडक्टिव ट्रैक है, ठीक है, वहां पर हो रहा है ये इन्फेक्शन। तो इसका मतलब अगर ये वहां हो रहा है तो इसके प्रभाव, मतलब इसका जो असर होगा, सोचो कितना गंदा होगा, कितने परेशानीदायक होगा, ठीक है। तो इसी वजह से यहां पर हम क्या पढ़ेंगे कि भाई ये जो रोग होते हैं, हम्म, ये जो रोग हैं इसको कैसे रोक सकते हैं, क्या प्रिकॉशंस हैं, और अगर हो गए हैं तो कैसे उसको बदलाव, मतलब कैसे ठीक किया जाए और कैसे प्रिकॉशंस रखी जाए एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सब हम पढ़ने वाले हैं। हम्म, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले क्या बात करेंगे हम कि हम यहाँ पर देख रहे हैं भाई कि ये ब्लड से भी हो रहा है, है ना, ब्लड क्या हो गया, रक्त से हो रहा है मतलब, ठीक। और यहाँ पे इन्फेक्टेड पर्सन से, इन्फेक्टेड पर्सन से कहाँ हो रहा है, नॉर्मल पर्सन को हो रहा है, नॉर्मल पर्सन को हो रहा है, ठीक है। तो यहां पर हम क्या बात करेंगे भाई, हो तो रहा है लेकिन ये रोग फैलता कैसे है, ठीक है, ऐसे क्या रीजन है कि इन्फेक्टेड से नॉर्मल पर्सन को हो रहा है, फैल कैसे रहा है ये, कुछ तो रीजन होगा कि ठीक है, अगर हमने कोरोना की बात करी थी, सपोज करो कि ठीक है, हम कहते हैं कोरोना फैल रहा है, है ना, हमने ये बात करी थी कि जो इन्फेक्टेड पर्सन है उससे नॉर्मल पर्सन को कोरोना हो जा रहा है, लेकिन उसके पीछे भी हमने क्या बोला था, ठीक है, हो तो रहा है लेकिन कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है। तो इसी तरीके से यहाँ भी इन्फेक्शन तो हो रहा है लेकिन क्यों हो रहा है, ठीक है। चलो आगे उस पर बात करते हैं हम कि भाई ये रोग फैलता कैसे है, ठीक है। तो ये रोग कैसे फैलता है, चलो वो देख लो कि सपोज करो ये एक लड़का है, ठीक है, ये एक लड़का है, ठीक है, ये क्या है, इन्फेक्टेड है, ठीक है, ये क्या है, इन्फेक्टेड है, ठीक है। चलो अब ये जो इन्फेक्टेड है ये किसके कांटेक्ट में आया, एक जो नॉर्मल फीमेल थी, ठीक है, चलो नॉर्मल फीमेल बना लेते हैं अब, ठीक है, ये नॉर्मल फीमेल है, ठीक है, ये इसके कांटेक्ट में आ गया। अब हमने क्या बोला, ये यौन संचरित रोग है, यानी कि जब सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है उस दौरान ये फैलते हैं। तो जब ये इसके कांटेक्ट में आएगा तो क्या होगा भाई, ये भी इन्फेक्टेड हो जाएगी, ठीक है, ये भी इन्फेक्टेड हो जाएगी, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे भाई कि एक इन्फेक्टेड पर्सन के साथ कांटेक्ट में आने से नॉर्मल पर्सन भी क्या हो जाता है, इन्फेक्टेड हो जाता है, ठीक है। कब इन्फेक्टेड होता है वो, जब वहां पर प्रिकॉशन यूज नहीं होती है, प्रिकॉशन यूज नहीं होती है, ठीक है। तो ये है इसका बेसिक रीजन। हम्म, चलो ठीक है। अब क्या बात करनी है भाई हमको कि ठीक है भाई रोग कैसे फैलता है, ये हमने बात कर ली है कि भाई एक इन्फेक्टेड पर्सन है, ठीक है, एक इन्फेक्टेड पर्सन है, वो एक नॉर्मल पर्सन के क्या कांटेक्ट में आ गया है। जब कांटेक्ट में आया है तो ये जो नॉर्मल पर्सन था, ठीक है, ये भी क्या हो गया, इन्फेक्टेड हो गया है। अब इन्फेक्टेड इसलिए हुआ है क्योंकि भाई ये इन्फेक्टेड था, ठीक है, और इसने क्या प्रिकॉशन यूज नहीं करी, प्रिकॉशन यानी कि इसने कॉन्डम्स यूज नहीं करे, ठीक है, तो इसी वजह से क्या हुआ भाई, इसको भी इन्फेक्शन हो गया, ठीक है। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कि भाई कारण क्या है, कि मतलब ऐसा क्या हुआ, ऐसा क्या रीजन था, क्या वजह थी कि इसने इसको भी इन्फेक्टेड कर दिया। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। हम बात करते हैं संक्रमण के कारण की, कि ऐसा क्या कारण था कि वो भी क्या हुआ, संक्रमित हो गया, हो गई। ये वाइस वर्सा भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि मेल से फीमेल में ही हुआ हो, भाई फीमेल से भी मेल में हो जाता है, ठीक है। तो ये वाइस वर्सा है। यहाँ मैंने एक सिर्फ डायग्राम बना के दिखा दिया कि चलो लड़के से लड़की में हुआ, लेकिन लड़की से लड़के में भी होता है, ठीक है ना। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, चलो संक्रमण का कारण की बात करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम कारण देखते हैं तो सेक्सुअल इंटरकोर्स है, ठीक है, तो जिसको हम क्या बोलते हैं, मैथुन क्रिया, मैथुन क्रिया। अब मैथुन क्रिया के लिए क्या चाहिए होता है हमें, यहाँ पर हमको एक मेल और फीमेल दोनों चाहिए होते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या चाहिए हमें, नर और मादा। तो लो जी, ये नर आ गया, ये मादा आ गई, ठीक है। अब क्या हुआ, अब यहाँ पर जो इनके जनन अंग हैं, ठीक है, इनमें क्या है, ग्रंथियां भी मौजूद होती हैं, है ना, मेल में भी होती है और फीमेल में भी होती है, ठीक है। इनमें क्या है, ग्रंथियां मौजूद होती हैं, ग्रंथियां होती हैं, हम्म, ठीक है। तो ये जो ग्रंथियां होती हैं इनमें क्या होता है, तरल पदार्थ होता है, ठीक है। इनमें क्या हुआ, तरल पदार्थ होता है, ठीक है। अब अगर हम किसकी बात कर रहे हैं भाई, हम नर और मादा ग्रंथियों की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये नर और मादा ग्रंथि की अगर हम बात कर रहे हैं तो नर में क्या होती है, नर में कौन सी ग्रंथि हो गई भाई, बॉल्वो यूरेथ्रिल, ठीक है, ये ग्रंथि हो गई। ये क्या करती है, लुब्रिकेंट रिलीज करती है, लुब्रिकेंट रिलीज करती है, है ना, रिलीज करती है या कह सकते हैं डिस्चार्ज करती है, ठीक है। बल्बो यूरेथ्रल क्या करती है, लुब्रिकेंट यूज रिलीज करती है, ठीक है। अब जल्दी से बताओ मादा में कौन सी ग्रंथि होती है, जल्दी से बता दो मादा में कौन सी ग्रंथि होती है, बताओ। तो मादा में कौन सी होती है भाई, बार्थोलिन, ठीक है। ये क्या करती है, ये क्या होती है भाई, ये पारदर्शी, पारदर्शी द्रव्य सीक्रेट करती है, ठीक है। ये पारदर्शी द्रव्य सीक्रेट करती है और ये लुब्रिकेंट रिलीज करता है, ठीक है, जो बिल्कुल एकदम क्रिस्टल क्लियर होता है, ठीक है, क्लियर फॉर्म में होता है, ठीक है। ये दोनों ही क्या है, तरल है, ठीक है। ये दोनों ही क्या हो गए, तरल हो गए। हमने बात करी ना भाई कि भाई तरल पदार्थ होते हैं, तो ये दोनों क्या है, तरल, ठीक है। अब तरल क्या होते हैं, अगर हम मैं यहां लिख दूं कि तरल जो होते हैं, कहाँ लिखे, उधर पहुंच गया, ठीक है, चलो यहां से इसको लेके आ जाते हैं कि ये जो तरल है, ठीक है, ये जो तरल है ये क्या होगा, जब आपस में मिलेंगे, आपस में मिलेंगे, ठीक है, तो जो संक्रमित तरल होगा उसके साथ जब नॉर्मल तरल मिलेगा तो क्या होगा, वो भी संक्रमित हो जाएगा, है ना। तो जो संक्रमित, तो जो तरल के साथ संक्रमण होगा, तरल के साथ संक्रमण होगा, संक्रमण होगा तो वो क्या होगा, उसके पार्टनर में भी चला जाएगा, पार्टनर में भी चला जाएगा, ठीक है, ऐसा ही होगा। हाँ, इन्फेक्टेड पर्सन से नॉर्मल पर्सन में जाएगा तो पार्टनर चाहे मेल हो या फीमेल हो, अगर मेल होगा तो फीमेल में चला जाएगा और फीमेल हो तो मेल में आ जाएगा। हम्म, ठीक है ना। तो भाई ये तरल यहाँ था, ये दूर था, मैंने यहाँ एरो करके यहाँ लिख दिया है, ठीक है। ये मत कहना कि ये कहाँ से आ गया अचानक से, ऐसे ऐसे करके एरो कहाँ गया है, यहाँ पे जगह नहीं थी इसलिए मैं इसको यहाँ लेके चली गई, ठीक है। हम्म, किसी को डाउट तो नहीं है? और डाउट हो तो क्या करना है, डाउट हो तो Doubtnut करना है ना, क्योंकि यही मिलेंगे हम आपको। हाँ चलो आगे बढ़े। चलो पहला क्या देखा हमने भाई, मैथुन क्रिया से होता है, ठीक। चलो आ रुको, पेज लगाना पड़ेगा बीच में। आ, चलो लगा लिया पेज। तो दूसरे क्या होगा हमारा, रक्त द्वारा हो गया, ठीक है। पहला मैथुन से हुआ, दूसरा क्या हुआ, रक्त द्वारा, यानी कि ब्लड, ठीक है। अगर हम ब्लड की बात करें तो क्या होता है कि भाई जब कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है, ठीक है, जब कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है तो सबसे पहले डॉक्टर्स उसको कहते हैं भाई अपने ब्लड की जांच कराओ कि आपको कोई बीमारी तो नहीं है, हम्म, कि कोई बीमारी होगी ऐसी तो वो क्या होगी, बच्चे में इफेक्ट करेगी, है ना। तो इसीलिए ताकि वो माँ से क्या हो, बच्चे में ना जाए, तो इसलिए वहां पे उसका ब्लड टेस्ट होता है, ठीक। फिर अगर सपोज करो किसी अनफॉर्चुनेटली किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, ठीक है, तो क्या होता है, उसको ब्लड की नीड होती है। हम्म, अब जब ब्लड की नीड होती है तो क्या होता है कि हम लोग क्या कहते हैं भाई ब्लड डोनेट कर दो। अब जब ब्लड डोनेशन वाली बात आती है तो सबसे पहले उसका ब्लड चेक किया जाता है कि इसके ब्लड में कोई ऐसी बीमारियां तो नहीं है जिसको हम दे रहे हैं, जिसको हम जिंदगी जिसकी बचाना चाहते हैं भाई उसकी जिंदगी ले ले, है ना। तो वहां पे ब्लड चेक हो जाता है, ठीक है। फिर क्या होता है, और कौन कौन से हो सकते हैं भाई, बताओ जल्दी से, एक आधा केस बता दो कि और कौन कौन से हो सकते हैं यहाँ पर, हम्म, कि रक्त द्वारा कैसे होते हैं। दो तो केस मैंने ही बता दिए। हम्म, और क्या बोल सकते हैं हम, हेपेटाइटिस बी, हम्म, और क्या, हर्पिस, ठीक है, ये सब ब्लड से ही तो होते हैं। हाँ चलो ठीक है। फिर तीसरा क्या हो गया, मेडिकल टूल्स हो गए भाई, जो मेडिकल टूल्स होते हैं, ठीक है, यानी कि जो औजार हो गए, ठीक है, इनसे हो गए। अब ये जो औजार होते हैं, ऐसा थोड़ी होता है कि चलो आप भी एक का ऑपरेशन किया, हम्म, एक का ऑपरेशन किया तो क्या किया, एक का ऑपरेशन हुआ तो कि चलो यार अभी एसी का तो किया है, लो पोंछ लो कपड़े से और लो दूसरे का ऑपरेशन कर दो, ऐसा थोड़ी होता है, नहीं होता ना। क्या करते हैं उसको स्टरलाइज करते हैं अच्छे से, है ना। अच्छा, कभी अगर आप लोग पार्लर गए हो या अच्छे सैलून गए हो तो वहां भी देखा होगा जो कॉम्ब होता है, जो सीजर होती है, एक एक चीज को वहां पे भी स्टरलाइज किया जाता है। नोटिस किया है कभी? या किसी अच्छे अगर आप होटल्स वगैरह में जाते हो तो वहाँ प्लेटों को भी स्टरलाइज किया जाता है, स्पून्स को किया जाता है, हुँ? ताकि इनमें अगर कोई इन्फेक्शन हो, ठीक से ना धुली हो तो क्या हो, कोई भी कीड़ा मकोड़ा, मतलब जो इन्फेक्शन वाले हैं ये बैक्टीरिया वायरस ये सब चीज़ें उस पर ना लगी हो, हुँ? तो इसलिए स्टरलाइजेशन इसीलिए किया जाता है, ठीक है। उसको क्या करते हैं यहाँ पर हम, जो ये मेडिकल टूल्स होते हैं इनको क्या करते हैं, स्टरलाइज करते हैं, स्टरलाइज करते हैं, ठीक है। यहाँ तक सबको क्लियर? कोई डाउट तो नहीं है किसी को? तो जल्दी से बता दो, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ, क्या बात करते हैं अब तो यहाँ तक मेरे ख्याल से किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सबको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। और नहीं आया तो क्या करना है, Doubtnut करना है, क्योंकि हम आपको यही मिलेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं भाई अब इनके प्रकार के बारे में, ठीक है। चलो किसके प्रकार के बारे में, यौन संचरित रोग के बारे में, ठीक है। यौन संचरित रोग, यौन संचरित संचारित रोग, ठीक है। इसके क्या बात करेंगे हम, प्रकार, ठीक है, ये कितने प्रकार का होता है। तो सबसे पहले अगर हम यौन संचरित रोग, संचारित रोगों की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास आता है जीवाणु। हम जीवाणु की बात करेंगे। सबसे पहला हमारे पास आया जी जीवाणु, ठीक है, जीवाणु जिसको क्या बोलते हैं, बैक्टीरिया बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या है अपना, अपना से मतलब ये हमारा नहीं है, बैक्टीरिया हमारा नहीं है, हमें बैक्टीरिया से कोई दोस्ती नहीं रखनी है, ठीक है, लेकिन हमारा टॉपिक जरूर है। हम्म, तो हम तो यहाँ पर हम बात करेंगे जीवाणु जनित संचारित रोग, जीवाणु जनित संचारित रोग, ठीक है, ठीक है, चलो इसके बारे में हम बात करते हैं। तो अगर हम जीवाणु जनित संचरित रोगों के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर एक चीज है, क्या है? जी के एस। जी के एस से आप कोई सी भी फॉर्म बना सकते हो। क्या फॉर्म बना सकते हैं हम जी के एस से? हम्म, गर्ल्स का स्टाइल, ठीक है। तो हम इसको कैसे याद रखेंगे? बैक्टीरिया में, बैक्टीरिया में हम क्या याद रखेंगे? गर्ल्स का स्टाइल याद रखेंगे हम, ठीक है। तो जी फॉर क्या हो गया हमारे पास? जी फॉर हमारे पास हो गया गोनोरिया। अगला कलर ले लेते हैं यार, गोनोरिया, ठीक है। G O N O R R H O E A E, gonorrhoea, gonorrhoea, ठीक है, गोनोरिया हो गया। अब के फॉर क्या लेंगे हम? के से क्या है भाई? हाँ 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 हाँ, कौन सा कलर उठाए यहाँ पर? वैसे तो सी से है, लेकिन हम क्या उठा रहे हैं? के उठा रहे हैं, ठीक है। तो सी से क्या आ गया हमारे पास? क्लेमाइडिया, ठीक है, क्लेमाइडिया, जिसको हम क्या बोलते हैं? क्ले क्लेमेडिया, ठीक है, क्योंकि सी, हम्म, वैसे हम इसको सी एस के भी कर सकते थे ना, C S K Chennai super king है ना। अगर हम इसको सी कर देते, नहीं नहीं, फिर वो तो किंग नहीं हो पाता, फिर जी है यहाँ पर, है ना। चलो कोई नहीं, ठीक है। अब क्या आएगा हमारे पास अगला? अगला है हमारे पास सिफिलिस, सिफिलिस, हाँ, हम्म, सिफिलिस, ठीक है, सिफिलिस, सिफिलिस, ठीक है, सिफिलिस। ये क्या होते हैं? ये भाई जो व्यक्ति संक्रमित होता है उससे नॉर्मल लोगों में जाते हैं, नॉर्मल व्यक्तियों में जाते हैं, मतलब व्यक्ति के जो तरल पदार्थ होते हैं, ठीक है, जो तरल होते हैं, जैसे कि, अ, किसी व्यक्ति में तरल है या रक्त है, उसके थ्रू ये क्या करते हैं, दूसरे व्यक्ति में जाते हैं। तो इसीलिए क्या होते हैं, जीवाणु जनित संचारित रोग होते हैं, क्योंकि जीवाणु क्या है, तरल से जा रहे हैं ना दूसरे के शरीर में, हम्म, तो इसीलिए यहाँ तरल कौन सा हो सकता है, तरल हो सकता है या फिर रक्त हो सकता है किसी इन्फेक्टेड पर्सन के अंदर, ठीक है। चलो ठीक है, इसकी बात कर लेते हैं, ये हमारा हो गया। अब यहाँ पर अगर हम देखें गोनोरिया में, तो भाई जो गोनोरिया का रोग का कारक है, ठीक है, यहाँ पर रोग के कारक लिख देते हैं, चलो हम रोग के कारक, ठीक है, किसके? सबसे पहले अगर हम गोनोरिया को देखते हैं कि इसका क्या है रोग का कारक, तो भाई यहाँ पर क्या आता है, यहाँ पर एक नाम आता है निसेरिया गोनोरिया, ठीक है, निसेरिया गोनोरिया, ओके। अब अगर हम इस क्लेमेडिया की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या आता है क्लेमेडिया में? क्लेमेडिया में आएगा क्लेमेडिया ट्रोकोमेटिस, क्लेमेडिया ट्रोकोमेटिस, ठीक है। ये इसका रोग का कारक हो गया कि भाई अगर ये रोग होगा तो इसका कारक ये है, इसका एजेंट ये है, ठीक है, इस डिजीज का, इस डिजीज का एजेंट ये है, ठीक है। अब अगर लास्ट सिफिलिस की बात करते हैं तो सिफिलिस में क्या है? सिफिलिस में है ट्रेपोनेमा पैलेडियम, पैलेडियम, ओके। तो ये हमारे क्या हो गए, जीवाणुओं के बारे में हो गया। इस चार्ट को याद रख लो, यकीन मानो कि आपको ये पूरा याद हो जाएगा। क्या? यौन संचारित रोग के प्रकार, इस चार्ट को याद रख लो आप सिर्फ, ठीक है, कि ये तीन है जी के एस, ठीक है, गर्ल्स की क्या स्टाइल, गर्ल्स का स्टाइल, गर्ल्स का स्टाइल, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो पहला हमारे पास जीवाणु आया था, ठीक है। चलो दूसरा देख लेते हैं, दूसरा क्या है। हम अगर दूसरे की बात करें तो दूसरा हमारे पास क्या आता है, विषाणु संचारित रोग आते हैं, ठीक है, विषाणु संचारित रोग, ठीक है, संचारित रोग, ठीक है। अगर हम यहाँ की बात करते हैं तो यहाँ पे आता है हमारे पास triple H, H H H. आ triple H से याद आया, एक बहुत पहले डब्ल्यू डब्ल्यू ई में आ, आता था ना ट्रिपल एच, क्या नाम था उसका, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, हार्ट हैकर था, क्या था, ट्रिपल एच, बड़ा हैंडसम था, था वो, काफी टॉल था, इतने लंबे लंबे बाल थे, गोरा सा एकदम है। नाम याद आए तो बताना मुझे भी। ट्रिपल एच में तो ट्रिपल एच को आप कैसे याद रख सकते हो, चाहे तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई से याद रख लो कि भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ई में ट्रिपल एच था, और चाहे आप इसको याद रख सकते हो हरा आ, क्या याद रख सकते हो एच से? ट्रिपल एच याद कर सकते हो? फिर फिर देख लो यार, अपने आप को ही बना लेना आप, है ना। फिर बोलोगे मैम ने क्या बना दी उल्टी फुल्टी इसकी शॉर्टकट। तो ट्रिपल एच से याद रख लो जो वो डब्ल्यू डब्ल्यू ई में था। तो ट्रिपल एच में पहला क्या आएगा हमारा? अगर हम ट्रिपल एच की बात करते हैं पहला आता है एच आई वी। एच आई वी भले चाहे एक वायरस है, लेकिन उससे क्या फैलता है, मतलब एड्स, है ना। तो एड्स के बदले हमने यहाँ पे एच आई वी रख लिया है। तो पहला आ गया एच आई वी, ठीक है, ये क्या करता है? एड्स। दूसरा क्या आ गया हमारा? हर्पिस, ठीक है, हर्पिस। तीसरा क्या आ गया हमारा? हेपेटाइटिस बी, ठीक है। तो एचआईवी तो एचआईवी रहेगा, हर्पिस तो हर्पिस रहेगा, लेकिन जो हेपेटाइटिस बी है इसको हम क्या बोलते हैं? यकृत, य, आ, क्या बोलते हैं इसको? यकृत शोथ बी। क्या बोलेंगे इसको? यक, यकृत शोथ बी, ठीक है। अब यहाँ पर अगर इनकी बात करते हैं कि भाई इनके एजेंट कौन है, अगर हम इनके एजेंट्स की बात करते हैं, एजेंट यानी कि क्या बोला मैंने, इनकी रोग कारक, रोग के कारक, ठीक है। तो रोग के कारक अगर हम एचआईवी की बात कर रहे हैं तो एचआईवी क्या है भाई? हम्म, तो एचआईवी हो गया भाई ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, ठीक है, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। ये क्या काम करता है? ये हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है उस पर वर्क करता है, मतलब उसको वीक कर देता है बहुत ज्यादा। अब जब वीक कर देता है तो क्या हुआ, इंसान को सौ तरीके की बीमारी लग जाएंगी। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, कहाँ गया, कौन सा कलर उठाए यार? चलो ओके, अब हम किसकी बात करते हैं? हम हर्पिस की बात करते हैं, ठीक है। अगर हम हर्पिस की बात करते हैं तो ये क्या होता है भाई? Herpes simplex two, herpes simplex two, ठीक है। क्या हुआ? हर्पिस सिम्प्लेक्स टू ये होता है। इसको हम क्या बोलते हैं? एच एस वी टू, ओके, ठीक है, तो इसका क्या है रोग का कारक? हर्पस सिम्प्लेक्स टू यानी कि एच एस वी टू। चलो अब हेपेटाइटिस की अगर हम बात करते हैं तो हेपेटाइटिस का क्या है? हेपेटाइटिस का है भाई अपना, ये क्या करता है? लीवर इन्फेक्शन होता है, लीवर इन्फेक्शन, ठीक है। और इसका जो रोगजनक है वो कौन सा है? हेपेटाइटिस बी वायरस यानी कि H B V, hepatitis B virus, जो मैंने वहां एच बी वी लिख दिया है, करेक्ट बिल्कुल। हम्म, किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए यहाँ पर। अब चलो आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा, पहला क्या था? जीवाणु, दूसरा क्या है? विषाणु, और तीसरे, चलो तीसरे की बात अगर करते हैं तो तीसरे में सिर्फ एक ही आता है, क्या आता है? ट्राइकोमोनस, ठीक है, ट्राइकोमोनस, ठीक है। और इसका रोगजनक क्या है? इसका रोगजनक है ट्राइकोमोनस वेजाइनालिस, ट्राइकोमोनस वेजाइनालिस, ये है, ठीक है, सबको क्लियर? तो तीन रोग, तीन प्रकार के हैं ये, जीवाणु, विषाणु और ये क्या होता है? ये प्रोटोजोआ होता है। मैं यहाँ लिखना भूल गई हूँ। तीसरा हमारा आएगा प्रोटोजोआ है ये, ये क्या है? प्रोटोजोआ, ठीक है, प्रोटोजोआ, ये प्रोटोजोआ पहला जीवाणु होता है, दूसरा विषाणु होता है, तीसरा प्रोटोजोआ आता है। तो प्रोटोजोआ के अंदर हमारा ट्राइकोमोनास आता है, ठीक है। और इसका रोगजनक कौन है ट्राइकोमोनास का? ट्राइकोमोनास वेजाइनालिसिस, ठीक है, ओके। चलो अब ये सब तो हो गया, ठीक है। इसका कारण क्या है कि ये रोग हो जाते हैं? अगर हम इनके कारणों को देखते हैं तो क्या कारण है जिसकी वजह से ये हो जाते हैं? चलो आओ देखते हैं फटाफट से क्या है कारण। चलो हम बात करते हैं कारणों के बारे में कि इसके भाई कारण क्या हैं। तो सबसे पहला कारण हम क्या बोलेंगे भाई? मैथुन क्रिया यानी कि सेक्सुअल इंटरकोर्स, ठीक है। सबसे पहला कारण क्या हो गया इसका? मैथुन क्रिया, ठीक है, यानी कि सेक्सुअल इंटरकोर्स, जहां पर क्या होता है, संक्रमित व्यक्ति जो होता है उससे एक स्वस्थ व्यक्ति को ये संक्रमण हो जाता है, ठीक है। किससे हुआ? संक्रमित से। किससे हुआ? स्वस्थ को, स्वस्थ व्यक्ति को, ठीक है, चलो ओके। अब अगर दूसरों की बात करते हैं, दूसरा बात करते हैं, दूसरा क्या ले सकते हैं भाई कि जो यूज्ड नीडल्स होती हैं, हम्म, यानी कि इस्तेमाल की हुई, इस्तेमाल करी हुई, करी हुई सुई, ठीक है, इस्तेमाल करी हुई सुई, ठीक है। तो इससे कैसे हो जाता है कि सपोज करो आप कि आप कहीं हॉस्पिटल गए हो तो आप क्या देखते हो कि आपसे पहले किसी के इंजेक्शन लगाया जा रहा है, इंजेक्शन लगाया, अब डॉक्टर क्या करता है, वो जो इंजेक्शन होता है उसकी जो निडल होती है उसको तोड़ देता है, यूज करने के बाद। ऐसा तो नहीं होता कि वही निडल सेम आपको लगा दी जाए, नहीं होता है ना ऐसा। क्यों नहीं होता है? ताकि अगर इन केस पहले वाले को कोई इन्फेक्शन है तो वो आपको ना हो, इस वजह से। आ गया समझ में? हाँ, ये है इसका रीजन, ओके, कि भाई इस्तेमाल की हुई सुइयों से भी क्या होता है, इन्फेक्शन हो जाता है। जैसे अच्छा, बहुत पहले क्या होता था कि मतलब कुछ टाइम पहले तक की बात है, होता अभी भी ऐसा है, लेकिन जो मतलब ठीक है चलो अच्छा मैं ऐसी बता देती हूँ कि लोग क्या करते हैं कि ड्रग्स लेते हैं तो वो सेम निडल यूज कर लेते हैं कि एक ने लगाया, दूसरे ने लगाया, तीसरे ने लगाया, तो अगर इन केस किसी एक को कोई बीमारी हुई होगी तो वो सब में फैल जाएगी, ठीक है। वैसे तो ड्रग्स लेने अच्छी चीज़ नहीं है, बहुत गंदी चीज़ होती है, लेकिन वहां पे क्या होता है, सब लोग साथ में बैठे ग्रुप में जिस तरीके से वो यूज होते हैं, तो उससे क्या हुआ, अगर सबसे पहले वाले को कोई इन्फेक्शन है तो वो सब में फैलेगा, दूसरे में है तो उनके साथ उसके बाद वालों में फैलेगा, तीसरे में है तो उसके बाद वाले में फैलेगा। समझ में आया? तो सुइयों का केस यहाँ पर ऐसा होता है। चलो नेक्स्ट की अगर बात करते हैं अगर हम, तो संक्रमित माता से उसके बच्चे को, कि भाई जो संक्रमित माता है उससे उसके बच्चे को, ठीक है, कि भाई वो बच्चा पेट में था, पेट में था, उसकी माँ को संक्रमण हुआ किसी चीज से, तो ब्लड के थ्रू और जो तरल था उसके अंदर उसके थ्रू क्या हुआ, बच्चे को हो गया। हम्म, ठीक है। चौथे की अगर बात करें तो रक्त के द्वारा, ठीक है, संक्रमित रक्त के द्वारा, संक्रमित रक्त के द्वारा, कि भाई किसी का एक्सीडेंट हुआ, ठीक है, हमने बोला उसको रक्त चाहिए था, ब्लड चाहिए था, तो जिससे खून लिया वो तो खुद ही किसी ऐसी बीमारी से क्या था, परेशान था बेचारा, जिसने वो तुमको भी दे दी बीमारी, ठीक है। चलो ओके, ये तो कारण हो गए हमारे। अब क्या बात करते हैं, चलो लक्षण देख लेते हैं। तो लक्षण नर में और मादा दोनों में होते हैं, ठीक है। यहाँ मादा लिख देते हैं, यहाँ नर लिख देते हैं। चलो दोनों के लक्षणों की बात कर लेते हैं। तो अगर नर की बात करते हैं, नर के लक्षण देखते हैं, तो सबसे पहले क्या होगा, जनन मार्ग में, जो जनन मार्ग होता है हम उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। जनन मार्ग में क्या होगा, जनन मार्ग में क्या होगा भाई, सबसे पहले खुजली होगी, जो सबसे बेसिक चीज होती है इन्फेक्शन की, भाई खुजली होगी। दूसरा क्या हो जाएगा, जलन होने लग जाएगी, मतलब इरिटेशन होगी, ठीक है। फिर क्या होगा भाई, मस्से भी हो सकते हैं, मस्से कि मस्से हो गए, ठीक है। दाग भी आ सकते हैं, ठीक है। काले काले पैचेस पड़ सकते हैं, मतलब चत्ते चक्के जो होते हैं, चकते, ठीक है, काले काले चकते भी हो सकते हैं, ठीक है। चलो जी, ऐसा हो गया है। हाँ, और क्या होता है, अगर अब मादा की बात करते हैं तो, अगर हम मादा की बात करते हैं तो मादा में क्या आएगा, मादा में यहाँ क्या होगा भाई, जो आतर्व चक्र होता है, ठीक है, वो क्या होता है, उसमें असमानता आ जाती है, असमानता, ठीक है। पहला ये हो गया। दूसरा क्या होगा भाई, गर्भ धारण नहीं कर पाती है, गर्भ धारण ना कर पाना, ठीक है, ये सब चीजें आ जाती हैं। ओके, ठीक है, यहां तक क्लियर सबको। तो ये सारी चीजें क्या थी भाई, ये लक्षण थे नर और मादा में। हम्म, चलो अब देख लेते हैं कि NCERT का जो टेक्स्ट है वो हमसे क्या बोलना चाहता है आगे चल के। ओके, यौन संचारित संक्रमण, ठीक है। अब ये जो कुछ हमने अभी थ्योरी में मतलब वर्बली पढ़ा है, अब थ्योरी में देख लेते हैं। चलो, तो ये बोल रहा है भाई, कोई भी रोग या संचरण जो मैथुन द्वारा संचारित होता है उन्हें सामूहिक तौर पर यौन संचरित संक्रमण कहा जाता है, या रति रतिज रोग यानी कि वीडी अथवा जनन मार्ग यानी कि आरटीआई संक्रमण बोला जाता है, ठीक है। दूसरा है सुजाक यानी कि जो गोनेरिया है, सिफिलिस, हर्पिस, जननिक परिसर्प यानी कि जेनाइटल हर्पिस, हर्पिज्म, ठीक है, क्लेमेडिएटा, ट्राइकोमोनास्टा, लैगिंग मत्स्य, यकृतशोथ बी और हाल में ही सर्वाधिक चर्चित क्या और जो घातक भी बहुत है, एड्स यानी कि एचआईवी, सामान्य यौन संचरित रोग हैं, ठीक है। ये सब इतने खतरनाक हैं भाई कि इनसे बच के रहना चाहिए। लेकिन इन सब में, इन सबसे जो खतरनाक है, सबसे बड़ा जो डॉन बैठा है वो कौन है, एचआईवी। ये सबसे ज्यादा खतरनाक है। ये तो फिर भी चांसेस है कि आप ठीक हो सकते हो, लेकिन अगर ये एचआईवी हो गया ना भाई, टाइम से पता चल जाएगा तो ठीक है, इसको थोड़ा कंट्रोल कर सकते हैं हम, लेकिन नहीं पता चला तो इलाज का कोई इलाज नहीं है, याद रखिएगा।
चलो, इनमें से कुछ संक्रमण जैसे कि यकृत शोथ बी यानी कि हेपेटाइटिस बी और एचआईवी के संक्रमण, जैसे कि एक संक्रमित व्यक्ति के साझे प्रयोग वाली सुइयां, इनसे फैलते हैं, ठीक है। एचआईवी भी, एचआईवी और हेपेटाइटिस बी दोनों हो जाएंगे। शल्य क्रिया के औजार जो मेडिकल टूल्स होते हैं तथा दूषित रक्ताधान यानी कि जो ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता है, एक दूसरे को ब्लड दे देते हैं जैसे मैंने बताया जरूरत आने पे, तो या फिर संक्रमित माता से उसके गर्भ में मौजूद शिशु को हो सकती हैं ये दोनों बीमारियां। यकृत शोथ बी यानी कि हेपेटाइटिस बी, जननिक यानी कि अरे परिसर्प, परिसर्प तथा एचआईवी संक्रमण को छोड़कर बाकी सारे रोग पूरी तरह से उपचार योग्य हैं, बशर्ते इन्हें शुरुआती अवस्था में पहचानना एवं इनका उचित इलाज कराना ठीक से कराया जाए, ठीक है। अगर आपने इन सबको शुरू में पहचान लिया है, ठीक से इनका इलाज करा लिया, तो आप बच जाओगे, ठीक हो सकते हो। चलो, इन सभी रोगों के शुरुआती लक्षण बहुत हल्के फुल्के होते हैं, जैसे हमने बात करी नर और मादा दोनों में बात करी अभी, है ना, कि भाई जननिक क्षेत्र यानी कि जो गुप्तांग होते हैं, हमारे प्राइवेट एरिया होता है, उसमें खुजली होना, तरल स्राव आना, हल्का दर्द होना, सूजन आदि हो सकते हैं, ठीक है, खुजली वगैरह ये सब, ये सब कॉमन चीजें हैं। अगर कभी भी ऐसा फील होना आपको तो तुरंत डॉक्टर के पास जाओ, ठीक है। आलस बिल्कुल नहीं करना है, केयरलेस बिल्कुल नहीं बनना है, क्योंकि भाई हमारा शरीर है, इसका ख्याल रखना हमारा फर्ज है, कोई और आके हमारा ख्याल नहीं रखेगा। कभी-कभी उनमें संक्रमण के लक्षण प्रकट नहीं होते हैं और इसीलिए लंबे समय तक उनका पता नहीं चल पाता है, जो बहुत ही ज्यादा हार्मफुल है, बहुत ज्यादा खतरनाक है। संक्रमण की प्रारंभिक अवस्था में लक्षणों का प्रकट न होना या उनका कम महत्वपूर्ण होना तथा यौन संचारित संक्रमणों से जुड़े सामाजिक कलंक का डर संक्रमित व्यक्ति को समय पर जांच कराना तथा उचित उपचार से रोकता है। मतलब हम कैसे हैं, हम सोशल लोग हैं, हम क्या है सोसाइटी में रहते हैं, हम सोचते हैं यार अगर हमने ये गलत काम कर दिया ना तो ये हो जाएगा, या अगर हमारे बारे में किसी ने गलत बोल दिया तो सामने वाला क्या सोचेगा, या फिर अगर हमें ऐसी बीमारी हो गई तो लोग क्या कहेंगे। हम क्या हम यही सोचते रहते हैं। लेकिन अगर आप सोचो ये हम सोचेंगे तो भाई लाइफ कितनी खराब हो जाएगी। अगर किसी को कोई परेशानी है तो बिना शर्म के डॉक्टर के पास जाओ, मिलो उससे। आस पड़ोस के लोग आपका इलाज नहीं करेंगे, डॉक्टर इलाज करेगा। तो आपका फोकस कहाँ होना चाहिए? आस पड़ोस पे नहीं होना चाहिए, डॉक्टर पे होना चाहिए। शर्म नहीं आनी चाहिए कि अगर भाई इन्फेक्शन है आपको तो जाओ मिलो डॉक्टर से कि भाई मेरे को प्राइवेट एरियाज में इन्फेक्शन है, मुझे ट्रीटमेंट चाहिए।
हमारा शरीर है, ये पड़ोसियों का नहीं है, क्योंकि पड़ोसी भी अपने शरीर का ख्याल रखेंगे भाई, आपका शरीर का नहीं रखेंगे, आपकी तो मजाक बनाएंगे वो, पर अपने शरीर का ख्याल रखेंगे। समझ गए? चलो आगे बढ़ते हैं। इसके कारण आगे चलकर जटिलताएं पैदा हो सकती हैं। भाई जब नहीं कराओगे तो ऑब्वियसली क्या है, यही तो वो मार्ग है जहां से क्या होता है कि भाई सेक्सुअल इंटरकोर्स होगा, उसके बाद बच्चे होंगे। जब यहाँ दिक्कतें हो जाएंगी तो फिर आगे चल के आपकी फैमिली प्लानिंग भी रह जाएगी ना, क्या होगा वहां पे। तो यहाँ पर सबको अपने प्राइवेट पार्ट्स का केयर करनी चाहिए, जो कि श्रोणी सोतज रोग यानी कि पीआईडी, गर्भपात, मृत शिशु जन्म, अस्थानिक संगभरता, बंध्यता अथवा जनन मार्ग का कैंसर हो सकता है अगर आप इलाज नहीं कराओगे तो। सोच लो, अगर आप शर्म के मारे रह जाओगे तो भाई ऐसी ऐसी दिक्कतें आ सकती हैं आगे चल के। यौन संचारित संक्रमण स्वस्थ समाज के लिए खतरा है और इनकी प्रारंभिक अवस्था में पहचान तथा रोग के उपाय को जनन स्वास्थ्य सेवा कार्यक्रम के अंतर्गत प्रमुखता दी जाती है। सरकार ने इसके लिए बहुत सारे कार्यक्रम बनाए हैं, वहां पर जहां पर लोगों को इन चीजों के बारे में कम समझ है, एज वेल एज जहां पर ज्यादा समझ है, दोनों जगह बनाए हैं, ठीक है। तो जिनको थोड़ी बहुत समझ है वो चले जाते हैं डॉक्टर के पास, लेकिन जिनको समझ नहीं है वो आज भी इसी शर्म में रह जाते हैं कि हाय अगर मैं डॉक्टर के पास गया या गई तो डॉक्टर तो क्या बोलेगा कि इसको ऐसा इन्फेक्शन हो गया, हाँ, या फिर हाय अगर मैंने किसी को बता दिया तो वो तो मेरी मजाक बनाएगी या वो मेरा मजाक बनाएगा। ऐसी सोच में रह जाओगे और ऐसी सोच में रह जाओगे तो हजारों बीमारियां लेके बैठ जाओगे। तो क्या करना है, शर्माना नहीं है, डॉक्टर के पास जाना है आपको, समझ रहे हो? हम्म। यद्यपि सभी लोग इन संक्रमणों के प्रति अति संवेदनशील हैं, लेकिन 15 से 24 वर्ष की आयु वाले लोगों में इनकी घटनाएं बहुत ज्यादा संख्या में दर्ज की गई हैं। देख लो, आप सभी 15 से ऊपर के हो, लिखा है यहाँ पे 15 से 24, ठीक है, ये लिखा है देखो। तो भाई ख्याल रखो अपना, 15 से 24 साल के बीच, 24 तो फिर भी आप लोगों को बहुत ज्यादा हो जाएगा, मतलब 15 से तो ऊपर ही हो। हम्म चलो, वह आयु वर्ग जिसमें आप भी आते हैं, लेकिन घबराइए मत, इससे बचाव का उपाय आपके ही हाथों में है। कैसे है भाई? डॉक्टर के पास जाइए, अपनी परेशानी बताइए, उनसे मिलिए, उनको खुल के बताओ मुझे दिक्कत है, मुझे ट्रीटमेंट चाहिए। हम्म आप इन संक्रमणों से पूरी तरह से मुक्त रह सकते हैं, बशर्ते कि आप भविष्य में नीचे दिए गए सभी साधारण नियमों का ठीक से पालन करें। चलो देखते हैं फटाफट से कौन से नियम है। किसी अनजान व्यक्ति या बहुत से व्यक्तियों के साथ यौन संबंध बनाने से बचें। मल्टीपल पार्टनर्स जो होते हैं वो नहीं होने चाहिए, क्योंकि आपको नहीं पता है कि भाई सामने वाला बंदा कैसा है, क्या है, अगर आप उसको नहीं जानते हो। बशर्ते आप जानते हो तब भी मल्टीपल पार्टनर्स नहीं होने चाहिए। जो चीजें गलत हैं तो जो गलत है वो गलत है, ठीक है। लॉयल रहिए पार्टनर के लिए।
ओके, मैथुन के समय सदैव कॉन्डम का यूज कीजिए। मतलब जब भी आप सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए जा रहे हैं तो use condom as a precaution, ताकि अगर इनके सामने वाले को कोई दिक्कत भी है, कोई बीमारी भी है, तो वो आपके शरीर में ना आए। हम्म, क्योंकि यहाँ पर हम जिन रोगों के बारे में बात कर रहे हैं, जिन बीमारियों के बारे में बात कर रहे हैं, वो सभी सेक्सुअल इंटरकोर्स से ही एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जाएंगी। हम्म, यदि कोई आशंका है तो तुरंत ही प्रारंभिक जांच के लिए किसी योग्य डॉक्टर से मिलें और रोग का पता चलने पर पूरा इलाज करवाएं। अगर इन केस आपको थोड़ा सा भी डाउट होता है कि यार मुझे ये दिक्कत हो रही है, तो तुरंत के तुरंत डॉक्टर के पास जाओ, मिलो और बताओ मुझे दिक्कत है। तो भाई इनफर्टिलिटी क्या है कि जब कोई कपल है, ठीक है, कोई दंपति है, हस्बैंड वाइफ है, वो क्या है, वो चाहते हैं कि भाई देखो, हर कोई चाहता है कि उनके जीवन में, उनके घर परिवार में छोटे छोटे बच्चे आए, ठीक है, उनका परिवार आगे बढ़े। लेकिन कभी कभी क्या होता है ना, किसी ना किसी रीजन की वजह से ये उनकी जो ख्वाहिशें होती हैं पूरी नहीं हो पाती हैं। पहले के जमाने में क्या होता था कि शादी हो गई है, चलो भाई खुशखबरी कब दे रहे हो, ऐसे होता था कि ठीक है फटाक से एक साल के अंदर बच्चा हो गया। हम्म, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि ठीक है ट्राई करते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन उसके बाद भी बच्चे नहीं हो पाते हैं। ठीक है, बहुत हो सकता है किसी में या तो कोई लड़के में या लड़की में कमी हो, हम्म, या हो सकता है कमी ना हो लेकिन उसके बाद भी नहीं हो पा रहे हैं किसी ना किसी रीजन की वजह से। ठीक, और एक होता है कि आज के टाइम पे क्या होता है, जो मतलब जो हस्बैंड वाइफ होते हैं उनको पता होता है कि हाँ ठीक है, हमको बच्चे कैसे प्लान करने हैं, हमें बच्चा कब चाहिए, हम्म, कि ठीक है अभी हमने शादी की है तो चलो ठीक है अभी दो साल बाद हमें बच्चे चाहिए, तीन साल बाद बच्चे चाहिए। तो यहाँ जो ये जो गैप आ रहा है वो ये इनफर्टिलिटी नहीं है। यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, प्लान किया है कि भाई हमें दो साल बाद बच्चा चाहिए, हमें तीन साल बाद बच्चा चाहिए। अनफर्ट इनफर्टिलिटी कब आती है कि जब आप ट्राई कर रहे हो बच्चे के लिए लेकिन बच्चा फिर भी नहीं हो पा रहा है, वो होती है बंध्यता कि ठीक है यहाँ पर बंध गए हो, नहीं हो पा रहा है। यहाँ नहीं है कि वो कपल जो है नहीं चाहता है तो इसलिए वो गैप आया है। ठीक है, तो अब बंध्यता जो है कि भाई हम बंध्यता क्या बोल सकते हैं, चलो देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या होता है कि भाई प्रयास तो हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर प्रयास तो हो रहा है लेकिन क्या है भाई असफल हो रहा है बार बार, ठीक है, असफल हो रहा है। तो इसका मतलब है वो किससे ग्रसित है भाई, वो किससे ग्रसित है, बंध्यता से ग्रसित है वो। ठीक है, यानी कि उनमें अनफ क्या उनमें क्या है, इनफर्टिलिटी है। ठीक है, हम्म, अब अब क्या, चलो ठीक है हमें पता चल गया कि भाई बंध्यता यानी कि इनफर्टिलिटी क्या होती है। तो यहाँ पर इसके कुछ मेन रीजंस भी हैं, कुछ कारण भी हैं जहाँ पर ये कपल अगर ट्राई कर रहा है, बच्चे नहीं हो रहे, तो क्यों नहीं हो रहे हैं, ऐसा क्या रीजन है कि यहाँ पर बच्चा पैदा नहीं हो रहा है। देखो ये चैप्टर आप सभी के लिए तो ज़रूरी है, पर ऐसे लोगों के लिए भी ज़रूरी है जो वाकई में इन चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं, जिनको यहाँ पर दिक्कतें हैं कि ठीक है बच्चे क्यों नहीं हो रहे हैं, क्योंकि बहुत से लोग हैं जिन्हें आज तक सच में नहीं पता कि इनफर्टिलिटी होती क्या है, कि बच्चा नहीं हो रहा है तो आप क्या बोल रहे हो कि भाई औरत में कमी है। क्यों ज़रूरी है कि औरत में कमी हो, कि आदमी में कमी नहीं हो सकती है? लोगों ने जो जो मिथ बना रखी है, धारणा बना रखी है अपने दिमाग में कि अगर बच्चा नहीं हो रहा है तो औरत में कमी है, औरत को घर से निकाल दो। ऐसा नहीं है, कमी है किसी में भी हो सकती है, औरत में भी हो सकती है, आदमी में भी हो सकती है। हाँ, तो चलो जानते हैं कि भाई यहाँ पर क्या रीजन हो सकते हैं कि जिसकी वजह से क्या है बच्चे नहीं हो रहे हैं। तो अगर पहले रीजन की बात करें तो ठीक है, हमने क्या बात करी कि भाई वो लोग मतलब ट्राई कर रहे हैं, ठीक है, ट्राई कर रहे हैं, लेकिन वहां क्या हो रहा है, निषेचन नहीं हो रहा है, ठीक है, निषेचन नहीं हो रहा है, ठीक। अब इसका मतलब क्या है कि वहां पे फर्टिलाइजेशन नहीं हो पा रहा है, किसका, अंडाणु का और शुक्राणु का नहीं हो पा रहा है, ठीक है, ओके। दूसरा क्या बोल सकते हैं भाई कि जो जनन अंग हैं, जो जनन अंग हैं उनमें क्या है, कमी है, ठीक है, उनमें कमी है कि हो सकता है कि औरत के अंदर जो क्या बोलते हैं एग नहीं बन रहे हैं, या जो मेल है, ठीक है, उसके अंदर स्पर्म्स नहीं बन रहे हैं, तो हम बोल सकते हैं कि भाई जनन अंग में कमी हो सकती है, ठीक है। या अगर बन रहे हैं तो वो क्या है, फेलोपियन ट्यूब में नहीं पहुंच रहा है एग, या अगर मेल है तो किसमें, स्पर्म डक्ट में नहीं पहुंच रहा है स्पर्म जो बना है। तो ये क्या हो सकती है, जो उनके रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उसमें थोड़ी बहुत कमियां हो सकती हैं। फिर तीसरा क्या आ जाएगा भाई, अपरिपक्व, अपरिपक्व अंडाणु या शुक्राणु, कि भाई ये दोनों क्या है, बन तो रहे हैं लेकिन मैच्योर नहीं हो पा रहे हैं। यहाँ पे फर्टिलाइजेशन यानी कि निषेचन कब होगा, जब ये दोनों क्या हो जाएंगे, मैच्योर हो जाते हैं। जब तक ये मैच्योर नहीं हो पाएंगे इनका मेल मिलाप नहीं हो पाएगा। इन दोनों में से एक भी अगर अपरिपक्व हुआ तो वहां पर निषेचन की क्रिया बिल्कुल नहीं होगी, ठीक है। तो ये हमारे कुछ कारण हो सकते हैं कि भाई अच्छा ठीक है, इस वजह से इनफर्टिलिटी आ रही है। इस यहाँ पे एक और चीज आ सकती है भाई कि आयु यानी कि एज, एज फैक्टर बहुत ज्यादा मैटर करता है, ठीक है। ये सब चीजें अभी किसमें पढ़ेंगे आगे, इस बंध्यता यानी कि इनफर्टिलिटी के जो रीजंस है, कारण है, उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये तो कमियां हैं कि भाई यहाँ पे ये कमी हो सकती है, ठीक है, कमियां हैं ये।
ठीक है, ये कमियां हैं कि जिसकी वजह से ये एक औरत और एक जो आदमी है वो माता पिता नहीं बन पा रहे हैं। किसमें? माता और पिता दोनों में। ठीक है, ये क्या है? कमियां है, मादा और पुरुष दोनों में ये कमियां हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। देखो, बंध्यता के बारे में चर्चा किए बिना जनन स्वास्थ्य पर चर्चा अधूरी है। ठीक है, क्योंकि बंध्यता यानी कि इनफर्टिलिटी को जानना बहुत जरूरी है हमारे reproductive health में, क्योंकि ये भी हमारे ही शरीर का हिस्सा है। ठीक है ना, अगर इनफर्टिलिटी आ रही है तो इसका मतलब हमारे रिप्रोडक्टिव जो हेल्थ है वो कमजोर है, वो खराब है, और हम यहाँ बात ही इसी की कर रहे हैं, जनन स्वास्थ्य की बात कर रहे हैं, तो इसको कैसे छोड़ सकते हो आप? हम्म, फिर भारत सहित पूरी दुनिया में बहुत सारे ऐसे दंपति हैं जो क्या है, बहुत सारे ऐसे हस्बैंड वाइफ है जिनको बच्चे नहीं हो पा रहे हैं, जो क्या है कि भाई बंदे हैं। ठीक है, मतलब कि उन्मुक्त या असुरक्षित सहवास यानी कि जो इंटरकोर्स होता है, ठीक है, उसके बाद भी क्या हो रहा है कि बच्चे पैदा कर पाने में वो क्या है, असमर्थ है, मतलब वहां पे बच्चे पैदा क्या है, नहीं हो पा रहे हैं। ठीक है, तो ये क्या है, ये यहाँ पे इसके बारे में थोड़ा सा हमने जान लिया है कि ठीक है ये इनफर्टिलिटी में आ रहा है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं कि भाई इसका कारण क्या है। ठीक है, अभी हमने देखा कि भाई हम बात करें कि ठीक है जो एक मेल और फीमेल है, ठीक है, हर कोई चाहता है कि हमारे घर में बच्चा आए, हमारे घर में भी छोटे छोटे से बच्चे खेलें, ठीक है, उनको देख के अच्छा लगता है, हमारा परिवार आगे बढ़े। लेकिन कुछ ना कुछ ऐसी मजबूरियां हो जाती हैं, कुछ ना कुछ ऐसी शरीर में कमियां हो जाती हैं जिसकी वजह से उनका ये ख्वाब पूरा नहीं हो पाता है। ठीक है, तो चलो चल के जानते हैं कहाँ चलना है, क्लास से बाहर नहीं जाना है, अगली स्लाइड पे जाना है। वहां चल के जानते हैं कि भाई इसके कारण क्या है, क्यों ऐसा हो रहा है कि भाई वो औरत और वो जो पुरुष है वो माता पिता नहीं बन पा रहे हैं, क्या दिक्कतें हैं। और अच्छा, अगर ये कारण है तो उसके बाद हम जानेंगे कि इनका निवारण भी तो हो सकता है ना, उनका सोल्यूशन तो कुछ होगा कि भाई कैसे ये माता पिता बने, कैसे इनके घर में खुशियां आए। हम्म, तो चलो आगे चलते हैं और बात करते हैं कि भाई इस इनफर्टिलिटी के रीजन क्या हैं, ठीक है, इसके कारण क्या हैं। ओके, तो अगर हम मादा यानी कि अगर हम औरत और पुरुष यानी मादा, नर और मादा दोनों के बारे में बात करते हैं, हम इन दोनों के बारे में बात करते हैं, तो पहला क्या हो सकता है भाई, शारीरिक हो सकता है। ठीक है, शारीरिक कमी हो सकती है। ठीक है, हो सकता है कि वो जो है मतलब फिजिकली वीक हो, ठीक है, कि बहुत कमजोर हो, तो शारीरिक चीजें आ सकती हैं। दूसरा क्या आ सकता है, दूसरा आपका प्रतिरक्षात्मक आ सकता है, रक्षात्मक, ठीक है, ये आ गया। हम्म, फिर क्या आ सकता है आपका, भावनात्मक, भावनात्मक मतलब क्या हो गया भैया, इमोशनल। कि हम ह्यूमन बींग्स क्या होते हैं, हम बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं। हर चीज़ को हम लोग इतना दिल पे ले लेते हैं कि यार ऐसा हो गया तो क्यों हो गया, मैंने ऐसा बोला तो दूसरा क्या सोचेगा, यार मैंने ऐसा किया तो इसका रिजल्ट क्या होगा, यार ऐसा हुआ तो ऐसा, मतलब हम लोग ऐसे हैं। हम्म, इसी तरीके से जब ये इनफर्टिलिटी की बात आती है तो जो मेल और फीमेल दोनों हैं वो दोनों भी क्या होते हैं, सेंसिटिव हो जाते हैं, ठीक है। अब जब सोचो जब हमारे दिमाग में टेंशन होगी तो hormone, stress hormone, stress hormone release होता है। जब वो स्ट्रेस हार्मोन रिलीज होगा तो वो क्या करेगा भाई, जब आप कांटेक्ट में आते हो, इंटरकोर्स का प्रोसेस करते हो, तो वहां पे सब कुछ बिगाड़ देगा। तो अगर आपको जो है प्लान करना है कि हाँ हमें बच्चा चाहिए, तो यहाँ से बिल्कुल माइंड फ्री होना बहुत ज़रूरी है ताकि वो स्ट्रेस हार्मोन रिलीज ना हो, ठीक है। ओके, तो भावनात्मक क्या है वो ये है। फिर क्या बोल सकते हैं हम, रोग, ठीक है, कि भाई आपको कोई रिप्रोडक्टिव डिजीज तो नहीं है कि जिसकी वजह से क्या हो रहा है, बच्चा पैदा नहीं हो पा रहा है। हम्म, कहीं आपके रिप्रोडक्टिव जो ऑर्गन्स हैं उनमें तो कोई कमी नहीं है, कभी जो एग या स्पर्म है वो तो वीक नहीं है, ठीक है, या कहीं ब्लॉकेज तो नहीं है, मतलब so on so on so on, ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है, जो इसके अंदर आती हैं, ठीक है। चलो अब जल्दी से इसके बाद एक और चीज देख लेते हैं भाई कि जो मादा है और जो नर है उसमें क्या-क्या कमी हो सकती है। यहाँ लिख लेते हैं मादा, ठीक है, और यहाँ लिख लेते हैं अपन नर। चलो सबसे पहले बात करते हैं कि भाई उम्र की। अगर हम दोनों की ही उम्र की बात करते हैं, यानी कि एज, ठीक है, क्या है, ज्यादा है, ठीक है। अगर यहाँ पर उम्र ज्यादा है तो क्या होगा भाई, प्रेगनेंसी के चांस कम हो जाते हैं। क्या होगा, प्रेगनेंसी के चांस कम हो जाएंगे, चांस कम हो जाते हैं, ठीक है। क्यों हो जाते हैं कम भाई, कि यहाँ अगर मैं कह रही हूँ कि उम्र ज्यादा है तो यहाँ पर प्रेगनेंसी के चांस कम क्यों हो रहे हैं, हैं दोनों में, मेल में भी और फीमेल में भी, दोनों में क्यों कम हो रहे हैं कि भाई जैसे जैसे उम्र बढ़ती है हम कहते हैं ना कि भाई चौबीस अपना तेईस से सत्ताईस साल की उम्र ऐसी होती है लड़कियों के लिए कि जहाँ पे वो अच्छे तरीके से कंसीव कर लेते हैं, क्योंकि उनका शरीर क्या होता है, बहुत अच्छा होता है, हार्मोन्स एकदम मस्त लेवल में वर्क करते हैं, ठीक है। और अगर हम नर की बात करते हैं तो नर के साथ भी ऐसा ही सीन होता है कि ठीक है, औरत से थोड़े समय ज्यादा तक उनके जो स्पर्म्स क्या होते हैं बहुत अच्छे तरीके से बनते हैं, हार्मोन्स बहुत अच्छे तरीके से काम करते हैं। तो जैसे जैसे क्या होगी, आपकी एज बढ़ेगी, ठीक है, तो क्या होगा, एज बढ़ेगी तो जो हार्मोन है ठीक है, वो भी ज्यादा काम नहीं करेंगे। जो स्पर्म है वो क्या होंगे, कम होने लग जाते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ क्या होगा, जो वीर्य, क्या बोलते हैं उसको, वीर्य सेचन यानी कि इंसेमिनेशन, इसकी क्षमता क्या होगी, कम हो जाती है, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ पे जो अंडाणु होगा वो क्या होगा, ये भी क्या होंगे, कम होंगे, ठीक है। हार्मोन्स लेवल जो है वो डाउन होता चला जाएगा जैसे जैसे एक एज बढ़ती जाती है। तो पहला रीजन हमने यहाँ पे ये मान लिया। दूसरा क्या है भाई, फीमेल्स में अगर हम बात करें तो मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी कि क्या हो गया, आर्तव चक्र, ठीक है, इसकी अनुपस्थिति, अनुपस्थिति। अब जब यहाँ पर पीरियड्स ही नहीं होंगे, यहाँ पर जब ये मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं होगा तो जो अंडाणु है, ये जो अंडाणु है इसका निर्माण नहीं होगा। ये हमने पढ़ा था, ठीक है, किसमें पढ़ा था, इससे पहले वाले चैप्टर में पढ़ा था हमने, ठीक है। मानव जनन में, ह्यूमन रिप्रोडक्शन में हमने बात करी थी आर्तव चक्र के बारे में कि भाई जब मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है उसके बाद ही क्या होता है, ओवल्यूशन होता है, ठीक है, यानी कि एक एग रिलीज होता है। जब मेंस्ट्रुअल साइकिल ही यहाँ पर नहीं होगी, ठीक है, उसकी अनुपस्थिति है, वो एब्सेंट है, तो यह अंडाणु कैसे बनेगा, है ना। हम्म, अब अगर हम यहाँ पर बात करें भाई सेकंड नंबर पे, तो जो जनन अंग है, जनन अंग की बात करते हैं तो यहाँ पर चोट लगना, ठीक है। अब जो मेल्स में क्या होते हैं, जो जनन अंग होते हैं, जैसे पीनस है, ठीक है, और क्या है टेस्टिस, वो क्या है बॉडी से बाहर है। कभी-कभी होता है कि गलती से चोट लग जाती है, हम्म, तो बहुत दर्द होता है, लेकिन उस चोट की वजह से क्या होता है, बहुत नुकसान भी हो जाता है, ठीक है। एक मेल की बॉडी को बहुत नुकसान भी हो जाता है। हो सकता है जो अंदर टेस्टिस काम कर रही थी वो काम ना करे, ठीक है, अंदर कोई घाव बन जाए, फिर क्या होगा, हाँ, वहां से स्पर्म्स बनने में दिक्कत होगी फिर, ठीक है। तो इस तरीके से हो सकता है कि हाँ ठीक है, किसी भी कारणवश अगर उसके चोट लग गई तो उससे भी उसको नुकसान हो सकता है, ठीक। फिर अगर अगला देखते हैं भाई, हम्म, अंडोत्सर्ग की क्रिया, अंडोत्सर्ग की क्रिया नहीं होना, ओवल्यूशन नहीं होना, ठीक है, यहाँ पर ओवल्यूशन नहीं होना। तो यहाँ देख लो, यहाँ पर क्या होंगे भाई, हमने बात करी थी कि द्वितीयक पुटक और क्या बोलते हैं तृतीयक पुटक यहाँ पर बनते हैं, फिर ग्राफियन पुटक बनता है। तो जब अंडोत्सर्ग की यहाँ पे क्रिया नहीं होगी, वो अंडा बाहर नहीं निकलेगा, तो यहाँ पर क्या होगा, बार बार जो ग्राफियन पुटक है, जो ग्राफियन पुटक है वो क्या होगा, बनते रहेंगे, ठीक है, वो क्या है, बनते रहेंगे। और जब बनते रहेंगे तो क्या होगा कि भाई ये है ना, इसके अंदर ये द्वितीय पुटक पुटक बना, तृतीय बना, ग्राफियन पुटक बना, अभी अंदर ही अंदर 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 बनते चले जा रहे हैं। तो कभी आपने बातें सुनी होंगी कि भाई ओवरी में क्या हो गया है, सिस्ट हो गई है, गांठ हो गई है। तो यहाँ पे क्या बन जाती है, वो सिस्ट बन जाती है, यानी कि गांठ बन जाती है, ठीक है। इस तरीके की सब इकट्ठे होते रहते हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से भी क्या होता है, बंध्यता आती है, इनफर्टिलिटी आती है कि भाई जब वो बाहर ही नहीं निकल रहे हैं तो क्या होगा, ठीक है। चलो इसी तरह से अगर हम मेल में बात करते हैं तो अपरिपक्वता, परि अपरिपक्वता, ठीक है, आना किसमें भाई, जनन अंगों में, ठीक है, अपरिपक्व शुक्राणु बनना, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे रीजन है जो एक नर में और मादा में हो सकते हैं कि भाई इस वजह से उनके अंदर बंध्यता आ रही है। करेक्ट, यहां तक किसी को कोई डाउट तो नहीं है? मैंने पूरी कोशिश करी है बहुत आसान से शब्दों में आप सभी को समझाने की। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। अगर इन दोनों में से चाहे वो आ, क्या है ये नर और ये क्या है मादा, ठीक है, जो लड़के हैं या लड़कियां हैं जिनमें कोई भी दिक्कत है इस तरीके की, प्लीज जाओ डॉक्टर से मिलो, ठीक है, डॉक्टर से कंसर्न करो। चलो आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं। तो भाई हमने क्या बात करी, शारीरिक, जन्मजात, रोगजन्य, औषधिक, प्रतिरक्षात्मक, यहाँ तक कि वो मनोवैज्ञानिक भी हो सकते हैं। कभी कभी ये इनफर्टिलिटी क्या होता है, किसी किसी दवाइयों की वजह से भी आ जाती है कि हम कोई दवाई खा रहे हैं जिसकी वजह से क्या है कि वहां पर इनफर्टिलिटी आ गई है। कोई कोई रोग ऐसे होते हैं कि जिसकी वजह से क्या होता है कि तब भी इनफर्टिलिटी आती है। रोग जरूरी नहीं है कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ही हो, कुछ दूसरी बीमारियां भी होती हैं जिनकी वजह से ऐसा हो जाता है। हम्म भारतवर्ष में प्रायः दंपतियों में बच्चा ना होने का दोष स्त्रियों को ही दिया जाता है, जो कि बहुत ही बकवास चीज है, बहुत गलत चीज है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा एक नर और मादा में क्या-क्या दिक्कतें हो सकती हैं। तो अब मैं पूरी उम्मीद करती हूँ कि आप सभी क्या हो, हमारी आने वाली जनरेशन हो, हमारे आने वाले डॉक्टर्स हो, तो आप इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझोगे कि ये जो चीज़ है कि हम जो फीमेल्स को रिस्पॉन्सिबल ठहराते हैं कि भाई बच्चा क्यों नहीं हो रहा है, तो ये गलत है, ठीक है। जबकि प्रायः ऐसा नहीं होता है, ये समस्या पुरुष साथी, साथी में भी हो सकती है। हमने देखा कि भाई कमी है, कमी तो किसी में भी आ सकती है, शरीर ही तो है, बिगड़ सकता है, सुधर सकता है, क्या फर्क पड़ता है। कोई कमी है तो जाके डॉक्टर से मिलो, पर अपनी गलती दूसरे पे मत थोपो ना, चाहे वो मेल है या फीमेल है, कमी किसी में भी हो सकती है, ठीक है। चलो ओके, आगे बढ़ते हैं। चलो, विशिष्ट स्वास्थ्य सेवा इकाइयां यानी कि बंधता क्लिनिक आदि, जो इनफर्टिलिटी क्लिनिक होते हैं, ठीक है, नैदानिक जांच में सहायक हो सकती है और इनमें से कुछ विकारों का इलाज करके दंपतियों को बच्चा पैदा करने में मदद दे सकते हैं वो लोग। तो जिनको बच्चा चाहिए नहीं हो पा रहा, जाके ऐसे क्लिनिक से मिलो। इनफर्टिलिटी बहुत सारे क्लिनिक हैं, जाके मिलिए। किस चीज की टेंशन है, किस चीज की शर्म है, नहीं हो रहा है बच्चा, क्या बात है, नहीं हो रहा तो नहीं हो रहा, जाके मिलिए डॉक्टर से। क्योंकि जो दूसरे बोलेंगे वो आपको बच्चा नहीं दे सकते ना, तो शर्म किस चीज की, जो बोलते हैं उन्हें बोलने दो। फिर भी जहां ऐसे दोषों को ठीक करना संभव नहीं है, वहां कुछ विशेष तकनीकों द्वारा उनको बच्चा पैदा करने में मदद की जा सकती है। अगर दवाइयां यहाँ काम नहीं कर रही हैं तो कुछ ऐसी टेक्निक्स आ गई हैं, साइंस ने बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस कर ली है कि उन टेक्निक्स की हेल्प से ऐसे लोग भी माँ बाप बन सकते हैं जो बच्चा पैदा नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। ये तकनीक, इन तकनीकों द्वारा बच्चा पैदा करने में मदद की जा सकती है। ये तकनीकें सहायक जनन प्रौद्योगिकी, ठीक है, ए आर टी कहलाती हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब ठीक है, चलो अब अगर बच्चा नहीं हो रहा है तो क्या करना है आपको? हम्म, आप ऐसे लोगों को, सपोज करो आप डॉक्टर हो, हम्म, ठीक है, अब ठीक है, किसी कोई कपल आता है, ठीक है, तो अगर वो बोलता है कि भाई नहीं हो पा रहा है, हम लोग ट्राई कर रहे हैं, नहीं हो रहा है, तो क्या करा जाए? या फिर आपका कोई दोस्त है या कुछ भी है, नहीं हो पा रहा है, तो आप किसी को क्या सलाह दोगे? ठीक है, अगर आपके पास कोई ऐसी सिचुएशन लेकर आता है तो बताओ। इतनी देर से मैं ही बोले जा रही हूँ, जल्दी बता दो, जल्दी बता दो, क्या सलाह देंगे हम? कहेंगे भाई अच्छे से डॉक्टर से मिलो, हम्म, जो आपको ये बताए कि भाई पहले आप सारी जांच कराएं, ठीक है। क्या करेगा जाके भाई, पहले आपको डॉक्टर से मिलना है, सबसे पहली चीज डॉक्टर से मिलो, ठीक है। इसके बाद सारी जांच कराओ, उसके बाद क्या करना है, सारी जांच कराने के बाद जो भी जो भी तरीके की बीमारी आ रही है, जो भी कुछ भी आ रहा है, उसका इलाज करवाएं। सारी चीजों का एक ही हल है भाई, इलाज, चाहे वो कोई सा भी रोग है, बिना डॉक्टर के कुछ पॉसिबल नहीं है, इस चीज को याद रखना। और मैं हजार बार बोलती हूँ कि आप हमारा आने वाला भविष्य हो भाई, संभल के रहो, आने वाले डॉक्टर्स हो, हम्म, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं।
चलो अब हमने पहले बात करी थी भाई जनन सहायक प्रौद्योगिकी के बारे में, हमने एक लाइन पढ़ी थी कि ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो उन लोगों के लिए हैं जो बच्चा पैदा नहीं कर पाते हैं, ठीक है ना, ये उन लोगों के लिए है, ठीक। तो इसको क्या बोलते हैं, हमने ए आर टी बोला वहां पर। अब ये ए आर टी क्या है, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज। ये जो नाम दिख रहे हैं इसमें से आपने ये वाला नाम बहुत कॉमनली सुना होगा कि ये क्या होता है। चलो फटाफट से देख लेते हैं कि ये क्या है। अगर हम आईवीएफ की बात करते हैं तो आईवीएफ क्या होता है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। क्या है ये, इन, अरे यार तो सेम ही कलर हो गया है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला भाई, पात्रे निषेचन। ये सारी चीजें क्या है आगे चल के अभी इसी लेक्चर में हम बात करेंगे तो टेंशन मत लेना। अभी हम सिर्फ यहाँ क्या देख रहे हैं, इनकी फुल फॉर्म देख रहे हैं कि ये टेक्नोलॉजीज क्या है, ठीक है। फिर क्या आता है हमारे पास, ईटी, यानी कि एम्ब्रियोनिक ट्रांसफर। मतलब एम्ब्रियोनिक, एम्ब्रियो का मतलब क्या होता है, भ्रूण, ठीक है, और ट्रांसफर का मतलब स्थानांतरण, है ना। हाँ, स्थानांतरण यानी भ्रूण का क्या हो रहा है, स्थानांतरण हो रहा है, ठीक है ना, ओके। अब तीसरा क्या है भाई हमारे पास, तीसरा है आईयूटी, नहीं सॉरी जिफ्ट। तीसरा क्या है, जिफ्ट। जिफ्ट का मतलब क्या हुआ भाई, जाइगोट इंटर फेलोपियन ट्रांसफर, ठीक है। अब जाइगोट क्या होता है, हाँ, जाइगोट इंटर फेलोपियन ट्रांसफर, यानी कि कुछ जो क्या होता है, फेलोपियन ट्यूब होती है ना अपनी अंडवाहिका, उससे रिलेटेड कुछ है। तो क्या है ये भाई, ये होगा आपका युग, युग्मनज अंतः अंडवाहिनी स्थानांतरण, स्थानांतरण, ठीक है। चलो इसके बाद क्या आया हमारे पास, जिफ्ट के बाद आया आईयूटी, यानी कि इंटर इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफर, यानी कि अगर इंटर की बात आ रही है तो मतलब अंदर, ठीक है। यूट्राइन मतलब गर्भाशय, ट्रांसफर मतलब स्थानांतरण, तो इसको क्या बोलेंगे हम? इसको बोलेंगे अंतः गर्भाशय, गर्भाशय क्या स्थानांतरण, ठीक है, ओके। अब इसके बाद आता है गिफ्ट। ये क्या था? जिफ्ट, अब आया गिफ्ट, ठीक है। तो गिफ्ट क्या हो गया भाई? आह, ये युग्मक था, यहाँ गलत लिख दिया, युग्मक। कौन सा कलर उठाएं? चलो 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 ये ले लेते हैं, ठीक है। गिफ्ट का मतलब क्या हुआ यहाँ पे? G for zygo, G for, G for gamete, hmm gamete, I for intra, ठीक है, फेलोपियन ट्रांसफर, यानी कि युग, युग्मक, युग, सॉरी, यानी कि क्या हो गया? हम्म, सही तो था, ये युग्मक था, वो युग्मनज था, ओफो युग्मनज। क्या कर रही हूं मैं यार, बिल्कुल ही कंफ्यूजन हो गया है सही में। युग्मक, युग, युग्मक, अंतः अंडवाहिनी स्थानांतरण, ठीक है। यहां पर क्या था? युग्मनज था, पहले सही था, युग्मनज, अभी ठीक है, ठीक है। चलो ओके, आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास और भी है, ए आई, अरे ए आई आई सी एस आई, और ये कुछ नहीं है, आई यू आई, आज सब ऐसे ही हो रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो भाई अगर ए आई की बात करते हैं तो ए आई से क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट, हाँ, जो आजकल बहुत ज्यादा फेमस हो रहा है। क्या है ये? ये है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, सेमिने-, इंसेमिनेशन, आजा, सेमिनेशन यानी कि इसको आर्टिफिशियल मतलब कृत्रिम, कृत्रिम, इंसेमिनेशन का मतलब वीर्य सेचन, ठीक है, वीर्य सेचन, ठीक, करेक्ट बिल्कुल। चलो इसके बाद क्या है भाई, आईसीएसआई है। इसके बाद आईसीएसआई, आईसी मतलब क्या हो गया भाई, इंट्रा साइटोप्लाज्मिक, साइटोप्लाज्मिक, ठीक है, क्या है, स्पर्म इंसेमिनेशन। अभी तक देखो आपने नोटिस किया कि अभी तक जो हमने इस पेज पे पढ़ा था वो सब क्या, देखो अंडवाहिनी गर्भाशय, अंडवाहिनी भ्रूण, ठीक है, ये निषेचन, ये सब किसकी बात चल रही थी, ये सब जो औरतों के लिए है, फीमेल्स के लिए। अभी यहाँ आपने देखा कि यहाँ पर इंसेमिनेशन चल रहा है या स्पर्म चल रहा है, ये मेल्स के लिए आ रही है बात। हम्म, तो ये क्या है भाई, अंतः कोशिका द्रव्य शुक्राणु वीर्य सेचन, ठीक है ना। देखो ये मेल के लिए चल रही है चीजें, पहले क्या था, फीमेल के लिए था, ठीक है। अब लास्ट में आया आईयूआई यानी कि intra uterine insemination, intra uterine insemination, ठीक है, यानी कि अंतः गर्भाशय वीर्य सेचन, ठीक है, ये क्या है, अंतः गर्भाशय वीर्य सेचन, ठीक। तो ये सब वो टेक्निक्स हैं जिनके लिए आखिरी होप होती है उन कपल्स के लिए, ये आखिरी होप है कि हाँ शायद इन टेक्निक्स का यूज करने के बाद हमें बच्चे की खुशी मिल जाए। तो इन टेक्निक्स के द्वारा क्या होता है भाई, आगे देखते हैं। यहाँ तो इनकी खाली फुल फॉर्म देखी है हमने कि फुल फॉर्म क्या है। अब इन टेक्निक्स, ये टेक्निक्स होती कैसे हैं, ये है क्या, क्या काम करती हैं, मतलब ये सारी चीजें चलो आगे देखते हैं इस चैप्टर, इस, इस लेक्चर में, ठीक है। चलो ओके, अब सबसे पहले हम किसकी बात करते हैं भाई, आईवीएफ की बात करते हैं, यानी पात्र निषेचन, जो सबसे पहला हमने देखा था। तो यहाँ पे क्या था, हम्म, यहाँ पर हमने बात करी थी कि भाई चलो आ, क्या होता है, हम्म, एक दाता माता होती है, यानी कि जो फीमेल है वो क्या कर रही है, डोनर है, डोनर फीमेल, ठीक है। डोनर फीमेल को क्या लिखेंगे हम, ये क्या है, डोनर फीमेल, यानी कि दाता माता, ठीक है, एक ये है, ठीक। इसके बाद क्या आएगा, एक डोनर मेल आएगा, यानी कि दाता पुरुष, ठीक है। अब क्या होगा कि माता से क्या मिल गया भाई, अंडाणु मिल गया, ठीक, ये क्या मिला, अंडाणु मिल गया यहाँ पर, ठीक है। पुरुष से क्या मिलेगा, शुक्राणु मिलेगा, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पर शरीर में जैसे ही क्या होगा भाई, यहाँ पर क्या होता है बिल्कुल इस आईवीएफ में कि जैसी एक औरत के शरीर के अंदर की कंडीशन होती है ना, टेम्परेचर होता है, हर एक चीज होती है, यहाँ पर शरीर से बाहर बनाया जाता है। कैसे कि भाई ये क्या है, टेस्ट ट्यूब है, ये क्या है, ये एग हो गया, ये क्या हो गया, स्पर्म हो गया। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, निषेचन हो रहा है इनका, यानी कि फर्टिलाइजेशन हो रहा है, ठीक है, निषेचन, ठीक है। और यहाँ पर इनका निषेचन करवाने के बाद क्या हो जाएगा, युग्मनज का निर्माण हो जाएगा। युग्मनज का निर्माण यानी कि क्या बनेगा, हम्म बताओ जल्दी से। युग्मनज यानी कि जाइगोट बन जाएगा भाई, ठीक है ना। यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है, जाइगोट बन गया है इस तरीके से। यहां से इसका अंडाणु ले लिया, यहां से इसका शुक्राणु ले लिया और इसको बाहर फर्टिलाइज करवा दिया, ठीक है ना। चलो ये प्रोसेस क्या है वो देख लेते हैं अब, ठीक है। यहाँ पर आईवीएफ यानी कि शरीर से बाहर लगभग शरीर के अंदर जैसी, शरीर के बाहर लगभग शरीर के अंदर जैसी स्थितियों में निषेचन करवाना, जैसे मैंने अभी बताया था, ठीक है, के द्वारा भ्रूण स्थानांतरण यानी कि ईटी, एम्ब्रियोनिक ट्रांसफर यानी कि भ्रूण स्थानांतरण, ऐसा एक उपाय हो सकता है, ठीक है। इस विधि में लोकप्रिय रूप से टेस्ट ट्यूब बेबी कार्यक्रम के नाम से ये जाना जाता है। हमने क्या बात करी, देखो अभी टेस्ट ट्यूब में करवाया ना यहाँ पर, है ना, तो टेस्ट ट्यूब बेबी कहलाएगा, ठीक है। इसमें प्रयोगशाला यानी कि जो लेबोरेटरी होती है वहां पे पत्नी या दाता स्त्री के अंडे से पति अथवा डा, आ, डाटा लिखा हुआ है यार, दाता क्या है, दाता दाता पुरुष से प्राप्त किए गए शुक्राणुओं को एकत्रित करके प्रयोगशाला में अनुरूप परिस्थितियों में, यानी कि जैसे सेम कंडीशन एक फीमेल के अंदर होती है, बिल्कुल वही कंडीशन में क्या करते हैं, युग्मनज बनाने के लिए प्रेरित किया जाता है। तो ये क्या कहलाया, अपना टेस्ट ट्यूब बेबी कहलाता है, ठीक है, कि शरीर से बाहर क्या हो रहा है भाई, प्रोसेस हो रही है फर्टिलाइजेशन की, ठीक है ना। ओके, अब ठीक है, हमने यहाँ पर क्या बात करा था भाई कि यहाँ पर क्या है, जाइगोट बन गया, ये बात करी थी। चलो इस जाइगोट को इस पेज पे लेकर आते हैं। यहाँ पर ये जाइगोट बन गया, ठीक है, जाइगोट बन गया। चलो ठीक है, यहाँ पर एक डायग्राम बना लेते हैं हम। हम्म, ये कितना खूबसूरत लग रहा है ना यहाँ पर। चलो एक डायग्राम बनाते हैं और नाम बताते हैं। चलो भाई, लो जी, इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पर ये क्या है, एक मादा का शरीर है अंदर, ठीक है, और ये जाइगोट बन गया है बाहर। अब क्या होगा, ये जो जाइगोट है ये क्या करेगा भाई, ब्लास्टोमियर बनाएगा। यहाँ पर क्या बनाया, ब्लास्टोमियर, ठीक है, ब्लास्टोमियर बना यहाँ पर। अब ये जो ब्लास्टोमियर है, ये जो ब्लास्टोमियर है वो कहाँ रखा जाएगा, यहाँ पे डाल दिया जाएगा, ठीक है, यहाँ पर डाल दिया जाएगा, यहाँ पे डाल दिया जाएगा, यानी कि यहाँ पर क्या होती है, निषेचन की प्रोसेस होती है, ठीक है। अब जब ये यहाँ पर डाल दिया जाएगा, ठीक है, फैलोपियन ट्यूब में, तो फिर क्या होगा कि जब जैसी ये क्या होगा, बड़ा होने लगेगा, धीरे धीरे खिसक खिसक के खिसक खिसक के यहाँ पर आ जाएगा एंडोमेट्रियम के आसपास, ठीक है, यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, रोपित हो जाएगा फिर इसके गर्भाशय में, तो क्या होगा, वो बच्चा बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्या होता है भाई, इसके बाद इसके बाद इसके बाद चलो ये तो हमने क्या बात कर ली, हम्म, पहला केस आ गया ये हमारे पास, ठीक है, ये हमारे पास पहला केस आ गया कि ठीक है, यहाँ पर हमने ट्रांसफर करवा दिया है, हम्म, कि पहले केस से बना। अब क्या होता है, जब हम आठ कोशिकीय, ये तो पहला केस था, दूसरा जब आठ कोशिकीय, आठ कोशिकीय होता है बच्चा, ठीक है, तो वहां पे क्या जिफ्ट की प्रोसेस होती है, वहां क्या होती है, जिफ्ट की प्रोसेस होती है, ठीक है। जब ये आठ कोशिकीय हो जाएगा तो क्या होगा, तब इसको फेलोपियन ट्यूब में डालेंगे, ठीक है, तब क्या करेंगे, इसको यहां पर डाल देंगे फेलोपियन ट्यूब में आठ कोशिकीय को, ठीक है, या फिर आठ कोशिकीय से अधिक हो जाएगा तो क्या करेंगे, इसको यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है। जब ये यहाँ पर डाल देंगे गर्भाशय में, ठीक है, ये आठ कोशिकीय क्या है, ये भ्रूण है, ठीक है, इसको कहाँ डाला हमने, इसको यहाँ पे डाल दिया। अब जब ये यहाँ पे डालेंगे तो क्या होगा भाई, है माता की जो फेलोपियन ट्यूब है, ये क्या है, फेलोपियन ट्यूब है ना, फेलोपियन ट्यूब, ठीक है, ये फेलोपियन ट्यूब है ना, इसको हमने कहाँ किया, यहाँ पे डाल दिया। अब जब यहाँ पे डाल दिया, जो दाता माँ थी ना उस पे, उसके फेलोपियन ट्यूब में डाल दिया। अब जैसे ही एक टाइम आएगा फिर ये क्या करेगा, यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर रोपित हो जाएगा अपने टाइम के अनुसार। लेकिन यहाँ वाली देखो पोजीशन क्या थी पहली वाली, कि भाई उसका वहां पे सीधे सीधे निषेचन हुआ था और निषेचन होने के बाद यहाँ पे डाला गया था। दूसरा क्या है भाई, आठ कोशिकीय या उससे ज्यादा हो गया था तब डाला गया था, ठीक है। तो ये दो कंडीशन हो गई हमारे पास। इसके बाद क्या होता है, एक और आती है कि भाई जब डायरेक्ट भ्रूण बन जाता है। तीसरी कंडीशन क्या आती है भाई, जब डायरेक्ट क्या बनता है, भ्रूण बनता है, ठीक है, तो उसे कहाँ डाल देते हैं, उसे गर्भाशय में डाल देते हैं। डायरेक्ट भ्रूण बना के गर्भाशय में डाल देते हैं, जिसको हमने क्या बोला, ईटी, ठीक है, जिसको हमने बोला ईटी, ठीक है। तो ये तीनों कंडीशन यहाँ पर हमने पढ़ ली है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं। यहाँ पर एक ये वीडियो है जो आपको देखनी जरूरी है, अच्छी है, समझ लीजिए। उप्स, क्या हो गया, ये हो गया। <laughs> चलो ये वीडियो देख लो। ये आईवीएफ टेक्निक है। देखो ये माँ का क्या है, माँ के उस, ये देखो शुरू से देखो इसको, मैं बताती हूँ। ये देखो यहाँ से सीरीज डाल के ओवरी में से क्या कर रहे हैं, एग निकाल रहे हैं, देख रहे हो आप, एग निकाल लिया यहाँ पर, इसको एक प्लेट में डाला इस तरीके से, जो ग्लास प्लेट है। अब स्पर्म्स को क्या करेंगे, स्पर्म्स लाए, स्पर्म्स को इसमें इंट्रोड्यूस करवा दिया, इंट्रोड्यूस करवा दिया, देखो, ठीक है, ये क्या बन गया इस तरीके से, देखो इंट्रोड्यूस करवा दिया। फिर उसके बाद वापस क्या किया गया, उसको डाल दिया गया माँ के शरीर के अंदर, इस तरीके से वापस सीरीज के थ्रू डाल दिया गया। ये देखो ब्लास्टोमर डाल दिए गए हैं, ठीक है। इस वीडियो को आप रिपीट करके फिर से देख सकते हो कि ये प्रोसेस क्या है, ठीक है। फिर से देख लेते हैं एक बार, चलो ये देखो इस तरीके से क्या किया गया है, यहाँ पर ये क्या है, ओवरी है, ओवरी से एग निकाला, पहले निकाला, ये देखो, फिर इसको डाल दिया, चलो ऐसे एग निकाल दिया अलग अलग। स्पर्म्स को यहाँ पे डाला गया, इंट्रोड्यूस कराया गया स्पर्म्स को इनके साथ, ठीक है, कहाँ, बॉडी से बाहर ही कराया गया है, ठीक है।
देखो इनके अंदर स्पर्म डाल दिया है, इस तरीके से हो गए हैं फिर ये पेट्री डिश। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या किया गया है भाई, जब ये बन गया है, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन हो गया है, तो माँ के शरीर में इसको फिर से डाल रहे हैं। अब डाल रहे हैं, देखो ये प्रोसेस अंदर डालने की है, यहाँ से इंजेक्शन के थ्रू देख रहे हो आप, ये ये देखो फिर से अंदर डाल रहे हैं, ठीक है, उस फेलोपियन ट्यूब में, ये देखो इस तरीके से आ गए हैं, ठीक है, समझ में आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आईवीएफ के बारे में कि भाई इस युग्मनज या प्रारंभिक भ्रूण यानी कि आठ ब्लास्टोमियर तक को फेलोपी नलिकाओं में यानी कि जो फेलोपियन ट्यूब है स्थानांतरित किया जाता है, जिसे युग्मनज अंतः डिंब वाहिनी यानी कि फेलोपी स्थानांतरण अर्थात जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर यानी कि जिफ्ट कहते हैं, जिसकी हमने बात करी थी अभी इससे पहले, ये बात करी थी, ठीक है। जो भ्रूण आठ ब्लास्टोमियर से ज्यादा का होता है उसे परिवर्धन हेतु गर्भाशय में स्थानांतरित कर दिया जाता है, जिसे इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर यानी कि आईयूटी कहते हैं। हमने क्या बात करी थी, जो आठ से ज्यादा होता है, यहीं पर देखा था कि जो आठ से ज्यादा होता है, आठ इसमें और आठ से ज्यादा जो होता है उसकी। जिन स्त्रियों में गर्भ धारण की समस्या रहती है उनकी सहायता के लिए जीवे निषेचन, ठीक है, यानी कि आईवीएफ इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, स्त्री के अंदर ही युग्मकों का संलयन हो, ठीक है, से बनने वाले भ्रूण को स्थानांतरित करने के लिए प्रयोग में लाया जा सकता है, ठीक है। तो ये सब था आईवीएफ के बारे में। जिफ्ट के बारे में भी हमने देखा ही था कि जिफ्ट आठ ब्लास्टोमियर तक जो होता है वो जिफ्ट होता है, उसको ट्रांसफर करना। तो यहाँ पर ऐसे मामलों में जहाँ स्त्रियां अंडाणु उत्पन्न नहीं कर सकती हैं, लेकिन जो निषेचन और भ्रूण के परिवर्धन के लिए उपयुक्त वातावरण प्रदान कर सकती हैं, मतलब कि यहाँ पर इनमें एग नहीं बन रहा है, ठीक है, यहाँ पर इनमें अंडाणु नहीं बन रहा है, लेकिन उनके बॉडी की कंडीशन अच्छी है, वो जो है अगर वहां पर जो प्रॉपर तरीके से जो क्या बोलते हैं निषेचन और भ्रूण बनने की प्रक्रिया है वो वहां हो सकती है। तो ये जिफ्ट क्या होता है उनके लिए होता है कि आठ ब्लास्टोमियर तक क्या हुआ कि भाई वहां तक प्रोसेस हुई बाहर और उसके बाद माता के शरीर के अंदर डाल दिया। हम्म ये एक तरीका अपनाते हैं वो लोग। इसमें जो दाता होता है, उफ, जो दाता है, दाता से अंडाणु को लेकर उन स्त्रियों की फेलोपियन नलिका यानी कि फेलोपियन ट्यूब में स्थानांतर कर दिया जाता है, ठीक है, ये होता है हमारा जिफ्ट। चलो ठीक है, एक चीज देख लेते हैं यहाँ पे, हमने यही बात करी ना कि भाई कोई स्त्री है, ठीक है, कोई फीमेल है, वो क्या कर रही है, एग रिलीज नहीं कर पा रही है, ठीक है, एग क्या रिलीज नहीं कर पा रही है, लेकिन उस फीमेल की जो बॉडी है वो एम्ब्रियो के लिए भी अच्छी है कि वहां एम्ब्रियो डेवलपमेंट हो जाएगा, ठीक है, एम्ब्रियो डेवलपमेंट डेवलपमेंट हो जाएगा, ठीक है, और वहां पर क्या है, फर्टिलाइजेशन भी हो जाएगा। क्या देखो, हमने क्या देखा कि वहां पे निषेचन और भ्रूण दोनों के लिए उपयुक्त है, यानी कि एम्ब्रियो डेवलपमेंट भी हो रहा है, फर्टिलाइजेशन भी हो रहा है। बस उसके शरीर में क्या हो रहा है कि वो एग रिलीज नहीं कर पा रही है, बाकी ये दोनों चीजें उसके बॉडी में हो रही हैं। तो क्या काम करा जाता है कि कोई डोनर मदर है, ठीक है, ये क्या है, डोनर फीमेल है ये, ठीक है, यानी कि जो दाता होता है, जो डोनेट करते हैं, इससे क्या होगा, जो एक्चुअल मदर है, ठीक है, एक्चुअल मदर है, ठीक है, जो रिसीव कर रही है उसको, ठीक है, जो माँ है, जो वहां से, यहां से जो अंडाणु है, यहां से ये अंडाणु लेकर इसके शरीर में डाल देते हैं, ठीक है। यहां पर ये प्रोसेस होता है कि भाई औरत में एग नहीं बन पा रहा है, बाकी इन दोनों चीजों के लिए वो परफेक्ट है, तो किसी दूसरी फीमेल से उसका अंडाणु लेके इसके शरीर में डाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये प्रोसेस होता है। हम्म चलो अब आईसीएस आईसीएसआई की बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है, प्रयोगशाला में भ्रूण बनाने के लिए अंतःकोशिकीय शुक्राणु निक्षेपण होता है ये, ठीक है, जिसको हम आईसीएसआई बोलते हैं। विशिष्ट प्रक्रिया है जिसमें शुक्राणु को सीधे ही अंडाणु में अंतःक्षेपित किया जाता है, डायरेक्ट ही कर देते हैं इसमें, ठीक है। जो शुक्राणु होता है डायरेक्ट उसे अंडाणु में अंतःक्षेपित कर देते हैं, मतलब उसके अंदर डाल देते हैं। हम्म अब कृत्रिम वीर्य सेचन की हमने बात करी थी, यानी कि एआई, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन की बात करी थी। तो बंध्यता के ऐसे मामलों में जिनमें पुरुष साथी स्त्री को वीर्य सेचित कर सकने में क्या है, योग्य नहीं है, मतलब यहाँ पर औरत ठीक है, ठीक है, अभी तक हम औरतों की बात कर रहे थे कि जो औरतों में कमियां होती हैं, यहाँ पर क्या है, पुरुषों की बात आई है कि वो पुरुष क्या कर रहे हैं, इंसेमिनेशन ठीक से नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, महिला के अंदर। तो यहाँ क्या होगा, जिनके स्खलित वीर्य में शुक्राणुओं की संख्या बहुत ही कम है, या फिर या तो वो ठीक से इंसेमिनेशन नहीं कर पा रहे हैं उसकी बॉडी में, ठीक है, कि जो स्पर्म्स है वो बिल्कुल अंदर तक जाए एक फीमेल के अंदर तक, ठीक है, या फिर क्या दिक्कत हो सकती है कि भाई जो उनके वो क्या है, उनका जो सीमेन है, उनका जो वीर्य है, उसमें क्या है, स्पर्म काउंट कम है, शुक्राणु कम मौजूद है उसमें, ये हो सकता है। हम्म ऐसे दोष का निवारण कृत्रिम वीर्य सेचन यानी कि एआई, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन कराया जाता है। औरत के अंदर जो चाहे वो डोनर मेल हो या फिर क्या हो, उसका अपना पति हो, उसके जो स्पर्म्स लेके औरत के अंदर डायरेक्ट डाल दिए जाते हैं, ठीक है। इस तकनीक द्वारा उसको प्रेग्नेंट कर सकते हैं। फिर इस तकनीक में पति या स्वस्थ दाता से शुक्र लेकर यानी कि स्पर्म लेकर कृत्रिम रूप से या तो स्त्री के योनि में या फिर उसके गर्भाशय में डाल दिया जाता है। उफ, बहुत मुश्किल चीजें हैं यार, बहुत ज्यादा टफ चीजें हैं ये। कितना कितना कुछ सहना पड़ता है ना इंसान को कि काश उसके पास बच्चा हो। और आप लोग देखो, आपके माँ बाप ने कितने दुख झेले हैं भाई, कितनी परेशानियां झेली हैं, तब आप लोग आए हो। हम्म, थोड़ा अपने माँ बाप को अच्छे से रखा करो, खुश रखा करो, ठीक है। क्योंकि अब माँ बाप जो होते हैं ना, अपने बच्चों के लिए बहुत दिक्कतें देखते हैं, अपने बच्चों को बहुत प्यार से पालते हैं। ये चीजें तब समझोगे जब आप माँ बाप बनोगे। <laughs> चलो अभी तो डॉक्टर बन जाओ पहले। इसे अंतः गर्भाशय वीर्य सेचन यानी कि आईयूआई कहते हैं, ठीक है। प्रोसेस कौन सा है? प्रोसेस एआई है, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। लेकिन जो हुआ है उसको क्या बोला? आईयूआई, अंतः गर्भाशय वीर्य सेचन बोला, ठीक है। चलो अब इन सभी प्रक्रियाओं का अंतिम लक्ष्य संतान प्राप्ति है, ये हम जानते हैं। जितने भी टेक्निक्स हैं, जितने भी जो मतलब मेल और फीमेल है, वो दुख देख रहे हैं, परेशानी देख रहे हैं, लोगों की बातें सुन रहे हैं, किस लिए सुन रहे हैं? सिर्फ और सिर्फ किस लिए कि भाई उनके पास एक बच्चा हो, है ना। भारतवर्ष में अनेक अनाथ और दीनहीन बच्चे भी हैं। अब ऐसे कपल तो हैं भाई जिनके पास बच्चा नहीं हो पा रहा है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जिनके सर पे माँ बाप का साया नहीं है, ठीक है, जिनकी अगर देखभाल नहीं की जाए तो वो जीवित भी ना रहे। बहुत बार क्या होता है कि ऐसे केस सुनने में आते हैं कि एक दिन का बच्चा पड़ा मिला, दो दिन का बच्चा पड़ा मिला, या किसी ने अपने बच्चे को ऐसे छोड़ दिया, वैसे छोड़ दिया। तो ऐसे भी बच्चे होते हैं कि जिनकी देखभाल नहीं करोगे ना, छोटा बच्चा क्या होता है, एक दिन का बच्चा कोई मतलब अब सोचो एक दिन का बच्चा कैसा होगा, उसे कुछ समझ में थोड़ी आएगा कि आप उसको ऐसे ही छोड़ गए। कूड़े में पड़े हुए बच्चे मिल जाते हैं, हम्म, तो ऐसे बच्चे भी होते हैं। सोचो कि हम बहुत अच्छी जिंदगी जी रहे हैं कि हमारे सर पे हमारे माँ बाप हैं जिन्होंने हमें बचपन से लेके आज तक पाला है, जिन्होंने कभी हमें दुख भी नहीं आने दिया। उन बच्चों के बारे में सोचो कि जिनके जिनके पैदा होते हैं उनके माँ बाप उन्हें छोड़ देते हैं, या हो सकता है पैदा होने के टाइम पे उसके माँ बाप मर गए हों या कुछ भी हुआ हो। हम्म, सोच के देखो।
तो ऐसे भी बच्चे होते हैं कि भाई वो जीवित नहीं रह सकते। और हमारे देश का कानून शिशु को कानूनन गोद लेने की इजाजत देता है। जो दंपति बच्चे के इच्छुक हैं उनके लिए संतान प्राप्ति का ये सबसे अच्छा उपाय है, ठीक है। तो भाई क्या बात कर रहे हैं हम यहाँ पे कि कुछ जब माता पिता हैं जो बच्चा पैदा नहीं कर पा रहे हैं, उसके साथ साथ कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जिनके सर पे क्या है, माँ बाप का हाथ नहीं है। हाँ, तो आप देखो ये फैमिली कितनी खुश दिख रही है कि माता पिता हैं अपने बच्चों के साथ हैं, है ना, खुशी खुशी बच्चों के साथ खेल रहे हैं। तो हर एक माता पिता को हक है कि उनके पास बच्चा हो और एक बच्चा, हर एक बच्चे को हक है कि उसके पास माता पिता हो। तो इन खुशियों को पूरा करने के लिए सरकार ने कानूनन एक लॉ बनाया है कि जो दंपति चाहे, जो बच्चा पैदा कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, जो चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, वो इस तरीके से कानूनन अपने किसी को गोद ले सकते हैं, किसी दूसरे बच्चे की जिंदगी में खुशियां ला सकते हैं। तो निवेदन है उन सभी लोगों से जो चाहते हैं कि उनके पास बच्चा हो लेकिन नहीं हो पा रहा है किसी कारणवश, किसी रीज़न की वजह से, तो वो चाहें तो इन बच्चों को, ऐसे बच्चों को अनाथ आश्रम से जाके या हॉस्पिटल से जाके गोद ले सकते हैं। इससे दो काम हो जाएंगे, आपकी ज़िंदगी में भी क्या है, एक छोटा बच्चा आ जाएगा और इसके साथ साथ क्या होगा, जो छोटा बच्चा है जिसके सर पे माँ बाप का हाथ नहीं है उसको भी एक परिवार मिल जाएगा। दोनों ही लोग खुश हो जाओगे आप। हाँ, ऐसे लोगों को और ऐसे बच्चों को खुशियां पाने का पूरा हक है, ठीक है। तो इसी के साथ क्या हुआ, आज का लेक्चर खत्म हो गया। आज का लेक्चर मतलब लेक्चर भी था, क्लास भी थी और ऐसी भी चीज़ें थी जो हमारे डेली रूटीन में हम सब देखते हैं, हमें ये सब चीज़ें मालूम है। ऐसे में क्या होता है कि जब बच्चा पैदा नहीं हो पाता तो क्या होता है, लोग ना औरत को बोलते हैं, औरत को कोसते हैं कि तू हमें बच्चा नहीं दे सकती है, तू बांझ है। हाँ, हो सकता है कि उस औरत में कमी हो, हो सकता है कि उसमें इनफर्टिलिटी हो, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि भाई औरत सही हो, आदमी में परेशानी हुई हो, आदमी में कमी हो। तो क्या करना है ऐसे में, दोनों को जाके डॉक्टर से मिलना है और अपना इलाज करवाना है, ठीक है, प्रॉपर तरीके से। और इन केस फिर भी नहीं हो पा रहा है तो भाई आप बच्चा गोद ले सकते हो, अपनी ज़िंदगी में भी खुशियां ला सकते हो और दूसरों की ज़िंदगी में भी, ठीक है। तो चलिए बच्चा लोग इस चीज़ को समझिए, ठीक है, और बताना ज़रूर लेक्चर कैसा लगा आज का, थोड़ा इमोशनल भी था। हम्म <clears throat> ठीक है, ये कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इंसानों को इमोशनल कर देती है। हम लोग क्या है, इमोशनल इमोशनल होते हैं ह्यूमन बींग्स, तो कुछ चीज़ें ऐसी होती है कि हाँ जो हमें इमोशनल कर देती हैं वाकई में। खैर कोई बात नहीं, चलो अब आप लोग क्या कर सकते हो, अपनी सीट की बेल्ट को खोल सकते हो, आराम से घूम सकते हो, फिर सकते हो, नाच सकते हो, गा सकते हो, ठीक है। और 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 जो मर्जी है करो, लेकिन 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 पढ़ाई बिल्कुल नहीं भूलना है, पढ़ाई करनी है आपको, ठीक है। और मेरे आने का वेट करना है, कहीं नहीं जाना है, ठीक है। चलो फिर बच्चा पार्टी, चलती हूँ मैं और मिलती हूँ आपसे अपनी अगली क्लास में एक और नए मज़ेदार टॉपिक के साथ, ठीक है। तब तक आप खुश रहिए, अच्छे से रहिए और खूब सारी पढ़ाई करते रहिए। लेकिन जाने से पहले इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट में बता देना कैसे लगा आज का लेक्चर, ठीक है। और क्या करना है, अगर इसको सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को दबाना है, क्योंकि हम आपको यहीं मिलेंगे, ठीक है। चलो फिर बाय बाय।